किनारों से उबरने का हुनर जानते हैं। सीधे हाथों ने जो खींची है लकीरें टेढ़ी, उन लकीरों पर चलने का हुनर जानते हैं।
20 करोड़ 60 लाख 350 वाली इस कंट्री में एक चीज हर जगह दिखाई देती है, डर। लगभग 42% लोग पानी से डरते हैं। 53% जनता को भूकंप का डर सताता है।
तुम ठीक तो हो?
का डर किसी और को दिखाना महाराज, देखता हूँ क्या कर लेगा भगवान मेरा।
तुम क्या सोच रहे थे? अभी तुमने मेरे हाथों मर जाना था।
तेरे इस अक्षम्य पाप के लिए दंड मिलेगा तुझे, वो स्वयं दंडित करेगा तुझे।
तुम्हारे अलावा ना मुझे कोई देख पाएगा और ना कोई सुन पाएगा।
क्या हुआ, उठ के चले गए? हम अछूत हैं का?
मैं कृष्ण हूँ इसलिए चमत्कार करता हूँ, चमत्कार करता हूँ इसलिए कृष्ण नहीं हूँ।
कुछ सालों से द्वारका की परिस्थिति बिल्कुल ठीक नहीं है।
जैसे एक भक्त भगवान के बिना अधूरा होता है, वैसे ही भगवान भी एक सच्चे भक्त के बिना अधूरा होता है। लोगों से उनका धर्म कभी मत छीनना। मैंने सिर्फ इंसान बनाया, हर इंसान ने ये जात पात धर्म मजहब का धंधा शुरू किया। लोग मेरे पास सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए आते हैं। जैसे एक भक्त भगवान के बिना अधूरा होता है, वैसे ही भगवान भी एक सच्चे भक्त के बिना अधूरा होता है। मैं कृष्ण हूं इसलिए चमत्कार करता हूं, चमत्कार करता हूं इसलिए कृष्ण नहीं हूं।
77 यानी कि 77 प्रतिशत इंसान टेररिस्ट के खौफ में जीते हैं। 90 परसेंट नो चांस। 95 प्रतिशत पीपल्स अपनी बीवियों से डरते हैं और जिससे 100 प्रतिशत बीवियां भी डरती हैं वो है हु अदर देन भगवान।
तेरा बदला अहंकार है, मुक्ति नहीं माया है।
पांच सहस्त्र वर्ष पूर्व ही इस दुर्घटना
की जानकारी थी, दुर्घटना लिखी थी और निष्कर्ष भी लिखा।
अरे मैं उसी रूप में आया हूँ जो आप लोग हमेशा देखते हो टीवी पे, कैलेंडर पे, फिल्मों में। बरसों से यही रूप मेरा चलता आ रहा है, उसी रूप में आपके सामने खड़ा हूँ।
तेरा बदला अहंकार है, मुक्ति नहीं माया है।
हमारे समाज में मस्टरबेशन को न केवल अश्लील और गंदा माना जाता है, बल्कि कई लोग इसे पाप की नज़र से भी देखते हैं। सेक्स और सेक्स से जुड़ा कोई भी मुद्दा सदियों से हमारे यहाँ टैबू रहा है। लेखक निर्देशक Amit Rai की OMG 2 अज्ञानता के लिए एक किशोर के सेक्सुअल एक्ट के जरिए न केवल इस टैबू पर बहस छेड़ती है, बल्कि sex education को स्कूल में अनिवार्य कर दिए जाने की ज़बरदस्त पैरवी भी करती है। फिल्म की समीक्षा को आगे बढ़ाने से पहले हम यहाँ ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सेंसर बोर्ड ने फिल्म को 27 कट्स और ए सर्टिफिकेट नहीं दिया होता तो आज के दौर का यह ज़रूरी विषय हर अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुँच सकता था और इस विषय पर उन्हें एक नया नज़रिया दे सकता था। कहानी महाकाल के परम भक्त कांति शरण मुद्दल यानी Pankaj Tripathi के किशोर बेटे Vivek यानी आरुष शर्मा से होती है। पढ़ने लिखने में तेज और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आगे रहने वाले Vivek अपने लिंग और सेक्सुअलिटी को लेकर मजाक उड़ाए जाने के बाद नीम हकीमों से दवा लेकर मस्टरबेशन की अति कर देता है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आ जाती है। मगर इसी बीच स्कूल में किया गया उसका एक काम वायरल कर दिया जाता है। उसे न केवल स्कूल से निकाल दिया जाता है बल्कि उसके पूरे परिवार को समाज और शहर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अब इस परिवार के पास शहर छोड़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। उधर Vivek शर्म के मारे अपनी ज्ञान लेने का प्रयास भी करता है, मगर तभी भगवान शिव की कृपा होती है और उनक दूत यानी Akshay Kumar आकर कांति को रास्ता दिखाता है। कांति की आंखें खुलती हैं और अपने बेटे के मानसिक उत्पीड़न और उसे समाज में शर्मिंदगी से बचाने के लिए स्कूल पर मुकदमा दायर करता है। वह अपने बेटे की सेक्सुअल अज्ञानता के लिए स्कूल और अपने साथ सेक्स को लेकर अधकचरी जानकारी देने वाले को जिम्मेदार ठहराकर शैक्षणिक संस्थानों में sex education के कंपलसरी करने की कवायद में जुट जाता है। वह चाहता है कि बेटे के इस हाल के लिए जिम्मेदार लोग उससे माफ़ी मांगे और स्कूल में उसे बेइज्जत कर वापस लिया जाए।
स्कूल अपने बचाव के लिए तेज तर्रार वकील कामिनी महेश्वरी यानी यामी गौतम को नियुक्त करता है, जो स्वयं मस्टरबेशन को गंदा और अनैतिक कृत्य मानती हैं। जज पुरुषोत्तम नागर यानी पवन मल्होत्रा के सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखते हैं। कांति का तर्क है कि सेक्सुअल एजुकेशन को बिना किसी आवरण या लाग लपेट के सच्चे स्वरूप में पढ़ाया जाए, जबकि कामिनी का मानना है कि यह सभ्य समाज में संभव नहीं है। कोर्ट में फैसला किसके हक में होता है, यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। आमतौर पर सीक्वल अपने पहले भाग की छाया से उबर नहीं पाती, मगर यहाँ लेखक निर्देशक एक फ्रेश अप्रोच के साथ नजर आते हैं। 11 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में निर्देशक सेक्स जैसे वर्जित विषय को बिना किसी वल्गर हुए समझदारी और तार्किक रूप से हैंडल करते हैं और इसमें कॉमेडी का मज़ेदार तड़का भी लगाते हैं। कहानी दिलचस्प इसलिए भी लगती है क्योंकि यह सारा कुछ एक देसी परिवेश में एक मध्यम वर्गीय परिवार के साथ होता है। यहाँ कांति एक किशोर बेटे और बेटी का पिता भी है। निर्देशक को दाद देनी होगी कि यह मुद्दा उन्होंने परिवार के पिता पुत्र के बीच स्थापित किया है। सेंसर बोर्ड के कट्स के कारण फिल्म में कहीं कहीं संदर्भों में जंप महसूस होता है। फिल्म की शुरुआत में निर्देशक कहानी को स्थापित करने में थोड़ा वक्त लगा देते हैं, मगर फिर अब कहानी अपनी रफ्तार पकड़ लेती है। सेकंड हाफ में कहानी फिर थोड़ी सुस्त होती है, मगर कोर्ट रूम ड्रामा असरकारक साबित होता है। कांति का कोर्ट में कामसूत्र और पंचतंत्र की किताबों का उल्लेख करना और तर्क देना कि आज जब पॉर्न इंटरनेट पर उपलब्ध है तो फिर स्कूल में सेक्स को साइंस की तरह क्यों नहीं पढ़ाया जा सकता, का तर्क प्रभावी लगता है। संगीत और तकनीकी पक्ष की बात करें तो फिल्म का रन टाइम थोड़ा कम किया जा सकता था। संगीत और प्रभावशाली होता तो मज़ा आ जाता। हालांकि विक्रम मंटेसरे के संगीत में हर हर महादेव गाना अच्छा बन पड़ा है। उनकी कोरियोग्राफी भी दर्शनीय है। फिल्म का क्लाइमैक्स सुकून देने वाला है। अभिनय की बात की जाए तो हर एंगल से Pankaj Tripathi की फिल्म है। यह भूमिका एग्जीक्यूशन के लिहाज से उनके लिए बहुत मुश्किल रही होगी, क्योंकि एक धार्मिक परिवेश और छोटे शहर के भक्त का अपने बेटे के लिए उसके सेक्सुअल एक्ट पर अदालत में समाज के खिलाफ खड़ा होना बहुत ही साहसिक है। मगर पंकज का सहज सुलभ अभिनय और, और मालवा की बोली उनके किरदार और मुद्दे को दर्शनीय बनाती है। शिव के दूत के रूप में Akshay Kumar हर तरह से जचते हैं। उनकी प्रजन संवाद, अदायगी और लुक किरदार को मज़ेदार बनाता है। यामी गौतम ने वकील की अपनी भूमिका के साथ पूरा न्याय किया है। साथ ही कलाकारों ने अच्छा साथ दिया है। स्कूल मालिक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला, पुजारी के चरित्र में गोविंद नामदेव ने अच्छा काम किया है। जज की भूमिका में पवन मल्होत्रा याद रह जाते हैं। उनका किरदार खूब मजे करवाता है। अन्य सहयोगी कास्ट भी सशक्त है। पहले तो यह कि फिल्म OMG 2 यानी कि Oh My God 2 Akshay Kumar की फिल्म नहीं है। ये फिल्म है Pankaj Tripathi और यामी गौतम की। अभिनेता Akshay Kumar यहाँ उत्प्रेरक की भूमिका में हैं। कैटलिस्ट समझते हैं ना, और उनके चक्कर में ये ही केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि सेंसर बोर्ड के निशाने पर भी आई। फिल्म देखने के बाद अगर कोई एक लाइन का रिव्यू इस फिल्म का मुझसे पूछे तो मैं यही कहूँगा कि ये फिल्म देखने वाली परीक्षण समिति यानी सेंसर बोर्ड की एग्जामिनिंग कमेटी के सदस्यों को तत्काल प्रभाव से कार्यमुक्त कर देना चाहिए। सेंसर बोर्ड में सिनेमाघर की समझ रखने वाले लोगों को रखा जाना चाहिए, जो बदलते समाज के बदलते आदर्शों और बदलती सामाजिक ज़रूरतों को समझ सकते हों और इस दिशा में प्रयास करने वाले सिनेमा को प्रोत्साहित करने की सोच रखते हों। Film OMG 2 बदलते समय की कच्ची पुकार है। जो सत्य है वही सुंदर है, जो सुंदर है वही शिव है। सत्यम शिवम सुंदरम की अवधारणा भी यही है। बहुत हल्ला मचता है जब हम नकली समाज की नकली कहानियों पर नकली फिल्में देखते हैं, जिनमें दर्शकों को सोचने की दिशा बदलने जैसी कोई बात नहीं होती, और जब बात होती है तो OMG 2 जैसी फिल्में बनती हैं, जिनकी रिलीज़ के लिए इनके निर्माताओं को पापड़, पूड़ी, पराठे सब बेलने पड़ते हैं। फिल्म को केवल वयस्कों के लिए जैसा प्रमाणन पत्र देने की ज़रूरत भी कतई नहीं है। फिल्म सभी किशोरों को देखनी चाहिए और हो सके तो तमाम स्कूलों को अपने आठवीं कक्षा के बाद के सारे बच्चों को यह फिल्म समूह में ले जाकर दिखानी चाहिए। एक स्कूल के बहाने की सही लेकिन सच्ची सामाजिक उद्विग्नताओं की बात करती है फिल्म OMG 2। एक किशोरवय का बच्चा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की तैयारियों के बीच अपनी पसंदीदा छात्रा से अलग कर दिया जाता है। छात्रा के दोस्त इस बच्चे का मजाक उड़ाते हैं, उसके लिंग के आकार को लेकर उसके मन में शंकाओं का निर्माण कर देते हैं और बच्चा अब पूछे भी तो किससे कि सामान्य लिंग का आकार प्रकार कैसा होता है। वह नीम हकीमों, जड़ी बूटी बेचने वाले बाबाओं के पास भटकता है और फिर एक मेडिकल स्टोर से नकली वियाग्रा खाकर बीमार हो जाता है। स्कूल उसी इस हरकत को सामाजिक अपराध की संज्ञा देता है। उसके बालमन को समझने की कोशिश कोई नहीं करता, लेकिन शिव की कृपा होती है। बच्चे का पिता स्कूल के संचालकों, नीम हकीमों, जड़ी बूटी विक्रेताओं और मेडिकल स्टोर संचालकों के साथ अपने ऊपर की मुकदमा कर देता है। असल फिल्म यहाँ से शुरू होती है। Film OMG 2 new millennials कहलाने वाले हर बच्चे के अवश्य देखने लायक फिल्म है। ये फिल्म है उस देश में यौन शिक्षा को वर्जित मानने वाली शिक्षा पद्धति पर, जिस देश में कामसूत्र लिखा गया और जिस देश में रचित पंचतंत्र की कहानियों में काम शिक्षा का उल्लेख हुआ, उसी देश में विदेशी शिक्षा पद्धति से चलने वाला शहर का एक नामी स्कूल बच्चे पर लाछना लगता है, शिवगढ़ को विष पीने को बाध्य करता है और ये शिवगढ़ भी इस दौर में आकर रात को महाकाल का प्रसाद पीने के साथ साथ फिल्म गदर का भी गाना गाता है। अपने विषय, अपने निर्देशन, अपनी पटकथा और अपने समग्र प्रभाव में फिल्म OMG 2 एक कमाल की फिल्म है। फिल्म का संगीत कमज़ोर निकलता नहीं, ये तो फिल्म फाइव स्टार पाने लायक फिल्म भी हो सकती है। परेश रावल, ओमपुरी और पवन मल्होत्रा को लेकर कोई तेरह साल पहले फिल्म रोड टू संगम बनाने वाले Amit Rai को इस फिल्म के लिए आने वाले समय में एक दिशा निर्देशक फिल्मकार के रूप में याद किया जाएगा। यौन शिक्षा जैसे वर्जित विषय पर संपूर्ण मनोरंजक फिल्म बनाना अपने आप में मुश्किल काम है। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब कहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा था। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब सहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा। तो समझ आता है कि बातें हम कितनी भी बड़ी बड़ी कर ले, अपने दौर के किशोरों को समझने में हम नाकाम ही रहे हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब जज का बेटा यौन शिक्षा के समर्थन में खड़ा दिखता है तो यह संकेत है कि गुजरती पीढ़ी को नई पीढ़ी के साथ कदम ताल कितना जरूरी है। फिल्म OMG 2 में अभिनय के भी नए बिंब उभरते हैं। जबरन निष्कासित किए गए एक किशोरवय बालक और एक बालिका पिता के रूप में Pankaj Tripathi ने अपनी अभिनय यात्रा का एक महाकाव्य इस फिल्म में पूरा किया है। मैं अक्सर लिखता रहा हूं कि Pankaj Tripathi को अपने अभिनय का खांचा तोड़ना जरूरी है और वही उन्होंने इस फिल्म में किया है। मालवा की बोलती बोली को आत्मसात करते हुए Pankaj Tripathi ने यह पूरी फिल्म को सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय का चमत्कार बनाया है। बड़ा नाम भले फिल्म में अभिनेता के रूप में Akshay Kumar का हो, लेकिन ये फिल्म Pankaj Tripathi की है। साथ में यामी गौतम भी अपने अभिनय का एक नया रूप यहाँ प्रस्तुत करती दिखती हैं। सिनेमा के संतुलन का वह दूसरा पक्ष है जो कुछ कुछ खलनायक के रंग लेते हुए भी अंत में सहृदय वकील के रूप में परिवर्तित होता दिखता है। Amit Rai ने फिल्म में अपनी तकनीकी टीम के साथ साथ सहायक कलाकारों का चयन भी बहुत सावधानी के साथ किया है। स्कूल संचालक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला और मेडिकल स्टोर मालिक के रूप में पराग छाकेदार का चयन फिल्म की कास्टिंग की जीत है। पवन मल्होत्रा ने जज के रूप में अद्भुत कार्य किया है। अंग्रेजी में ही नहीं अंग्रेजी में ही अदालत चलाने के अभ्यस्त एक जज का जब एक विशुद्ध हिंदी बोलने वाले से पाला पड़ता है तो पूरी बात समझने के लिए जिस तरह वह अपने सहयोगी की मदद लेता है, वह दृश्य फिल्म में हास्य रस की कमी को पूरा करते हैं। पूरी फिल्म में मुझे बस एक ही दृश्य आपत्तिजनक लगा और वह है शिवगढ़ के रूप में Akshay Kumar का Pankaj Tripathi के ऊपर नाखूनों का जल छिड़कना। यह कृत्य सनातन संस्कृति में त्याज्य है। वैसे भोले भंडारी के रूप में Akshay Kumar फबते खूब हैं। हर हर महादेव। एक्टर Pankaj Tripathi ने मुंबई में 1 अगस्त Oh My God 2 की शूटिंग शुरू कर दी थी। इस सोशल कॉमेडी फिल्म में पंकज के अलावा Akshay Kumar और यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाली हैं। अब खबर सामने आ रही है कि Oh My God 2 की कहानी इंडियन एजुकेशन सिस्टम के मुद्दों पर आधारित होगी। सूत्रों के मुताबिक जहां Oh My God धर्म पर आधारित थी, वहीं Oh My God 2 Indian education system पर बेस्ड होगी। इसमें Pankaj Tripathi मुख्य हीरो की भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, जैसे पहले वाली Oh My God में परेश रावल ने निभाई थी, जबकि अच्छे भगवान कृष्ण के रूप में अपनी पिछली भूमिका ही निभाएंगे। फिल्म की कहानी परीक्षा, दबाव और कॉलेज प्रवेश जैसे विषयों जैसे मुद्दों को भी उजागर करेगी। Amit Rai के निर्देशन में बन रही Oh My God 2 की शूटिंग अगले कुछ दिनों तक पंकज अकेले ही करेंगे। इसके कुछ दिन बाद यामी गौतम फिल्म की शूटिंग करने के लिए टीम के साथ जुड़ेंगी। वहीं Akshay Kumar फिल्म की टीम के साथ अक्टूबर में शूटिंग करेंगे। अक्षय ने Oh My God 2 में अपने किरदार भगवान कृष्ण की शूटिंग के लिए मेकर्स को सिर्फ 15 से 20 दिन ही दिए हैं। Oh My God 2 को अश्विन वर्दे और Akshay Kumar साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। बता दें कि 2012 में रिलीज Oh My God में परेश रावल और अक्षय लीड रोल में नजर आए थे।
इस फिल्म का निर्देशन उमेश शुक्ला ने किया था। Akshay Kumar के पास फिल्मों का भंडार है। अक्षय एक के बाद एक फिल्म साइन कर रहे हैं और उनके लुक्स भी फैंस शेयर कर रहे हैं। अब Akshay Kumar की फिल्म OMG 2 के लुक को शेयर कर दिया गया है। अक्षय इस फिल्म में भगवान शिव के किरदार में नजर आएंगे। अक्षय ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की हैं, जिनमें वह भगवान शिव के रूप में नजर आ रहे हैं। अपने लुक को शेयर करते हुए Akshay Kumar लिखते हैं, करता करे ना करे, शिव करे सो होए। OMG 2 के लिए आपकी दुआओं और शुभकामनाओं की ज़रूरत है। यह एक ज़रूरी सोशल मैसेज देने वाली हमारी नम्र और ईमानदार कोशिश है। आदि योगी की ऊर्जा हमारी इस यात्रा में हमारा साथ दे रही। हर हर महादेव। OMG 2 के लिए Akshay Kumar Ujjain गए हुए हैं। तेईस अक्टूबर को Akshay Kumar अपनी टीम के साथ उज्जैन पहुंचे। यहां उन्होंने महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकाल के दर्शन किए और भगवान शिव का आशीर्वाद मांगा। Akshay Kumar की इस फिल्म के कुछ सीन की शूटिंग महाकाल मंदिर में होनी है। बताया जा रहा है कि उज्जैन में OMG 2 की शूटिंग का करीब दो हफ्ते का शेड्यूल है। इस दौरान उज्जैन की अलग अलग ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाली जगहों पर फिल्म के अलग अलग सीन फिल्माए जाएंगे। महाकाल मंदिर के अलावा उज्जैन के अन्य मंदिरों और रामघाट पर भी फिल्म की शूटिंग होगी। अक्षय संग Pankaj Tripathi भी उज्जैन पहुंचे थे। फिल्म OMG 2 को डायरेक्टर Amit Rai बना रहे हैं। इस फिल्म में Akshay Kumar के साथ यामी गौतम और Pankaj Tripathi होंगे। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि रामायण फेम एक्टर अरुण गोविल इस फिल्म राम अवतार में नजर आने वाले हैं। खबर थी कि Akshay Kumar खुद अरुण को इस फिल्म में राम के रोल में देखना चाहते थे और गोविल ने उनका ऑफर मान लिया। Akshay Kumar की ये फिल्म साल 2012 में आई OMG यानी Oh My God का सीक्वल है। उस फिल्म में अक्षय ने भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था। उनके साथ परेश रावल थे, जिन्होंने एक नास्तिक व्यक्ति का रोल अदा किया था। फिल्म दर्शकों को पसंद आई थी। अक्षय ने अन्य प्रोजेक्ट की बात करें तो वह राम सेतु, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, रक्षाबंधन, अतरंगी रे, गोरखा, सूर्यवंशी और मिशन सिंड्रेला में भी काम कर रहे हैं। Akshay Kumar और परेश रावल की Oh My God का सीक्वल आने वाला है। बता दें कि 2012 में Oh My God release हुई थी और दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अब फैंस जल्द ही इसका दूसरा पार्ट भी देखेंगे। पहले पार्ट में Akshay Kumar ने भगवान कृष्ण का रोल किया था। फर्स्ट लुक से लगता है कि दूसरे पार्ट में वो भगवान शिव के किरदार में दिखेंगे। खिलाड़ी कुमार ने फिल्म का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी 11 अगस्त को थिएटर्स में। फिल्म के पहले पोस्टर में Akshay Kumar लंबी जटाओं और चेहरे में भस्म लगाए दिख रहे थे। उनके गले में रुद्राक्ष की माला है और दाएं हाथ में डमरू है। इस लुक से फैंस ने अंदाजा लगाया कि OMG 2 में महादेव का किरदार निभा रहे हैं खिलाड़ी कुमार। यामी गौतम ने फिल्म में फीमेल लीड रोल किया है। उन्होंने भी पोस्टर और रिलीज डेट सोशल मीडिया पर शेयर किया था। Akshay Kumar के लुक के फैंस कायल हो गए हैं। किसी ने पहले से ही फिल्म को ब्लॉकबस्टर बता दिया तो किसी ने कहा कि इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था।
Akshay Kumar starrer superhit film oh my God यानी OMG इन दिनों अपने सीक्वल को लेकर सुर्खियों में है। बैक टू बैक फ्लॉप के मार झेल रहे एक्टर को भी इस मूवी से काफ़ी उम्मीदें हैं। वहीं बीते दिन अक्षय ने ओ माई गॉड टू की रिलीज डेट से पर्दा उठाया था, जिसके बाद से फैंस इससे जुड़े हर अपडेट पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं। वहीं अब OMG 2 के टीजर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानकर अक्षय के फैंस का खुश होना लाजमी है। Akshay Kumar की film oh my God two बीते लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। इस मूवी को लेकर पहले अफवाह फैली थी कि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दस्तक देगी, लेकिन अक्षय ने बीते दिन इसकी रिलीज डेट का खुलासा कर सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। वहीं अब इसके टीजर को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मोस्ट अवांटेड फिल्म का टीजर अगले सप्ताह जारी किया जाएगा। ओ माई गॉड टू के टीजर में फैंस को आकर्षक कहानी और Akshay Kumar की भूमिका की एक नई झलक देखने को मिलेगी। उम्मीद की जा रही है कि टीजर फैंस के उत्साह को और ज़्यादा बढ़ाएगा, जिससे मूवी को देखने के लिए दर्शक भारी मात्रा में सिनेमाघर का रुख करेंगे। Akshay Kumar film oh my God two ग्यारह अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। हालांकि इसकी बॉक्स ऑफिस पर दो बड़े स्टार्स की फिल्में के साथ भिड़ंत होने वाली है। उसी दिन रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल और सनी देओल की गदर टू भी रिलीज होगी। वहीं OMG 2 की बात करें तो इसमें Akshay Kumar के अलावा Pankaj Tripathi और यामी गौतम भी लीड रोल में हैं। Akshay Kumar ने ट्विटर के माध्यम से OMG 2 का नया पोस्टर शेयर किया था और साथ में लिखा था कि फिल्म 11 अगस्त को थिएटर्स में रिलीज होगी। पोस्टर में Akshay Kumar भगवान शिव के अवतार में डमरू बजाते नजर आ रहे थे, जबकि उनकी लंबी जटाएं खुली हुई थी और शरीर व चेहरे पर भस्म लगी थी। बता दें कि पहले अक्षय की फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन जिस तरह से अब तमाम फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय लिया है। दर्शकों को बॉक्स ऑफिस पर अगस्त के दूसरे हफ्ते तक बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलने वाला है, क्योंकि 11 अगस्त को सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 रिलीज हो रही है। ठीक उसी दिन अब Akshay Kumar starrer OMG 2 और रणबीर कपूर की एनिमल भी रिलीज के लिए तैयार है। दरअसल Akshay Kumar starrer OMG 2 पिछले 23 मई को ओटीटी पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन बाद में मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय ले लिया है। Amit Rai ने OMG 2 को डायरेक्ट किया है। इसके पहले भाग में भगवान को लेकर जुड़े अंधविश्वास की दिलचस्प कहानी दिखाई गई थी, जबकि इस बार फिल्म की कहानी भारत में शिक्षा प्रणाली के बारे में आधारित है। मेकर्स ने फिल्म में एडल्ट एजुकेशन के हकीकत को लेकर बातें की है। OMG 2 के पहले भगवान में Akshay Kumar भगवान कृष्ण बने थे और परेश रावल उनके भक्त के रोल में दिखे थे, लेकिन अब दूसरे पार्ट में परेश रावल की जगह Pankaj Tripathi ने ली है। वहीं अक्षय इस बार भगवान शिव के रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म OMG 2 में रामायण फेम अरुण गोविल भगवान राम के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म में यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में हैं। रणबीर कपूर स्टारर एनिमल भी बॉक्स ऑफिस पर 11 अगस्त को रिलीज होगी। इसके अलावा सनी देओल स्टारर गदर 2 और Akshay Kumar starrer OMG 2 भी 11 अगस्त को थिएटर में ही रिलीज होने वाली है। इन तीनों स्टार की फिल्में एक दूसरे को बॉक्स ऑफिस पर कड़ी टक्कर देंगी। OMG 2 एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की व्यंग्यात्मक comedy-drama film है, जो Amit Rai द्वारा लिखित और निर्देशित है।
यह OMG का अत्याधुनिक सीक्वल है और इसमें Akshay Kumar, Pankaj Tripathi, Yami Gautam, अरुण गोविल और आमिर नाइक हैं। यह फिल्म भारतीय शिक्षा प्रणाली के विषय के इर्द गिर्द घूमती है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Amit Rai और उत्पादित हुई है विपुल डी शाह, राजेश बहल और अश्विन वर्दे के द्वारा। इसकी उत्पादन कंपनियाँ हैं Cape of Good Films, Viacom eighteen Studios और वकाओ फिल्म्स। यह वितरित की गई है वायकॉम एटीन स्टूडियो के द्वारा। इसकी रिलीज़ की तारीख है ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस। यह भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसमें भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar हैं, Pankaj Tripathi और भगवान राम के रूप में अरुण गोविल हैं, संजना त्रिपाठी के रूप में यामी गौतम हैं और गोविंद नामदेव भी इसमें हैं। शुरुआत में अफवाह थी कि यह फिल्म जनवरी 2021 में बनेगी, जिसमें पहले भाग के बाद Akshay Kumar और परेश रावल मुख्य भूमिका में लौटेंगे, लेकिन रावल ने इन खबरों का खंडन किया। जून 2021 में OMG के सीक्वल की अंततः कुमार अभिनीत एक नई फिल्म के साथ पुष्टि की गई। उसी महीने Pankaj Tripathi और यामी गौतम को नए कलाकारों के रूप में शामिल किया गया, जबकि अरुण गोविल नवंबर 2021 में भगवान राम के रूप में शामिल हुए। त्रिपाठी ने 2 सितंबर 2021 को मुंबई में फिल्म का पहला शेड्यूल शुरू किया। Akshay Kumar 23 अक्टूबर 2021 को दूसरे शेड्यूल में सेट पर शामिल हुए। फिल्म का तीसरा शेड्यूल दिसंबर 2021 में शुरू हुआ। भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar की विशेषता वाली फिल्म का फर्स्ट लुक पोस्टर अक्टूबर 2021 में लॉन्च किया गया था। हमारे समाज में मस्टरबेशन को न केवल अश्लील और गंदा माना जाता है, बल्कि कई लोग इसे पाप की नज़र से भी देखते हैं। सेक्स और सेक्स से जुड़ा कोई भी मुद्दा सदियों से हमारे यहाँ टैबू रहा है। लेखक निर्देशक Amit Rai की OMG 2 अज्ञानता के लिए एक किशोर के सेक्सुअल एक्ट के जरिए न केवल इस टैबू पर बहस छेड़ती है, बल्कि sex education को स्कूल में अनिवार्य कर दिए जाने की ज़बरदस्त पैरवी भी करती है। फिल्म की समीक्षा को आगे बढ़ाने से पहले हम यहाँ ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सेंसर बोर्ड ने फिल्म को 27 कट्स और ए सर्टिफिकेट नहीं दिया होता तो आज के दौर का यह ज़रूरी विषय हर अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुँच सकता था और इस विषय पर उन्हें एक नया नज़रिया दे सकता था। कहानी महाकाल के परम भक्त कांति शरण मुद्दल यानी Pankaj Tripathi के किशोर बेटे Vivek यानी आरुष शर्मा से होती है। पढ़ने लिखने में तेज और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आगे रहने वाले Vivek अपने लिंग और सेक्सुअलिटी को लेकर मजाक उड़ाए जाने के बाद नीम हकीमों से दवा लेकर मस्टरबेशन की अति कर देता है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आ जाती है। मगर इसी बीच स्कूल में किया गया उसका एक काम वायरल कर दिया जाता है। उसे न केवल स्कूल से निकाल दिया जाता है, बल्कि उसके पूरे परिवार को समाज और शहर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अब इस परिवार के पास शहर छोड़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। उधर Vivek शर्म के मारे अपनी ज्ञान लेने का प्रयास भी करता है, मगर तभी भगवान शिव की कृपा होती है और उनक दूत यानी Akshay Kumar आकर कांति को रास्ता दिखाता है। कांति की आंखें खुलती हैं और अपने बेटे के मानसिक उत्पीड़न और उसे समाज में शर्मिंदगी से बचाने के लिए स्कूल पर मुकदमा दायर करता है। वह अपने बेटे की सेक्सुअल अज्ञानता के लिए स्कूल और अपने साथ सेक्स को लेकर अधकचरी जानकारी देने वाले को जिम्मेदार ठहराकर शैक्षणिक संस्थानों में sex education के कंपलसरी करने की कवायद में जुट जाता है। वह चाहता है कि बेटे के इस हाल के लिए जिम्मेदार लोग उससे माफ़ी मांगे और स्कूल में उसे बेइज्जत कर वापस लिया जाए। स्कूल अपने बचाव के लिए तेज तर्रार वकील कामनी महेश्वरी यानी यामी गौतम को नियुक्त करता है, जो स्वयं मस्टरबेशन को गंदा और अनैतिक कृत्य मानती हैं। जज पुरुषोत्तम नागर यानी पवन मल्होत्रा के सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखते हैं। कांति का तर्क है कि सेक्सुअल एजुकेशन को बिना किसी आवरण या लाग लपेट के सच्चे स्वरूप में पढ़ाया जाए, जबकि कामनी का मानना है कि यह सभ्य समाज में संभव नहीं है। कोर्ट में फैसला किसके हक में होता है, यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। आमतौर पर सीक्वल अपने पहले भाग की छाया से उबर नहीं पाती, मगर यहाँ लेखक निर्देशक एक फ्रेश अप्रोच के साथ नजर आते हैं। 11 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में निर्देशक सेक्स जैसे वर्जित विषय को बिना किसी वल्गर हुए समझदारी और तार्किक रूप से हैंडल करते हैं और इसमें कॉमेडी का मज़ेदार तड़का भी लगाते हैं। कहानी दिलचस्प इसलिए भी लगती है क्योंकि यह सारा कुछ एक देसी परिवेश में एक मध्यम वर्गीय परिवार के साथ होता है। यहाँ कांति एक किशोर बेटे और बेटी का पिता भी है। निर्देशक को दाद देनी होगी कि यह मुद्दा उन्होंने परिवार के पिता पुत्र के बीच स्थापित किया है। सेंसर बोर्ड के कट्स के कारण फिल्म में कहीं कहीं संदर्भों में जंप महसूस होता है। फिल्म की शुरुआत में निर्देशक कहानी को स्थापित करने में थोड़ा वक्त लगा देते हैं, मगर फिर अब कहानी अपनी रफ्तार पकड़ लेती है। सेकंड हाफ में कहानी फिर थोड़ी सुस्त होती है, मगर कोर्ट रूम ड्रामा असरकारक साबित होता है। कांति का कोर्ट में कामसूत्र और पंचतंत्र की किताबों का उल्लेख करना और तर्क देना कि आज जब पॉर्न इंटरनेट पर उपलब्ध है तो फिर स्कूल में सेक्स को साइंस की तरह क्यों नहीं पढ़ाया जा सकता, का तर्क प्रभावी लगता है। संगीत और तकनीकी पक्ष की बात करें तो फिल्म का रन टाइम थोड़ा कम किया जा सकता था। संगीत और प्रभावशाली होता तो मज़ा आ जाता। हालांकि विक्रम मंटेसरे के संगीत में हर हर महादेव गाना अच्छा बन पड़ा है। उनकी कोरियोग्राफी भी दर्शनीय है। फिल्म का क्लाइमैक्स सुकून देने वाला है। अभिनय की बात की जाए तो हर एंगल से Pankaj Tripathi की फिल्म है। यह भूमिका एग्जीक्यूशन के लिहाज से उनके लिए बहुत मुश्किल रही होगी, क्योंकि एक धार्मिक परिवेश और छोटे शहर के भक्त का अपने बेटे के लिए उसके सेक्सुअल एक्ट पर अदालत में समाज के खिलाफ खड़ा होना बहुत ही साहसिक है। मगर पंकज का सहज सुलभ अभिनय और, और मालवा की बोली उनके किरदार और मुद्दे को दर्शनीय बनाती है। शिव के दूत के रूप में Akshay Kumar हर तरह से जचते हैं। उनकी प्रजन संवाद, अदायगी और लुक किरदार को मज़ेदार बनाता है। यामी गौतम ने वकील की अपनी भूमिका के साथ पूरा न्याय किया है। साथ ही कलाकारों ने अच्छा साथ दिया है। स्कूल मालिक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला, पुजारी के चरित्र में गोविंद नामदेव ने अच्छा काम किया है। जज की भूमिका में पवन मल्होत्रा याद रह जाते हैं। उनका किरदार खूब मजे करवाता है। अन्य सहयोगी कास्ट भी सशक्त है। पहले तो यह कि फिल्म OMG 2 यानी कि Oh My God 2 Akshay Kumar की फिल्म नहीं है। ये फिल्म है Pankaj Tripathi और यामी गौतम की।
अभिनेता Akshay Kumar यहाँ उत्प्रेरक की भूमिका में हैं। कैटलिस्ट समझते हैं ना, और उनके चक्कर में ये ही केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि सेंसर बोर्ड के निशाने पर भी आई। फिल्म देखने के बाद अगर कोई एक लाइन का रिव्यू इस फिल्म का मुझसे पूछे तो मैं यही कहूँगा कि ये फिल्म देखने वाली परीक्षण समिति यानी सेंसर बोर्ड की एग्जामिंग कमेटी के सदस्यों को तत्काल प्रभाव से कार्यमुक्त कर देना चाहिए। सेंसर बोर्ड में सिनेमाघर की समझ रखने वाले लोगों को रखा जाना चाहिए, जो बदलते समाज के बदलते आदर्शों और बदलती सामाजिक ज़रूरतों को समझ सकते हों और इस दिशा में प्रयास करने वाले सिनेमा को प्रोत्साहित करने की सोच रखते हों। फिल्म OMG 2 बदलते समय की कच्ची पुकार है। जो सत्य है वही सुंदर है, जो सुंदर है वही शिव है। सत्यम शिवम सुंदरम की अवधारणा भी यही है। बहुत हल्ला मचता है जब हम नकली समाज की नकली कहानियों पर नकली फिल्में देखते हैं, जिनमें दर्शकों को सोचने की दिशा बदलने जैसी कोई बात नहीं होती, और जब बात होती है तो OMG 2 जैसी फिल्में बनती हैं, जिनकी रिलीज़ के लिए इनके निर्माताओं को पापड़, पूड़ी, पराठे सब बेलने पड़ते हैं। फिल्म को केवल वयस्कों के लिए जैसा प्रमाणन पत्र देने की ज़रूरत भी कतई नहीं है। फिल्म सभी किशोरों को देखनी चाहिए और हो सके तो तमाम स्कूलों को अपने आठवीं कक्षा के बाद के सारे बच्चों को यह फिल्म समूह में ले जाकर दिखानी चाहिए। एक स्कूल के बहाने की सही लेकिन सच्ची सामाजिक उद्विग्नताओं की बात करती है फिल्म OMG 2। एक किशोरवय का बच्चा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की तैयारियों के बीच अपनी पसंदीदा छात्रा से अलग कर दिया जाता है। छात्रा के दोस्त इस बच्चे का मजाक उड़ाते हैं, उसके लिंग के आकार को लेकर उसके मन में शंकाओं का निर्माण कर देते हैं और बच्चा अब पूछे भी तो किससे कि सामान्य लिंग का आकार प्रकार कैसा होता है। वह नीम हकीमों, जड़ी बूटी बेचने वाले बाबाओं के पास भटकता है और फिर एक मेडिकल स्टोर से नकली वियाग्रा खाकर बीमार हो जाता है। स्कूल उसी इस हरकत को सामाजिक अपराध की संज्ञा देता है। उसके बालमन को समझने की कोशिश कोई नहीं करता, लेकिन शिव की कृपा होती है। बच्चे का पिता स्कूल के संचालकों, नीम हकीमों, जड़ी बूटी विक्रेताओं और मेडिकल स्टोर संचालकों के साथ अपने ऊपर की मुकदमा कर देता है। असल फिल्म यहाँ से शुरू होती है। Film OMG 2 new millennials कहलाने वाले हर बच्चे के अवश्य देखने लायक फिल्म है। ये फिल्म है उस देश में यौन शिक्षा को वर्जित मानने वाली शिक्षा पद्धति पर, जिस देश में कामसूत्र लिखा गया और जिस देश में रचित पंचतंत्र की कहानियों में काम शिक्षा का उल्लेख हुआ, उसी देश में विदेशी शिक्षा पद्धति से चलने वाला शहर का एक नामी स्कूल बच्चे पर लाछना लगता है, शिवगढ़ को विष पीने को बाध्य करता है और ये शिवगढ़ भी इस दौर में आकर रात को महाकाल का प्रसाद पीने के साथ साथ फिल्म गदर का भी गाना गाता है। अपने विषय, अपने निर्देशन, अपनी पटकथा और अपने समग्र प्रभाव में फिल्म OMG 2 एक कमाल की फिल्म है। फिल्म का संगीत कमज़ोर निकलता नहीं, ये तो फिल्म फाइव स्टार पाने लायक फिल्म भी हो सकती है। परेश रावल, ओम पुरी और पवन मल्होत्रा को लेकर कोई तेरह साल पहले फिल्म रोड टू संगम बनाने वाले Amit Rai को इस फिल्म के लिए आने वाले समय में एक दिशा निर्देशक फिल्मकार के रूप में याद किया जाएगा। यौन शिक्षा जैसे वर्जित विषय पर संपूर्ण मनोरंजक फिल्म बनाना अपने आप में मुश्किल काम है। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब कहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा था। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब सहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा, तो समझ आता है कि बातें हम कितनी भी बड़ी बड़ी कर ले, अपने दौर के किशोरों को समझने में हम नाकाम ही रहे हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब जज का बेटा यौन शिक्षा के समर्थन में खड़ा दिखता है तो यह संकेत है कि गुजरती पीढ़ी को नई पीढ़ी के साथ कदम ताल कितना जरूरी है। फिल्म OMG 2 में अभिनय के भी नए बिंब उभरते हैं। जबरन निष्कासित किए गए एक किशोरवय बालक और एक बालिका पिता के रूप में Pankaj Tripathi ने अपनी अभिनय यात्रा का एक महाकाव्य इस फिल्म में पूरा किया है। मैं अक्सर लिखता रहा हूं कि Pankaj Tripathi को अपने अभिनय का खांचा तोड़ना जरूरी है और वही उन्होंने इस फिल्म में किया है। मालवा की बोलती बोली को आत्मसात करते हुए Pankaj Tripathi ने यह पूरी फिल्म को सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय का चमत्कार बनाया है। बड़ा नाम भले फिल्म में अभिनेता के रूप में Akshay Kumar का हो, लेकिन ये फिल्म Pankaj Tripathi की है। साथ में Yami Gautam भी अपने अभिनय का एक नया रूप यहाँ प्रस्तुत करती दिखती हैं। सिनेमा के संतुलन का वह दूसरा पक्ष है जो कुछ कुछ खलनायक के रंग लेते हुए भी अंत में सहृदय वकील के रूप में परिवर्तित होता दिखता है। Amit Rai ने फिल्म में अपनी तकनीकी टीम के साथ साथ सहायक कलाकारों का चयन भी बहुत सावधानी के साथ किया है। स्कूल संचालक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला और मेडिकल स्टोर मालिक के रूप में पराग छाकेदार का चयन फिल्म की कास्टिंग की जीत है। पवन मल्होत्रा ने जज के रूप में अद्भुत कार्य किया है। अंग्रेजी में ही नहीं अंग्रेजी में ही अदालत चलाने के अभ्यस्त एक जज का जब एक विशुद्ध हिंदी बोलने वाले से पाला पड़ता है तो पूरी बात समझने के लिए जिस तरह वह अपने सहयोगी की मदद लेता है, वह दृश्य फिल्म में हास्य रस की कमी को पूरा करते हैं। पूरी फिल्म में मुझे बस एक ही दृश्य आपत्तिजनक लगा और वह है शिवगढ़ के रूप में Akshay Kumar का Pankaj Tripathi के ऊपर नाखूनों का जल छिड़कना। यह कृत्य सनातन संस्कृत में त्याज्य है। वैसे भोले भंडारी के रूप में Akshay Kumar फबते खूब हैं। हर हर महादेव। एक्टर Pankaj Tripathi ने मुंबई में 1 अगस्त Oh My God 2 की शूटिंग शुरू कर दी थी। इस सोशल कॉमेडी फिल्म में पंकज के अलावा Akshay Kumar और Yami Gautam भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाली हैं। अब खबर सामने आ रही है कि Oh My God 2 की कहानी इंडियन एजुकेशन सिस्टम के मुद्दों पर आधारित होगी। सूत्रों के मुताबिक जहां Oh My God धर्म पर आधारित थी, वहीं Oh My God 2 Indian education system पर बेस्ड होगी। इसमें Pankaj Tripathi मुख्य हीरो की भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, जैसे पहले वाली ओ माय गॉड में परेश रावल ने निभाई थी, जबकि अच्छे भगवान कृष्ण के रूप में अपनी पिछली भूमिका ही निभाएंगे। फिल्म की कहानी परीक्षा, दबाव और कॉलेज प्रवेश जैसे विषयों जैसे मुद्दों को भी उजागर करेगी। Amit Rai के निर्देशन में बन रही ओ माय गॉड 2 की शूटिंग अगले कुछ दिनों तक पंकज अकेले ही करेंगे। इसके कुछ दिन बाद यामी गौतम फिल्म की शूटिंग करने के लिए टीम के साथ जुड़ेंगी। वहीं Akshay Kumar फिल्म की टीम के साथ अक्टूबर में शूटिंग करेंगे। अक्षय ने ओ माय गॉड 2 में अपने किरदार भगवान कृष्ण की शूटिंग के लिए मेकर्स को सिर्फ 15 से 20 दिन ही दिए हैं। ओ माय गॉड 2 को अश्विन वर्दे और Akshay Kumar साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। बता दें कि 2012 में रिलीज ओ माय गॉड में परेश रावल और अक्षय लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म का निर्देशन उमेश शुक्ला ने किया था। Akshay Kumar के पास फिल्मों का भंडार है। अक्षय एक के बाद एक फिल्म साइन कर रहे हैं और उनके लुक्स भी फैंस शेयर कर रहे हैं। अब Akshay Kumar की फिल्म OMG 2 के लुक को शेयर कर दिया गया है। अक्षय इस फिल्म में भगवान शिव के किरदार में नजर आएंगे। अक्षय ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की हैं, जिनमें वह भगवान शिव के रूप में नजर आ रहे हैं। अपने लुक को शेयर करते हुए Akshay Kumar लिखते हैं, करता करे ना करे शिव करे सो होए। OMG 2 के लिए आपकी दुआओं और शुभकामनाओं की ज़रूरत है। यह एक ज़रूरी सोशल मैसेज देने वाली हमारी नम्र और ईमानदार कोशिश है। आदि योगी की ऊर्जा हमारी इस यात्रा में हमारा साथ दे रही। हर हर महादेव। OMG 2 के लिए Akshay Kumar Ujjain गए हुए हैं। 23 अक्टूबर को Akshay Kumar अपनी टीम के साथ उज्जैन पहुंचे। यहां उन्होंने महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकाल के दर्शन किए और भगवान शिव का आशीर्वाद मांगा। Akshay Kumar की इस फिल्म के कुछ सीन की शूटिंग महाकाल मंदिर में होनी है। बताया जा रहा है कि उज्जैन में OMG 2 की शूटिंग का करीब दो हफ्ते का शेड्यूल है। इस दौरान उज्जैन की अलग-अलग ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाली जगहों पर फिल्म के अलग-अलग सीन फिल्माए जाएंगे। महाकाल मंदिर के अलावा उज्जैन के अन्य मंदिरों और रामघाट पर भी फिल्म की शूटिंग होगी। अक्षय संग Pankaj Tripathi भी उज्जैन पहुंचे थे। फिल्म OMG 2 को डायरेक्टर Amit Rai बना रहे हैं। इस फिल्म में Akshay Kumar के साथ यामी गौतम और Pankaj Tripathi होंगे। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि रामायण फेम एक्टर अरुण गोविल इस फिल्म राम अवतार में नजर आने वाले हैं। खबर थी कि Akshay Kumar खुद अरुण को इस फिल्म में राम के रोल में देखना चाहते थे और गोविल ने उनका ऑफर मान लिया। Akshay Kumar की ये फिल्म साल 2012 में आई OMG यानी Oh My God का सीक्वल है। उस फिल्म में अक्षय ने भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था। उनके साथ परेश रावल थे, जिन्होंने एक नास्तिक व्यक्ति का रोल अदा किया था। फिल्म दर्शकों को पसंद आई थी। अक्षय ने अन्य प्रोजेक्ट की बात करें तो वह राम सेतु, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, रक्षाबंधन, अतरंगी रे, गोरखा, सूर्यवंशी और मिशन सिंड्रेला में भी काम कर रहे हैं। Akshay Kumar और परेश रावल की Oh My God का सीक्वल आने वाला है। बता दें कि 2012 में Oh My God रिलीज हुई थी और दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अब फैंस जल्द ही इसका दूसरा पार्ट भी देखेंगे। पहले पार्ट में Akshay Kumar ने भगवान कृष्ण का रोल किया था। फर्स्ट लुक से लगता है कि दूसरे पार्ट में वो भगवान शिव के किरदार में दिखेंगे। खिलाड़ी कुमार ने फिल्म का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी 11 अगस्त को थिएटर्स में। फिल्म के पहले पोस्टर में Akshay Kumar लंबी जटाओं और चेहरे में भस्म लगाए दिख रहे थे। उनके गले में रुद्राक्ष की माला है और दाएं हाथ में डमरू है। इस लुक से फैंस ने अंदाजा लगाया कि OMG 2 में महादेव का किरदार निभा रहे हैं खिलाड़ी कुमार। यामी गौतम ने फिल्म में फीमेल लीड रोल किया है। उन्होंने भी पोस्टर और रिलीज डेट सोशल मीडिया पर शेयर किया था। Akshay Kumar के लुक के फैंस कायल हो गए हैं। किसी ने पहले से ही फिल्म को ब्लॉकबस्टर बता दिया तो किसी ने कहा कि इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था। Akshay Kumar starrer superhit film oh my God यानी OMG इन दिनों अपने सीक्वल को लेकर सुर्खियों में है। बैक टू बैक फ्लॉप के मार झेल रहे एक्टर को भी इस मूवी से काफ़ी उम्मीदें हैं। वहीं बीते दिन अक्षय ने Oh My God 2 की रिलीज डेट से पर्दा उठाया था, जिसके बाद से फैंस इससे जुड़े हर अपडेट पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं। वहीं अब OMG 2 के टीजर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानकर अक्षय के फैंस का खुश होना लाजमी है। Akshay Kumar की film Oh My God 2 बीते लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। इस मूवी को लेकर पहले अफवाह फैली थी कि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दस्तक देगी, लेकिन अक्षय ने बीते दिन इसकी रिलीज डेट का खुलासा कर सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। वहीं अब इसके टीजर को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मोस्ट अवांटेड फिल्म का टीजर अगले सप्ताह जारी किया जाएगा। Oh My God 2 के टीजर में फैंस को आकर्षक कहानी और Akshay Kumar की भूमिका की एक नई झलक देखने को मिलेगी। उम्मीद की जा रही है कि टीजर फैंस के उत्साह को और ज़्यादा बढ़ाएगा, जिससे मूवी को देखने के लिए दर्शक भारी मात्रा में सिनेमाघर का रुख करेंगे। Akshay Kumar film oh my God 2 11 अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। हालांकि इसकी बॉक्स ऑफिस पर दो बड़े स्टार्स की फिल्में के साथ भिड़ंत होने वाली है। उसी दिन रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल और सनी देओल की गदर 2 भी रिलीज होगी। वहीं OMG 2 की बात करें तो इसमें Akshay Kumar के अलावा Pankaj Tripathi और यामी गौतम भी लीड रोल में हैं। Akshay Kumar ने ट्विटर के माध्यम से OMG 2 का नया पोस्टर शेयर किया था और साथ में लिखा था कि फिल्म 11 अगस्त को थिएटर्स में रिलीज होगी। पोस्टर में Akshay Kumar भगवान शिव के अवतार में डमरू बजाते नजर आ रहे थे, जबकि उनकी लंबी जटाएं खुली हुई थी और शरीर व चेहरे पर भस्म लगी थी। बता दें कि पहले अक्षय की फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन जिस तरह से अब तमाम फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय लिया है। दर्शकों को बॉक्स ऑफिस पर अगस्त के दूसरे हफ्ते तक बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलने वाला है, क्योंकि 11 अगस्त को सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 रिलीज हो रही है। ठीक उसी दिन अब Akshay Kumar starrer OMG 2 और रणबीर कपूर की एनिमल भी रिलीज के लिए तैयार है। दरअसल Akshay Kumar starrer OMG 2 पिछले 23 मई को ओटीटी पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन बाद में मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय ले लिया है। Amit Rai ने OMG 2 को डायरेक्ट किया है। इसके पहले भाग में भगवान को लेकर जुड़े अंधविश्वास की दिलचस्प कहानी दिखाई गई थी, जबकि इस बार फिल्म की कहानी भारत में शिक्षा प्रणाली के बारे में आधारित है। मेकर्स ने फिल्म में एडल्ट एजुकेशन के हकीकत को लेकर बातें की है। OMG 2 के पहले भगवान में Akshay Kumar भगवान कृष्ण बने थे, और परेश रावल उनके भक्त के रोल में दिखे थे, लेकिन अब दूसरे पार्ट में परेश रावल की जगह Pankaj Tripathi ने ली है। वही अक्षय इस बार भगवान शिव के रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म OMG 2 में रामायण फेम अरुण गोविल भगवान राम के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म में यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में हैं। रणबीर कपूर स्टारर एनिमल भी बॉक्स ऑफिस पर 11 अगस्त को रिलीज होगी। इसके अलावा सनी देओल स्टारर गदर 2 और Akshay Kumar starrer OMG 2 भी 11 अगस्त को थिएटर में ही रिलीज होने वाली है। इन तीनों स्टार की फिल्में एक दूसरे को बॉक्स ऑफिस पर कड़ी टक्कर देंगी। OMG 2 एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की व्यंग्यात्मक comedy-drama film है जो Amit Rai द्वारा लिखित और निर्देशित है। यह OMG का अत्याधुनिक सीक्वल है और इसमें Akshay Kumar, Pankaj Tripathi, Yami Gautam, अरुण गोविल और आमिर नाइक हैं। यह फिल्म भारतीय शिक्षा प्रणाली के विषय के इर्द गिर्द घूमती है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Amit Rai और उत्पादित हुई है विपुल डी शाह, राजेश बहल और अश्विन वर्दे के द्वारा। इसकी उत्पादन कंपनियां हैं Cape of Good Films, Viacom eighteen Studios और वकाओ फिल्म्स। यह वितरित की गई है वायकॉम 18 स्टूडियो के द्वारा। इसकी रिलीज की तारीख है 11 अगस्त 2023। यह भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसमें भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar हैं, Pankaj Tripathi और भगवान राम के रूप में अरुण गोविल हैं। संजना त्रिपाठी के रूप में यामी गौतम हैं और गोविंद नामदेव भी इसमें हैं। शुरुआत में अफवाह थी कि यह फिल्म जनवरी 2021 में बनेगी, जिसमें पहले भाग के बाद Akshay Kumar और परेश रावल मुख्य भूमिका में लौटेंगे, लेकिन रावल ने इन खबरों का खंडन किया। जून 2021 में OMG के सीक्वल की अंततः कुमार अभिनीत एक नई फिल्म के साथ पुष्टि की गई। उसी महीने Pankaj Tripathi और यामी गौतम को नए कलाकारों के रूप में शामिल किया गया, जबकि अरुण गोविल नवंबर 2021 में भगवान राम के रूप में शामिल हुए। त्रिपाठी ने 2 सितंबर 2021 को मुंबई में फिल्म का पहला शेड्यूल शुरू किया। Akshay Kumar 23 अक्टूबर 2021 को दूसरे शेड्यूल में सेट पर शामिल हुए। फिल्म का तीसरा शेड्यूल दिसंबर 2021 में शुरू हुआ। भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar की विशेषता वाली फिल्म का फर्स्ट लुक पोस्टर अक्टूबर 2021 में लॉन्च किया गया था। हमारे समाज में मस्टरबेशन को न केवल अश्लील और गंदा माना जाता है, बल्कि कई लोग इसे पाप की नज़र से भी देखते हैं। सेक्स और सेक्स से जुड़ा कोई भी मुद्दा सदियों से हमारे यहाँ टैबू रहा है। लेखक निर्देशक Amit Rai की OMG 2 अज्ञानता के लिए एक किशोर के सेक्सुअल एक्ट के जरिए न केवल इस टैबू पर बहस छेड़ती है, बल्कि sex education को स्कूल में अनिवार्य कर दिए जाने की ज़बरदस्त पैरवी भी करती है। फिल्म की समीक्षा को आगे बढ़ाने से पहले हम यहाँ ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सेंसर बोर्ड ने फिल्म को 27 कट्स और ए सर्टिफिकेट नहीं दिया होता तो आज के दौर का यह ज़रूरी विषय हर अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुंच सकता था और इस विषय पर उन्हें एक नया नज़रिया दे सकता था। कहानी महाकाल के परम भक्त कांति शरण मुद्दल यानी Pankaj Tripathi के किशोर बेटे Vivek यानी आरुष शर्मा से होती है। पढ़ने लिखने में तेज और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आगे रहने वाले Vivek अपने लिंग और सेक्सुअलिटी को लेकर मजाक उड़ाए जाने के बाद नीम हकीमों से दवा लेकर मस्टरबेशन की अति कर देता है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आ जाती है। मगर इसी बीच स्कूल में किया गया उसका एक काम वायरल कर दिया जाता है। उसे न केवल स्कूल से निकाल दिया जाता है बल्कि उसके पूरे परिवार को समाज और शहर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अब इस परिवार के पास शहर छोड़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। उधर Vivek शर्म के मारे अपनी ज्ञान लेने का प्रयास भी करता है, मगर तभी भगवान शिव की कृपा होती है और उनक दूत यानी Akshay Kumar आकर कांति को रास्ता दिखाता है। कांति की आंखें खुलती हैं और अपने बेटे के मानसिक उत्पीड़न और उसे समाज में शर्मिंदगी से बचाने के लिए स्कूल पर मुकदमा दायर करता है। वह अपने बेटे की सेक्सुअल अज्ञानता के लिए स्कूल और अपने साथ सेक्स को लेकर अधकचरी जानकारी देने वाले को जिम्मेदार ठहराकर शैक्षणिक संस्थानों में sex education के कंपलसरी करने की कवायद में जुट जाता है। वह चाहता है कि बेटे के इस हाल के लिए जिम्मेदार लोग उससे माफ़ी मांगे और स्कूल में उसे बेइज्जत कर वापस लिया जाए। स्कूल अपने बचाव के लिए तेज तर्रार वकील कामिनी महेश्वरी यानी यामी गौतम को नियुक्त करता है, जो स्वयं मस्टरबेशन को गंदा और अनैतिक कृत्य मानती हैं। जज पुरुषोत्तम नागर यानी पवन मल्होत्रा के सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखते हैं। कांति का तर्क है कि सेक्सुअल एजुकेशन को बिना किसी आवरण या लाग लपेट के सच्चे स्वरूप में पढ़ाया जाए, जबकि कामिनी का मानना है कि यह सभ्य समाज में संभव नहीं है। कोर्ट में फैसला किसके हक में होता है, यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। आमतौर पर सीक्वल अपने पहले भाग की छाया से उबर नहीं पाती, मगर यहाँ लेखक निर्देशक एक फ्रेश अप्रोच के साथ नजर आते हैं। 11 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में निर्देशक सेक्स जैसे वर्जित विषय को बिना किसी वल्गर हुए समझदारी और तार्किक रूप से हैंडल करते हैं और इसमें कॉमेडी का मज़ेदार तड़का भी लगाते हैं। कहानी दिलचस्प इसलिए भी लगती है क्योंकि यह सारा कुछ एक देसी परिवेश में एक मध्यम वर्गीय परिवार के साथ होता है। यहाँ कांति एक किशोर बेटे और बेटी का पिता भी है। निर्देशक को दाद देनी होगी कि यह मुद्दा उन्होंने परिवार के पिता पुत्र के बीच स्थापित किया है। सेंसर बोर्ड के कट्स के कारण फिल्म में कहीं कहीं संदर्भों में जंप महसूस होता है। फिल्म की शुरुआत में निर्देशक कहानी को स्थापित करने में थोड़ा वक्त लगा देते हैं, मगर फिर अब कहानी अपनी रफ्तार पकड़ लेती है। सेकंड हाफ में कहानी फिर थोड़ी सुस्त होती है, मगर कोर्ट रूम ड्रामा असरकारक साबित होता है। कांति का कोर्ट में कामसूत्र और पंचतंत्र की किताबों का उल्लेख करना और तर्क देना कि आज जब पॉर्न इंटरनेट पर उपलब्ध है तो फिर स्कूल में सेक्स को साइंस की तरह क्यों नहीं पढ़ाया जा सकता, का तर्क प्रभावी लगता है। संगीत और तकनीकी पक्ष की बात करें तो फिल्म का रन टाइम थोड़ा कम किया जा सकता था। संगीत और प्रभावशाली होता तो मज़ा आ जाता। हालांकि विक्रम मंटेसरे के संगीत में हर हर महादेव गाना अच्छा बन पड़ा है। उनकी कोरियोग्राफी भी दर्शनीय है। फिल्म का क्लाइमैक्स सुकून देने वाला है। अभिनय की बात की जाए तो हर एंगल से Pankaj Tripathi की फिल्म है। यह भूमिका एग्जीक्यूशन के लिहाज से उनके लिए बहुत मुश्किल रही होगी, क्योंकि एक धार्मिक परिवेश और छोटे शहर के भक्त का अपने बेटे के लिए उसके सेक्सुअल एक्ट पर अदालत में समाज के खिलाफ खड़ा होना बहुत ही साहसिक है। मगर पंकज का सहज सुलभ अभिनय और, और मालवा की बोली उनके किरदार और मुद्दे को दर्शनीय बनाती है। शिव के दूत के रूप में Akshay Kumar हर तरह से जचते हैं। उनकी प्रजन संवाद, अदायगी और लुक किरदार को मज़ेदार बनाता है। यामी गौतम ने वकील की अपनी भूमिका के साथ पूरा न्याय किया है। साथ ही कलाकारों ने अच्छा साथ दिया है। स्कूल मालिक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला, पुजारी के चरित्र में गोविंद नामदेव ने अच्छा काम किया है। जज की भूमिका में पवन मल्होत्रा याद रह जाते हैं। उनका किरदार खूब मजे करवाता है। अन्य सहयोगी कास्ट भी सशक्त है। पहले तो यह कि फिल्म OMG 2 यानी कि Oh My God two Akshay Kumar की फिल्म नहीं है। ये फिल्म है Pankaj Tripathi और यामी गौतम की। अभिनेता Akshay Kumar यहाँ उत्प्रेरक की भूमिका में हैं। कैटलिस्ट समझते हैं ना, और उनके चक्कर में ये ही केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि सेंसर बोर्ड के निशाने पर भी आई। फिल्म देखने के बाद अगर कोई एक लाइन का रिव्यू इस फिल्म का मुझसे पूछे तो मैं यही कहूँगा कि ये फिल्म देखने वाली परीक्षण समिति यानी सेंसर बोर्ड की एग्जामिनिंग कमेटी के सदस्यों को तत्काल प्रभाव से कार्यमुक्त कर देना चाहिए। सेंसर बोर्ड में सिनेमाघर की समझ रखने वाले लोगों को रखा जाना चाहिए, जो बदलते समाज के बदलते आदर्शों और बदलती सामाजिक ज़रूरतों को समझ सकते हों और इस दिशा में प्रयास करने वाले सिनेमा को प्रोत्साहित करने की सोच रखते हों। फिल्म OMG 2 बदलते समय की कच्ची पुकार है। जो सत्य है वही सुंदर है, जो सुंदर है वही शिव है। सत्यम शिवम सुंदरम की अवधारणा भी यही है। बहुत हल्ला मचता है जब हम नकली समाज की नकली कहानियों पर नकली फिल्में देखते हैं, जिनमें दर्शकों को सोचने की दिशा बदलने जैसी कोई बात नहीं होती, और जब बात होती है तो OMG 2 जैसी फिल्में बनती हैं, जिनकी रिलीज़ के लिए इनके निर्माताओं को पापड़, पूड़ी, पराठे सब बेलने पड़ते हैं। फिल्म को केवल वयस्कों के लिए जैसा प्रमाण पत्र देने की ज़रूरत भी कतई नहीं है। फिल्म सभी किशोरों को देखनी चाहिए और हो सके तो तमाम स्कूलों को अपने आठवीं कक्षा के बाद के सारे बच्चों को यह फिल्म समूह में ले जाकर दिखानी चाहिए। एक स्कूल के बहाने की सही लेकिन सच्ची सामाजिक उद्विग्नताओं की बात करती है फिल्म OMG 2। एक किशोरवय का बच्चा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की तैयारियों के बीच अपनी पसंदीदा छात्रा से अलग कर दिया जाता है। छात्रा के दोस्त इस बच्चे का मजाक उड़ाते हैं, उसके लिंग के आकार को लेकर उसके मन में शंकाओं का निर्माण कर देते हैं और बच्चा अब पूछे भी तो किससे कि सामान्य लिंग का आकार प्रकार कैसा होता है। वह नीम हकीमों, जड़ी बूटी बेचने वाले बाबाओं के पास भटकता है और फिर एक मेडिकल स्टोर से नकली वियाग्रा खाकर बीमार हो जाता है। स्कूल उसी इस हरकत को सामाजिक अपराध की संज्ञा देता है। उसके बालमन को समझने की कोशिश कोई नहीं करता, लेकिन शिव की कृपा होती है। बच्चे का पिता स्कूल के संचालकों, नीम हकीमों, जड़ी बूटी विक्रेताओं और मेडिकल स्टोर संचालकों के साथ अपने ऊपर की मुकदमा कर देता है। असल फिल्म यहाँ से शुरू होती है। Film O M G two new millennials कहलाने वाले हर बच्चे के अवश्य देखने लायक फिल्म है। ये फिल्म है उस देश में यौन शिक्षा को वर्जित मानने वाली शिक्षा पद्धति पर, जिस देश में कामसूत्र लिखा गया और जिस देश में रचित पंचतंत्र की कहानियों में काम शिक्षा का उल्लेख हुआ, उसी देश में विदेशी शिक्षा पद्धति से चलने वाला शहर का एक नामी स्कूल बच्चे पर लाछना लगता है, शिवगढ़ को विष पीने को बाध्य करता है और ये शिवगढ़ भी इस दौर में आकर रात को महाकाल का प्रसाद पीने के साथ साथ फिल्म गदर का भी गाना गाता है। अपने विषय, अपने निर्देशन, अपनी पटकथा और अपने समग्र प्रभाव में फिल्म OMG 2 एक कमाल की फिल्म है। फिल्म का संगीत कमज़ोर निकलता नहीं, ये तो फिल्म फाइव स्टार पाने लायक फिल्म भी हो सकती है। परेश रावल, ओमपुरी और पवन मल्होत्रा को लेकर कोई तेरह साल पहले फिल्म रोड टू संगम बनाने वाले Amit Rai को इस फिल्म के लिए आने वाले समय में एक दिशा निर्देशक फिल्मकार के रूप में याद किया जाएगा। यौन शिक्षा जैसे वर्जित विषय पर संपूर्ण मनोरंजक फिल्म बनाना अपने आप में मुश्किल काम है। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब कहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा था। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब सहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा, तो समझ आता है कि बातें हम कितनी भी बड़ी बड़ी कर ले, अपने दौर के किशोरों को समझने में हम नाकाम ही रहे हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब जज का बेटा यौन शिक्षा के समर्थन में खड़ा दिखता है तो यह संकेत है कि गुजरती पीढ़ी को नई पीढ़ी के साथ कदम ताल कितना जरूरी है। फिल्म OMG 2 में अभिनय के भी नए बिंब उभरते हैं। जबरन निष्कासित किए गए एक किशोरवय बालक और एक बालिका पिता के रूप में Pankaj Tripathi ने अपनी अभिनय यात्रा का एक महाकाव्य इस फिल्म में पूरा किया है। मैं अक्सर लिखता रहा हूं कि Pankaj Tripathi को अपने अभिनय का खांचा तोड़ना जरूरी है और वही उन्होंने इस फिल्म में किया है। मालवा की बोलती बोली को आत्मसात करते हुए Pankaj Tripathi ने यह पूरी फिल्म को सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय का चमत्कार बनाया है। बड़ा नाम भले फिल्म में अभिनेता के रूप में Akshay Kumar का हो, लेकिन ये फिल्म Pankaj Tripathi की है। साथ में यामी गौतम भी अपने अभिनय का एक नया रूप यहाँ प्रस्तुत करती दिखती हैं। सिनेमा के संतुलन का वह दूसरा पक्ष है जो कुछ कुछ खलनायक के रंग लेते हुए भी अंत में सहृदय वकील के रूप में परिवर्तित होता दिखता है। Amit Rai ने फिल्म में अपनी तकनीकी टीम के साथ साथ सहायक कलाकारों का चयन भी बहुत सावधानी के साथ किया है। स्कूल संचालक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला और मेडिकल स्टोर मालिक के रूप में पराग छाकेदार का चयन फिल्म की कास्टिंग की जीत है। पवन मल्होत्रा ने जज के रूप में अद्भुत कार्य किया है। अंग्रेजी में ही नहीं अंग्रेजी में ही अदालत चलाने के अभ्यस्त एक जज का जब एक विशुद्ध हिंदी बोलने वाले से पाला पड़ता है तो पूरी बात समझने के लिए जिस तरह वह अपने सहयोगी की मदद लेता है, वह दृश्य फिल्म में हास्य रस की कमी को पूरा करते हैं। पूरी फिल्म में मुझे बस एक ही दृश्य आपत्तिजनक लगा और वह है शिवगढ़ के रूप में Akshay Kumar का Pankaj Tripathi के ऊपर नाखूनों का जल छिड़कना। यह कृत्य सनातन संस्कृति में त्याज्य है। वैसे भोले भंडारी के रूप में Akshay Kumar फबते खूब हैं। हर हर महादेव। एक्टर Pankaj Tripathi ने मुंबई में एक अगस्त Oh My God 2 की शूटिंग शुरू कर दी थी।
इस सोशल कॉमेडी फ़िल्म में पंकज के अलावा Akshay Kumar और यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में नज़र आने वाली हैं। अब खबर सामने आ रही है कि Oh My God 2 की कहानी इंडियन एजुकेशन सिस्टम के मुद्दों पर आधारित होगी। सूत्रों के मुताबिक जहां Oh My God धर्म पर आधारित थी, वहीं Oh My God two Indian education system पर बेस्ड होगी। इसमें Pankaj Tripathi मुख्य हीरो की भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, जैसे पहले वाली Oh My God में परेश रावल ने निभाई थी, जबकि अच्छे भगवान कृष्ण के रूप में अपनी पिछली भूमिका ही निभाएँगे। फ़िल्म की कहानी परीक्षा, दबाव और कॉलेज प्रवेश जैसे विषयों जैसे मुद्दों को भी उजागर करेगी। Amit Rai के निर्देशन में बन रही Oh My God 2 की शूटिंग अगले कुछ दिनों तक पंकज अकेले ही करेंगे। इसके कुछ दिन बाद यामी गौतम फ़िल्म की शूटिंग करने के लिए टीम के साथ जुड़ेंगी। वहीं Akshay Kumar फ़िल्म की टीम के साथ अक्टूबर में शूटिंग करेंगे। अक्षय ने Oh My God 2 में अपने किरदार भगवान कृष्ण की शूटिंग के लिए मेकर्स को सिर्फ़ 15 से 20 दिन ही दिए हैं। Oh My God 2 को अश्विन वर्दे और Akshay Kumar साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। बता दें कि 2012 में रिलीज़ Oh My God में परेश रावल और अक्षय लीड रोल में नजर आए थे। इस फ़िल्म का निर्देशन उमेश शुक्ला ने किया था। Akshay Kumar के पास फ़िल्मों का भंडार है। अक्षय एक के बाद एक फ़िल्म साइन कर रहे हैं और उनके लुक्स भी फैंस शेयर कर रहे हैं। अब Akshay Kumar की फ़िल्म OMG 2 के लुक को शेयर कर दिया गया है। अक्षय इस फ़िल्म में भगवान शिव के किरदार में नजर आएँगे। अक्षय ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की हैं, जिनमें वह भगवान शिव के रूप में नजर आ रहे हैं। अपने लुक को शेयर करते हुए Akshay Kumar लिखते हैं, करता करे ना करे, शिव करे सो होए। OMG 2 के लिए आपकी दुआओं और शुभकामनाओं की ज़रूरत है। यह एक ज़रूरी सोशल मैसेज देने वाली हमारी नम्र और ईमानदार कोशिश है। आदि योगी की ऊर्जा हमारी इस यात्रा में हमारा साथ दे रही। हर हर महादेव। OMG 2 के लिए Akshay Kumar उज्जैन गए हुए हैं। तेईस अक्टूबर को Akshay Kumar अपनी टीम के साथ उज्जैन पहुँचे। यहाँ उन्होंने महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकाल के दर्शन किए और भगवान शिव का आशीर्वाद मांगा। Akshay Kumar की इस फ़िल्म के कुछ सीन की शूटिंग महाकाल मंदिर में होनी है। बताया जा रहा है कि उज्जैन में OMG 2 की शूटिंग का करीब दो हफ़्ते का शेड्यूल है। इस दौरान उज्जैन की अलग अलग ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाली जगहों पर फ़िल्म के अलग अलग सीन फिल्माए जाएँगे। महाकाल मंदिर के अलावा उज्जैन के अन्य मंदिरों और रामघाट पर भी फ़िल्म की शूटिंग होगी। अक्षय संग Pankaj Tripathi भी उज्जैन पहुँचे थे। फ़िल्म OMG 2 को डायरेक्टर Amit Rai बना रहे हैं। इस फ़िल्म में Akshay Kumar के साथ यामी गौतम और Pankaj Tripathi होंगे। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि रामायण फेम एक्टर अरुण गोविल इस फ़िल्म राम अवतार में नजर आने वाले हैं। खबर थी कि Akshay Kumar खुद अरुण को इस फ़िल्म में राम के रोल में देखना चाहते थे और गोविल ने उनका ऑफर मान लिया। Akshay Kumar की ये फ़िल्म साल 2012 में आई OMG यानी Oh My God का सीक्वल है। उस फ़िल्म में अक्षय ने भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था। उनके साथ परेश रावल थे, जिन्होंने एक नास्तिक व्यक्ति का रोल अदा किया था। फ़िल्म दर्शकों को पसंद आई थी। अक्षय ने अन्य प्रोजेक्ट की बात करें तो वह राम सेतु, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, रक्षाबंधन, अतरंगी रे, गोरखा, सूर्यवंशी और मिशन सिंड्रेला में भी काम कर रहे हैं। Akshay Kumar और परेश रावल की Oh My God का सीक्वल आने वाला है। बता दें कि 2012 में Oh My God रिलीज़ हुई थी।
और दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अब फैंस जल्द ही इसका दूसरा पार्ट भी देखेंगे। पहले पार्ट में Akshay Kumar ने भगवान कृष्ण का रोल किया था। फर्स्ट लुक से लगता है कि दूसरे पार्ट में वो भगवान शिव के किरदार में दिखेंगे। खिलाड़ी कुमार ने फिल्म का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी 11 अगस्त को थिएटर्स में। फिल्म के पहले पोस्टर में Akshay Kumar लंबी जटाओं और चेहरे में भस्म लगाए दिख रहे थे। उनके गले में रुद्राक्ष की माला है और दाएं हाथ में डमरू है। इस लुक से फैंस ने अंदाजा लगाया कि OMG 2 में महादेव का किरदार निभा रहे हैं खिलाड़ी कुमार। यामी गौतम ने फिल्म में फीमेल लीड रोल किया है। उन्होंने भी पोस्टर और रिलीज डेट सोशल मीडिया पर शेयर किया था। Akshay Kumar के लुक के फैंस कायल हो गए हैं। किसी ने पहले से ही फिल्म को ब्लॉकबस्टर बता दिया तो किसी ने कहा कि इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था। Akshay Kumar starrer superhit film oh my God यानी OMG इन दिनों अपने सीक्वल को लेकर सुर्खियों में है। बैक टू बैक फ्लॉप के मार झेल रहे एक्टर को भी इस मूवी से काफ़ी उम्मीदें हैं। वहीं बीते दिन अक्षय ने Oh My God 2 की रिलीज डेट से पर्दा उठाया था, जिसके बाद से फैंस इससे जुड़े हर अपडेट पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं। वहीं अब OMG 2 के टीजर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानकर अक्षय के फैंस का खुश होना लाजमी है। Akshay Kumar की फिल्म Oh My God 2 बीते लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। इस मूवी को लेकर पहले अफवाह फैली थी कि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दस्तक देगी, लेकिन अक्षय ने बीते दिन इसकी रिलीज डेट का खुलासा कर सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। वहीं अब इसके टीजर को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मोस्ट अवांटेड फिल्म का टीजर अगले सप्ताह जारी किया जाएगा। Oh My God 2 के टीजर में फैंस को आकर्षक कहानी और Akshay Kumar की भूमिका की एक नई झलक देखने को मिलेगी। उम्मीद की जा रही है कि टीजर फैंस के उत्साह को और ज़्यादा बढ़ाएगा, जिससे मूवी को देखने के लिए दर्शक भारी मात्रा में सिनेमाघर का रुख करेंगे। Akshay Kumar film Oh My God 2 11 अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। हालांकि इसकी बॉक्स ऑफिस पर दो बड़े स्टार्स की फिल्में के साथ भिड़ंत होने वाली है। उसी दिन रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल और सनी देओल की गदर 2 भी रिलीज होगी। वहीं OMG 2 की बात करें तो इसमें Akshay Kumar के अलावा Pankaj Tripathi और यामी गौतम भी लीड रोल में हैं। Akshay Kumar ने ट्विटर के माध्यम से OMG 2 का नया पोस्टर शेयर किया था और साथ में लिखा था कि फिल्म 11 अगस्त को थिएटर्स में रिलीज होगी। पोस्टर में Akshay Kumar भगवान शिव के अवतार में डमरू बजाते नजर आ रहे थे, जबकि उनकी लंबी जटाएं खुली हुई थी और शरीर व चेहरे पर भस्म लगी थी। बता दें कि पहले अक्षय की फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन जिस तरह से अब तमाम फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय लिया है। दर्शकों को बॉक्स ऑफिस पर अगस्त के दूसरे हफ्ते तक बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलने वाला है, क्योंकि 11 अगस्त को सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 रिलीज हो रही है। ठीक उसी दिन अब Akshay Kumar starrer OMG 2 और रणबीर कपूर की एनिमल भी रिलीज के लिए तैयार है। दरअसल Akshay Kumar starrer OMG 2 पिछले 23 मई को ओटीटी पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन बाद में मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय ले लिया है। Amit Rai ने OMG 2 को डायरेक्ट किया है। इसके पहले भाग में भगवान को लेकर जुड़े अंधविश्वास की दिलचस्प कहानी दिखाई गई थी, जबकि इस बार फिल्म की कहानी भारत में शिक्षा प्रणाली के बारे में आधारित है।
मेकर्स ने फिल्म में एडल्ट एजुकेशन के हकीकत को लेकर बातें की है। OMG 2 के पहले भगवान में Akshay Kumar भगवान कृष्ण बने थे और परेश रावल उनके भक्त के रोल में दिखे थे, लेकिन अब दूसरे पार्ट में परेश रावल की जगह Pankaj Tripathi ने ली है। वही अक्षय इस बार भगवान शिव के रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म OMG 2 में रामायण फेम अरुण गोविल भगवान राम के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म में यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में हैं। रणबीर कपूर स्टारर एनिमल भी बॉक्स ऑफिस पर 11 अगस्त को रिलीज होगी। इसके अलावा सनी देओल स्टारर गदर 2 और Akshay Kumar starrer OMG 2 भी 11 अगस्त को थिएटर में ही रिलीज होने वाली है। इन तीनों स्टार की फिल्में एक दूसरे को बॉक्स ऑफिस पर कड़ी टक्कर देंगी। OMG 2 एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की व्यंग्यात्मक comedy-drama film है जो Amit Rai द्वारा लिखित और निर्देशित है। यह OMG का अत्याधुनिक सीक्वल है और इसमें Akshay Kumar, Pankaj Tripathi, Yami Gautam, अरुण गोविल और आमिर नाइक हैं। यह फिल्म भारतीय शिक्षा प्रणाली के विषय के इर्द गिर्द घूमती है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Amit Rai और उत्पादित हुई है विपुल डी शाह, राजेश बहल और अश्विन वर्दे के द्वारा। इसकी उत्पादन कंपनियां हैं Cape of Good Films, Viacom eighteen Studios और वकाओ फिल्म्स। यह वितरित की गई है वायकॉम 18 स्टूडियो के द्वारा। इसकी रिलीज़ की तारीख है 11 अगस्त 2023। यह भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसमें भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar हैं, Pankaj Tripathi और भगवान राम के रूप में अरुण गोविल हैं, संजना त्रिपाठी के रूप में यामी गौतम हैं और गोविंद नामदेव भी इसमें हैं। शुरुआत में अफवाह थी कि यह फिल्म जनवरी 2021 में बनेगी, जिसमें पहले भाग के बाद Akshay Kumar और परेश रावल मुख्य भूमिका में लौटेंगे, लेकिन रावल ने इन खबरों का खंडन किया। जून 2021 में OMG के सीक्वल की अंततः कुमार अभिनीत एक नई फिल्म के साथ पुष्टि की गई। उसी महीने Pankaj Tripathi और यामी गौतम को नए कलाकारों के रूप में शामिल किया गया, जबकि अरुण गोविल नवंबर 2021 में भगवान राम के रूप में शामिल हुए। त्रिपाठी ने 2 सितंबर 2021 को मुंबई में फिल्म का पहला शेड्यूल शुरू किया। Akshay Kumar 23 अक्टूबर 2021 को दूसरे शेड्यूल में सेट पर शामिल हुए। फिल्म का तीसरा शेड्यूल दिसंबर 2021 में शुरू हुआ। भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar की विशेषता वाली फिल्म का फर्स्ट लुक पोस्टर अक्टूबर 2021 में लॉन्च किया गया था। हमारे समाज में मस्टरबेशन को न केवल अश्लील और गंदा माना जाता है, बल्कि कई लोग इसे पाप की नज़र से भी देखते हैं। सेक्स और सेक्स से जुड़ा कोई भी मुद्दा सदियों से हमारे यहाँ टैबू रहा है। लेखक निर्देशक Amit Rai की OMG 2 अज्ञानता के लिए एक किशोर के सेक्सुअल एक्ट के जरिए न केवल इस टैबू पर बहस छेड़ती है, बल्कि sex education को स्कूल में अनिवार्य कर दिए जाने की ज़बरदस्त पैरवी भी करती है। फिल्म की समीक्षा को आगे बढ़ाने से पहले हम यहाँ ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सेंसर बोर्ड ने फिल्म को 27 कट्स और ए सर्टिफिकेट नहीं दिया होता तो आज के दौर का यह ज़रूरी विषय हर अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुंच सकता था।
और इस विषय पर उन्हें एक नया नजरिया दे सकता था। कहानी महाकाल के परम भक्त कांति शरण मुद्दल यानी Pankaj Tripathi के किशोर बेटे Vivek यानी आरुष शर्मा से होती है। पढ़ने लिखने में तेज और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आगे रहने वाले Vivek अपने लिंग और सेक्सुअलिटी को लेकर मजाक उड़ाए जाने के बाद नीम हकीमों से दवा लेकर मस्टरबेशन की अति कर देता है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आ जाती है। मगर इसी बीच स्कूल में किया गया उसका एक काम वायरल कर दिया जाता है। उसे न केवल स्कूल से निकाल दिया जाता है बल्कि उसके पूरे परिवार को समाज और शहर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अब इस परिवार के पास शहर छोड़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। उधर Vivek शर्म के मारे अपनी ज्ञान लेने का प्रयास भी करता है, मगर तभी भगवान शिव की कृपा होती है और उनक दूत यानी Akshay Kumar आकर कांति को रास्ता दिखाता है। कांति की आंखें खुलती हैं और अपने बेटे के मानसिक उत्पीड़न और उसे समाज में शर्मिंदगी से बचाने के लिए स्कूल पर मुकदमा दायर करता है। वह अपने बेटे की सेक्सुअल अज्ञानता के लिए स्कूल और अपने साथ सेक्स को लेकर अधकचरी जानकारी देने वाले को जिम्मेदार ठहराकर शैक्षणिक संस्थानों में sex education के कंपलसरी करने की कवायद में जुट जाता है। वह चाहता है कि बेटे के इस हाल के लिए जिम्मेदार लोग उससे माफ़ी मांगे और स्कूल में उसे बेइज्जत कर वापस लिया जाए। स्कूल अपने बचाव के लिए तेज तर्रार वकील कामिनी महेश्वरी यानी Yami Gautam को नियुक्त करता है, जो स्वयं मस्टरबेशन को गंदा और अनैतिक कृत्य मानती हैं। जज पुरुषोत्तम नागर यानी पवन मल्होत्रा के सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखते हैं। कांति का तर्क है कि सेक्सुअल एजुकेशन को बिना किसी आवरण या लाग लपेट के सच्चे स्वरूप में पढ़ाया जाए, जबकि कामिनी का मानना है कि यह सभ्य समाज में संभव नहीं है। कोर्ट में फैसला किसके हक में होता है, यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। आमतौर पर सीक्वल अपने पहले भाग की छाया से उबर नहीं पाती, मगर यहाँ लेखक निर्देशक एक फ्रेश अप्रोच के साथ नजर आते हैं। 11 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में निर्देशक सेक्स जैसे वर्जित विषय को बिना किसी वल्गर हुए समझदारी और तार्किक रूप से हैंडल करते हैं और इसमें कॉमेडी का मज़ेदार तड़का भी लगाते हैं। कहानी दिलचस्प इसलिए भी लगती है क्योंकि यह सारा कुछ एक देसी परिवेश में एक मध्यम वर्गीय परिवार के साथ होता है। यहाँ कांति एक किशोर बेटे और बेटी का पिता भी है। निर्देशक को दाद देनी होगी कि यह मुद्दा उन्होंने परिवार के पिता पुत्र के बीच स्थापित किया है। सेंसर बोर्ड के कट्स के कारण फिल्म में कहीं कहीं संदर्भों में जंप महसूस होता है। फिल्म की शुरुआत में निर्देशक कहानी को स्थापित करने में थोड़ा वक्त लगा देते हैं, मगर फिर अब कहानी अपनी रफ्तार पकड़ लेती है। सेकंड हाफ में कहानी फिर थोड़ी सुस्त होती है, मगर कोर्ट रूम ड्रामा असरकारक साबित होता है। कांति का कोर्ट में कामसूत्र और पंचतंत्र की किताबों का उल्लेख करना और तर्क देना कि आज जब पॉर्न इंटरनेट पर उपलब्ध है तो फिर स्कूल में सेक्स को साइंस की तरह क्यों नहीं पढ़ाया जा सकता, का तर्क प्रभावी लगता है। संगीत और तकनीकी पक्ष की बात करें तो फिल्म का रन टाइम थोड़ा कम किया जा सकता था। संगीत और प्रभावशाली होता तो मज़ा आ जाता। हालांकि विक्रम मंटेसरे के संगीत में हर हर महादेव गाना अच्छा बन पड़ा है। उनकी कोरियोग्राफी भी दर्शनीय है। फिल्म का क्लाइमैक्स सुकून देने वाला है। अभिनय की बात की जाए तो हर एंगल से Pankaj Tripathi की फिल्म है। यह भूमिका एग्जीक्यूशन के लिहाज से उनके लिए बहुत मुश्किल रही होगी, क्योंकि एक धार्मिक परिवेश और छोटे शहर के भक्त का अपने बेटे के लिए उसके सेक्सुअल एक्ट पर अदालत में समाज के खिलाफ खड़ा होना बहुत ही साहसिक है। मगर पंकज का सहज सुलभ अभिनय और, और मालवा की बोली उनके किरदार और मुद्दे को दर्शनीय बनाती है। शिव के दूत के रूप में Akshay Kumar हर तरह से जचते हैं। उनकी प्रजन संवाद, अदायगी और लुक किरदार को मज़ेदार बनाता है। यामी गौतम ने वकील की अपनी भूमिका के साथ पूरा न्याय किया है। साथ ही कलाकारों ने अच्छा साथ दिया है। स्कूल मालिक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला, पुजारी के चरित्र में गोविंद नामदेव ने अच्छा काम किया है। जज की भूमिका में पवन मल्होत्रा याद रह जाते हैं। उनका किरदार खूब मजे करवाता है। अन्य सहयोगी कास्ट भी सशक्त है। पहले तो यह कि फिल्म OMG 2 यानी कि Oh My God 2 Akshay Kumar की फिल्म नहीं है। ये फिल्म है Pankaj Tripathi और यामी गौतम की। अभिनेता Akshay Kumar यहाँ उत्प्रेरक की भूमिका में हैं। कैटलिस्ट समझते हैं ना, और उनके चक्कर में ये ही केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि सेंसर बोर्ड के निशाने पर भी आई। फिल्म देखने के बाद अगर कोई एक लाइन का रिव्यू इस फिल्म का मुझसे पूछे तो मैं यही कहूँगा कि ये फिल्म देखने वाली परीक्षण समिति यानी सेंसर बोर्ड की एग्जामिनिंग कमेटी के सदस्यों को तत्काल प्रभाव से कार्यमुक्त कर देना चाहिए। सेंसर बोर्ड में सिनेमाघर की समझ रखने वाले लोगों को रखा जाना चाहिए, जो बदलते समाज के बदलते आदर्शों और बदलती सामाजिक ज़रूरतों को समझ सकते हों और इस दिशा में प्रयास करने वाले सिनेमा को प्रोत्साहित करने की सोच रखते हों। फिल्म OMG 2 बदलते समय की कच्ची पुकार है। जो सत्य है वही सुंदर है, जो सुंदर है वही शिव है। सत्यम शिवम सुंदरम की अवधारणा भी यही है। बहुत हल्ला मचता है जब हम नकली समाज की नकली कहानियों पर नकली फिल्में देखते हैं, जिनमें दर्शकों को सोचने की दिशा बदलने जैसी कोई बात नहीं होती, और जब बात होती है तो OMG 2 जैसी फिल्में बनती हैं, जिनकी रिलीज़ के लिए इनके निर्माताओं को पापड़, पूड़ी, पराठे सब बेलने पड़ते हैं। फिल्म को केवल वयस्कों के लिए जैसा प्रमाण पत्र देने की ज़रूरत भी कतई नहीं है। फिल्म सभी किशोरों को देखनी चाहिए और हो सके तो तमाम स्कूलों को अपने आठवीं कक्षा के बाद के सारे बच्चों को यह फिल्म समूह में ले जाकर दिखानी चाहिए। एक स्कूल के बहाने की सही लेकिन सच्ची सामाजिक उद्विग्नताओं की बात करती है फिल्म OMG 2। एक किशोरवय का बच्चा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की तैयारियों के बीच अपनी पसंदीदा छात्रा से अलग कर दिया जाता है। छात्रा के दोस्त इस बच्चे का मजाक उड़ाते हैं, उसके लिंग के आकार को लेकर उसके मन में शंकाओं का निर्माण कर देते हैं और बच्चा अब पूछे भी तो किससे कि सामान्य लिंग का आकार प्रकार कैसा होता है।
वह नीम हकीमों, जड़ी बूटी बेचने वाले बाबाओं के पास भटकता है और फिर एक मेडिकल स्टोर से नकली वियाग्रा खाकर बीमार हो जाता है। स्कूल उसकी इस हरकत को सामाजिक अपराध की संज्ञा देता है। उसके बालमन को समझने की कोशिश कोई नहीं करता, लेकिन शिव की कृपा होती है। बच्चे का पिता स्कूल के संचालकों, नीम हकीमों, जड़ी बूटी विक्रेताओं और मेडिकल स्टोर संचालकों के साथ अपने ऊपर की मुकदमा कर देता है। असल फिल्म यहाँ से शुरू होती है। Film O M G two new millennials कहलाने वाले हर बच्चे के अवश्य देखने लायक फिल्म है। ये फिल्म है उस देश में यौन शिक्षा को वर्जित मानने वाली शिक्षा पद्धति पर, जिस देश में कामसूत्र लिखा गया और जिस देश में रचित पंचतंत्र की कहानियों में काम शिक्षा का उल्लेख हुआ, उसी देश में विदेशी शिक्षा पद्धति से चलने वाला शहर का एक नामी स्कूल बच्चे पर लाछना लगता है, शिवगढ़ को विष पीने को बाध्य करता है और ये शिवगढ़ भी इस दौर में आकर रात को महाकाल का प्रसाद पीने के साथ साथ फिल्म गदर का भी गाना गाता है। अपने विषय, अपने निर्देशन, अपनी पटकथा और अपने समग्र प्रभाव में फिल्म OMG 2 एक कमाल की फिल्म है। फिल्म का संगीत कमज़ोर निकलता नहीं, ये तो फिल्म फाइव स्टार पाने लायक फिल्म भी हो सकती है। परेश रावल, ओमपुरी और पवन मल्होत्रा को लेकर कोई तेरह साल पहले फिल्म रोड टू संगम बनाने वाले Amit Rai को इस फिल्म के लिए आने वाले समय में एक दिशा निर्देशक फिल्मकार के रूप में याद किया जाएगा। यौन शिक्षा जैसे वर्जित विषय पर संपूर्ण मनोरंजक फिल्म बनाना अपने आप में मुश्किल काम है। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब कहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा था। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब सहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा, तो समझ आता है कि बातें हम कितनी भी बड़ी बड़ी कर ले, अपने दौर के किशोरों को समझने में हम नाकाम ही रहे हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब जज का बेटा यौन शिक्षा के समर्थन में खड़ा दिखता है तो यह संकेत है कि गुजरती पीढ़ी को नई पीढ़ी के साथ कदम ताल कितना जरूरी है। फिल्म OMG 2 में अभिनय के भी नए बिंब उभरते हैं। जबरन निष्कासित किए गए एक किशोरवय बालक और एक बालिका पिता के रूप में Pankaj Tripathi ने अपनी अभिनय यात्रा का एक महाकाव्य इस फिल्म में पूरा किया है। मैं अक्सर लिखता रहा हूं कि Pankaj Tripathi को अपने अभिनय का खांचा तोड़ना जरूरी है और वही उन्होंने इस फिल्म में किया है। मालवा की बोलती बोली को आत्मसात करते हुए Pankaj Tripathi ने यह पूरी फिल्म को सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय का चमत्कार बनाया है। बड़ा नाम भले फिल्म में अभिनेता के रूप में Akshay Kumar का हो, लेकिन ये फिल्म Pankaj Tripathi की है। साथ में यामी गौतम भी अपने अभिनय का एक नया रूप यहाँ प्रस्तुत करती दिखती हैं। सिनेमा के संतुलन का वह दूसरा पक्ष है जो कुछ कुछ खलनायक के रंग लेते हुए भी अंत में सहृदय वकील के रूप में परिवर्तित होता दिखता है। Amit Rai ने फिल्म में अपनी तकनीकी टीम के साथ साथ सहायक कलाकारों का चयन भी बहुत सावधानी के साथ किया है। स्कूल संचालक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला और मेडिकल स्टोर मालिक के रूप में पराग छाकेदार का चयन फिल्म की कास्टिंग की जीत है। पवन मल्होत्रा ने जज के रूप में अद्भुत कार्य किया है। अंग्रेजी में ही नहीं अंग्रेजी में ही अदालत चलाने के अभ्यस्त एक जज का जब एक विशुद्ध हिंदी बोलने वाले से पाला पड़ता है तो पूरी बात समझने के लिए जिस तरह वह अपने सहयोगी की मदद लेता है, वह दृश्य फिल्म में हास्य रस की कमी को पूरा करते हैं। पूरी फिल्म में मुझे बस एक ही दृश्य आपत्तिजनक लगा और वह है शिवगढ़ के रूप में Akshay Kumar का Pankaj Tripathi के ऊपर नाखूनों का जल छिड़कना। यह कृत्य सनातन संस्कृति में त्याज्य है। वैसे भोले भंडारी के रूप में Akshay Kumar फबते खूब हैं। हर हर महादेव। एक्टर Pankaj Tripathi ने मुंबई में 1 अगस्त Oh My God 2 की शूटिंग शुरू कर दी थी। इस सोशल कॉमेडी फिल्म में पंकज के अलावा Akshay Kumar और यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाली हैं। अब खबर सामने आ रही है कि Oh My God 2 की कहानी इंडियन एजुकेशन सिस्टम के मुद्दों पर आधारित होगी। सूत्रों के मुताबिक जहां Oh My God धर्म पर आधारित थी, वहीं Oh My God 2 Indian education system पर बेस्ड होगी। इसमें Pankaj Tripathi मुख्य हीरो की भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, जैसे पहले वाली Oh My God में परेश रावल ने निभाई थी, जबकि अक्षय भगवान कृष्ण के रूप में अपनी पिछली भूमिका ही निभाएंगे। फिल्म की कहानी परीक्षा, दबाव और कॉलेज प्रवेश जैसे विषयों जैसे मुद्दों को भी उजागर करेगी। Amit Rai के निर्देशन में बन रही Oh My God 2 की शूटिंग अगले कुछ दिनों तक पंकज अकेले ही करेंगे। इसके कुछ दिन बाद यामी गौतम फिल्म की शूटिंग करने के लिए टीम के साथ जुड़ेंगी। वहीं Akshay Kumar फिल्म की टीम के साथ अक्टूबर में शूटिंग करेंगे। अक्षय ने Oh My God 2 में अपने किरदार भगवान कृष्ण की शूटिंग के लिए मेकर्स को सिर्फ 15 से 20 दिन ही दिए हैं। Oh My God 2 को अश्विन वर्दे और Akshay Kumar साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। बता दें कि 2012 में रिलीज Oh My God में परेश रावल और अक्षय लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म का निर्देशन उमेश शुक्ला ने किया था। Akshay Kumar के पास फिल्मों का भंडार है। अक्षय एक के बाद एक फिल्म साइन कर रहे हैं और उनके लुक्स भी फैंस शेयर कर रहे हैं। अब Akshay Kumar की फिल्म OMG 2 के लुक को शेयर कर दिया गया है। अक्षय इस फिल्म में भगवान शिव के किरदार में नजर आएंगे। अक्षय ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की हैं, जिनमें वह भगवान शिव के रूप में नजर आ रहे हैं। अपने लुक को शेयर करते हुए Akshay Kumar लिखते हैं, करता करे ना करे शिव करे सो होए। OMG 2 के लिए आपकी दुआओं और शुभकामनाओं की ज़रूरत है। यह एक ज़रूरी सोशल मैसेज देने वाली हमारी नम्र और ईमानदार कोशिश है। आदि योगी की ऊर्जा हमारी इस यात्रा में हमारा साथ दे रही। हर हर महादेव। OMG 2 के लिए Akshay Kumar उज्जैन गए हुए हैं। 23 अक्टूबर को Akshay Kumar अपनी टीम के साथ उज्जैन पहुंचे। यहां उन्होंने महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकाल के दर्शन किए और भगवान शिव का आशीर्वाद मांगा। Akshay Kumar की इस फिल्म के कुछ सीन की शूटिंग महाकाल मंदिर में होनी है। बताया जा रहा है कि उज्जैन में OMG 2 की शूटिंग का करीब दो हफ्ते का शेड्यूल है। इस दौरान उज्जैन की अलग-अलग ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाली जगहों पर फिल्म के अलग-अलग सीन फिल्माए जाएंगे। महाकाल मंदिर के अलावा उज्जैन के अन्य मंदिरों और रामघाट पर भी फिल्म की शूटिंग होगी। अक्षय संग Pankaj Tripathi भी उज्जैन पहुंचे थे।
Film OMG 2 को डायरेक्टर Amit Rai बना रहे हैं। इस फिल्म में Akshay Kumar के साथ यामी गौतम और Pankaj Tripathi होंगे। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि रामायण फेम एक्टर अरुण गोविल इस फिल्म राम अवतार में नजर आने वाले हैं। खबर थी कि Akshay Kumar खुद अरुण को इस फिल्म में राम के रोल में देखना चाहते थे और गोविल ने उनका ऑफर मान लिया। Akshay Kumar की ये फिल्म साल 2012 में आई OMG यानी Oh My God का सीक्वल है। उस फिल्म में अक्षय ने भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था। उनके साथ परेश रावल थे, जिन्होंने एक नास्तिक व्यक्ति का रोल अदा किया था। फिल्म दर्शकों को पसंद आई थी। अक्षय ने अन्य प्रोजेक्ट की बात करें तो वह राम सेतु, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, रक्षाबंधन, अतरंगी रे, गोरखा, सूर्यवंशी और मिशन सिंड्रेला में भी काम कर रहे हैं। Akshay Kumar और परेश रावल की Oh My God का सीक्वल आने वाला है। बता दें कि 2012 में Oh My God रिलीज हुई थी और दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अब फैंस जल्द ही इसका दूसरा पार्ट भी देखेंगे। पहले पार्ट में Akshay Kumar ने भगवान कृष्ण का रोल किया था। फर्स्ट लुक से लगता है कि दूसरे पार्ट में वो भगवान शिव के किरदार में दिखेंगे। खिलाड़ी कुमार ने फिल्म का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी 11 अगस्त को थिएटर्स में। फिल्म के पहले पोस्टर में Akshay Kumar लंबी जटाओं और चेहरे में भस्म लगाए दिख रहे थे। उनके गले में रुद्राक्ष की माला है और दाएं हाथ में डमरू है। इस लुक से फैंस ने अंदाजा लगाया कि OMG 2 में महादेव का किरदार निभा रहे हैं खिलाड़ी कुमार। यामी गौतम ने फिल्म में फीमेल लीड रोल किया है। उन्होंने भी पोस्टर और रिलीज डेट सोशल मीडिया पर शेयर किया था। Akshay Kumar के लुक के फैंस कायल हो गए हैं। किसी ने पहले से ही फिल्म को ब्लॉकबस्टर बता दिया तो किसी ने कहा कि इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था। Akshay Kumar starrer superhit film Oh My God यानी OMG इन दिनों अपने सीक्वल को लेकर सुर्खियों में है। बैक टू बैक फ्लॉप के मार झेल रहे एक्टर को भी इस मूवी से काफ़ी उम्मीदें हैं। वहीं बीते दिन अक्षय ने Oh My God 2 की रिलीज डेट से पर्दा उठाया था, जिसके बाद से फैंस इससे जुड़े हर अपडेट पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं। वहीं अब OMG 2 के टीजर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानकर अक्षय के फैंस का खुश होना लाजमी है। Akshay Kumar की film Oh My God 2 बीते लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। इस मूवी को लेकर पहले अफवाह फैली थी कि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दस्तक देगी, लेकिन अक्षय ने बीते दिन इसकी रिलीज डेट का खुलासा कर सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। वहीं अब इसके टीजर को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मोस्ट अवांटेड फिल्म का टीजर अगले सप्ताह जारी किया जाएगा। Oh My God 2 के टीजर में फैंस को आकर्षक कहानी और Akshay Kumar की भूमिका की एक नई झलक देखने को मिलेगी। उम्मीद की जा रही है कि टीजर फैंस के उत्साह को और ज़्यादा बढ़ाएगा, जिससे मूवी को देखने के लिए दर्शक भारी मात्रा में सिनेमाघर का रुख करेंगे। Akshay Kumar film Oh My God 2 11 अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। हालांकि इसकी बॉक्स ऑफिस पर दो बड़े स्टार्स की फिल्में के साथ भिड़ंत होने वाली है। उसी दिन रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल और सनी देओल की गदर 2 भी रिलीज होगी। वहीं OMG 2 की बात करें तो इसमें Akshay Kumar के अलावा Pankaj Tripathi और यामी गौतम भी लीड रोल में हैं। Akshay Kumar ने ट्विटर के माध्यम से OMG 2 का नया पोस्टर शेयर किया था और साथ में लिखा था कि फिल्म 11 अगस्त को थिएटर्स में रिलीज होगी। पोस्टर में Akshay Kumar भगवान शिव के अवतार में डमरू बजाते नजर आ रहे थे, जबकि उनकी लंबी जटाएं खुली हुई थी।
और शरीर व चेहरे पर भस्म लगी थी। बता दें कि पहले अक्षय की फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन जिस तरह से अब तमाम फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय लिया है। दर्शकों को बॉक्स ऑफिस पर अगस्त के दूसरे हफ्ते तक बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलने वाला है, क्योंकि 11 अगस्त को सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 रिलीज हो रही है। ठीक उसी दिन अब Akshay Kumar starrer O M G 2 और रणबीर कपूर की एनिमल भी रिलीज के लिए तैयार है। दरअसल Akshay Kumar starrer O M G 2 पिछले 23 मई को ओटीटी पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन बाद में मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय ले लिया है। Amit Rai ने OMG 2 को डायरेक्ट किया है। इसके पहले भाग में भगवान को लेकर जुड़े अंधविश्वास की दिलचस्प कहानी दिखाई गई थी, जबकि इस बार फिल्म की कहानी भारत में शिक्षा प्रणाली के बारे में आधारित है। मेकर्स ने फिल्म में एडल्ट एजुकेशन के हकीकत को लेकर बातें की है। OMG 2 के पहले भगवान में Akshay Kumar भगवान कृष्ण बने थे और परेश रावल उनके भक्त के रोल में दिखे थे, लेकिन अब दूसरे पार्ट में परेश रावल की जगह Pankaj Tripathi ने ली है। वही अक्षय इस बार भगवान शिव के रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म OMG 2 में रामायण फेम अरुण गोविल भगवान राम के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म में यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में हैं। रणबीर कपूर स्टारर एनिमल भी बॉक्स ऑफिस पर 11 अगस्त को रिलीज होगी। इसके अलावा सनी देओल स्टारर गदर 2 और Akshay Kumar starrer OMG 2 भी 11 अगस्त को थिएटर में ही रिलीज होने वाली है। इन तीनों स्टार की फिल्में एक दूसरे को बॉक्स ऑफिस पर कड़ी टक्कर देंगी। OMG 2 एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की व्यंग्यात्मक comedy-drama film है जो Amit Rai द्वारा लिखित और निर्देशित है। यह OMG का अत्याधुनिक सीक्वल है और इसमें Akshay Kumar, Pankaj Tripathi, Yami Gautam, अरुण गोविल और आमिर नाइक हैं। यह फिल्म भारतीय शिक्षा प्रणाली के विषय के इर्द गिर्द घूमती है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Amit Rai और उत्पादित हुई है विपुल डी शाह, राजेश बहल और अश्विन वर्दे के द्वारा। इसकी उत्पादन कंपनियां हैं Cape of Good Films, Viacom eighteen Studios और वकाओ फिल्म्स। यह वितरित की गई है वायकॉम 18 स्टूडियो के द्वारा। इसकी रिलीज की तारीख है 11 अगस्त 2023। यह भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसमें भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar हैं, Pankaj Tripathi और भगवान राम के रूप में अरुण गोविल हैं। संजना त्रिपाठी के रूप में यामी गौतम हैं और गोविंद नामदेव भी इसमें हैं। शुरुआत में अफवाह थी कि यह फिल्म जनवरी 2021 में बनेगी, जिसमें पहले भाग के बाद Akshay Kumar और परेश रावल मुख्य भूमिका में लौटेंगे, लेकिन रावल ने इन खबरों का खंडन किया। जून 2021 में OMG के सीक्वल की अंततः कुमार अभिनीत एक नई फिल्म के साथ पुष्टि की गई। उसी महीने Pankaj Tripathi और यामी गौतम को नए कलाकारों के रूप में शामिल किया गया, जबकि अरुण गोविल नवंबर 2021 में भगवान राम के रूप में शामिल हुए। त्रिपाठी ने 2 सितंबर 2021 को मुंबई में फिल्म का पहला शेड्यूल शुरू किया। Akshay Kumar 23 अक्टूबर 2021 को दूसरे शेड्यूल में सेट पर शामिल हुए। फिल्म का तीसरा शेड्यूल दिसंबर 2021 में शुरू हुआ। भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar की विशेषता वाली फिल्म का फर्स्ट लुक पोस्टर अक्टूबर 2021 में लॉन्च किया गया था। हमारे समाज में मस्टरबेशन को न केवल अश्लील और गंदा माना जाता है, बल्कि कई लोग इसे पाप की नज़र से भी देखते हैं। सेक्स और सेक्स से जुड़ा कोई भी मुद्दा सदियों से हमारे यहाँ टैबू रहा है। लेखक निर्देशक Amit Rai की OMG 2 अज्ञानता के लिए एक किशोर के सेक्सुअल एक्ट के जरिए न केवल इस टैबू पर बहस छेड़ती है, बल्कि sex education को स्कूल में अनिवार्य कर दिए जाने की ज़बरदस्त पैरवी भी करती है। फिल्म की समीक्षा को आगे बढ़ाने से पहले हम यहाँ ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सेंसर बोर्ड ने फिल्म को 27 कट्स और ए सर्टिफिकेट नहीं दिया होता तो आज के दौर का यह ज़रूरी विषय हर अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुँच सकता था और इस विषय पर उन्हें एक नया नज़रिया दे सकता था। कहानी महाकाल के परम भक्त कांति शरण मुद्दल यानी Pankaj Tripathi के किशोर बेटे Vivek यानी आरुष शर्मा से होती है। पढ़ने लिखने में तेज और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आगे रहने वाले Vivek अपने लिंग और सेक्सुअलिटी को लेकर मजाक उड़ाए जाने के बाद नीम हकीमों से दवा लेकर मस्टरबेशन की अति कर देता है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आ जाती है। मगर इसी बीच स्कूल में किया गया उसका एक काम वायरल कर दिया जाता है। उसे न केवल स्कूल से निकाल दिया जाता है बल्कि उसके पूरे परिवार को समाज और शहर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अब इस परिवार के पास शहर छोड़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। उधर Vivek शर्म के मारे अपनी ज्ञान लेने का प्रयास भी करता है, मगर तभी भगवान शिव की कृपा होती है और उनक दूत यानी Akshay Kumar आकर कांति को रास्ता दिखाता है। कांति की आंखें खुलती हैं और अपने बेटे के मानसिक उत्पीड़न और उसे समाज में शर्मिंदगी से बचाने के लिए स्कूल पर मुकदमा दायर करता है। वह अपने बेटे की सेक्सुअल अज्ञानता के लिए स्कूल और अपने साथ सेक्स को लेकर अधकचरी जानकारी देने वाले को जिम्मेदार ठहराकर शैक्षणिक संस्थानों में sex education के कंपलसरी करने की कवायद में जुट जाता है। वह चाहता है कि बेटे के इस हाल के लिए जिम्मेदार लोग उससे माफ़ी मांगे और स्कूल में उसे बेइज्जत कर वापस लिया जाए। स्कूल अपने बचाव के लिए तेज तर्रार वकील कामिनी महेश्वरी यानी Yami Gautam को नियुक्त करता है, जो स्वयं मस्टरबेशन को गंदा और अनैतिक कृत्य मानती हैं। जज पुरुषोत्तम नागर यानी पवन मल्होत्रा के सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखते हैं। कांति का तर्क है कि सेक्सुअल education को बिना किसी आवरण या लाग लपेट के सच्चे स्वरूप में पढ़ाया जाए, जबकि कामिनी का मानना है कि यह सभ्य समाज में संभव नहीं है। कोर्ट में फैसला किसके हक में होता है, यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। आमतौर पर सीक्वल अपने पहले भाग की छाया से उबर नहीं पाती, मगर यहाँ लेखक निर्देशक एक फ्रेश अप्रोच के साथ नजर आते हैं। 11 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में निर्देशक सेक्स जैसे वर्जित विषय को बिना किसी वल्गर हुए समझदारी और तार्किक रूप से हैंडल करते हैं और इसमें कॉमेडी का मज़ेदार तड़का भी लगाते हैं। कहानी दिलचस्प इसलिए भी लगती है क्योंकि यह सारा कुछ एक देसी परिवेश में एक मध्यम वर्गीय परिवार के साथ होता है। यहाँ कांति एक किशोर बेटे और बेटी का पिता भी है। निर्देशक को दाद देनी होगी कि यह मुद्दा उन्होंने परिवार के पिता पुत्र के बीच स्थापित किया है। सेंसर बोर्ड के कट्स के कारण फिल्म में कहीं-कहीं संदर्भों में जंप महसूस होता है। फिल्म की शुरुआत में निर्देशक कहानी को स्थापित करने में थोड़ा वक्त लगा देते हैं, मगर फिर अब कहानी अपनी रफ्तार पकड़ लेती है। सेकंड हाफ में कहानी फिर थोड़ी सुस्त होती है, मगर कोर्ट रूम ड्रामा असरकारक साबित होता है।
कांति का कोर्ट में कामसूत्र और पंचतंत्र की किताबों का उल्लेख करना और तर्क देना कि आज जब पॉर्न इंटरनेट पर उपलब्ध है तो फिर स्कूल में सेक्स को साइंस की तरह क्यों नहीं पढ़ाया जा सकता, का तर्क प्रभावी लगता है। संगीत और तकनीकी पक्ष की बात करें तो फिल्म का रन टाइम थोड़ा कम किया जा सकता था। संगीत और प्रभावशाली होता तो मज़ा आ जाता। हालांकि विक्रम मंटेसरे के संगीत में हर हर महादेव गाना अच्छा बन पड़ा है। उनकी कोरियोग्राफी भी दर्शनीय है। फिल्म का क्लाइमैक्स सुकून देने वाला है। अभिनय की बात की जाए तो हर एंगल से Pankaj Tripathi की फिल्म है। यह भूमिका एग्जीक्यूशन के लिहाज से उनके लिए बहुत मुश्किल रही होगी, क्योंकि एक धार्मिक परिवेश और छोटे शहर के भक्त का अपने बेटे के लिए उसके सेक्सुअल एक्ट पर अदालत में समाज के खिलाफ खड़ा होना बहुत ही साहसिक है। मगर पंकज का सहज सुलभ अभिनय और, और मालवा की बोली उनके किरदार और मुद्दे को दर्शनीय बनाती है। शिव के दूत के रूप में Akshay Kumar हर तरह से जचते हैं। उनकी प्रजन संवाद, अदायगी और लुक किरदार को मज़ेदार बनाता है। यामी गौतम ने वकील की अपनी भूमिका के साथ पूरा न्याय किया है। साथ ही कलाकारों ने अच्छा साथ दिया है। स्कूल मालिक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला, पुजारी के चरित्र में गोविंद नामदेव ने अच्छा काम किया है। जज की भूमिका में पवन मल्होत्रा याद रह जाते हैं। उनका किरदार खूब मजे करवाता है। अन्य सहयोगी कास्ट भी सशक्त है। पहले तो यह कि फिल्म OMG 2 यानी कि Oh My God 2 Akshay Kumar की फिल्म नहीं है। ये फिल्म है Pankaj Tripathi और यामी गौतम की। अभिनेता Akshay Kumar यहाँ उत्प्रेरक की भूमिका में हैं। कैटलिस्ट समझते हैं ना, और उनके चक्कर में ये ही केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि सेंसर बोर्ड के निशाने पर भी आई। फिल्म देखने के बाद अगर कोई एक लाइन का रिव्यू इस फिल्म का मुझसे पूछे तो मैं यही कहूँगा कि ये फिल्म देखने वाली परीक्षण समिति यानी सेंसर बोर्ड की एग्जामिनिंग कमेटी के सदस्यों को तत्काल प्रभाव से कार्यमुक्त कर देना चाहिए। सेंसर बोर्ड में सिनेमाघर की समझ रखने वाले लोगों को रखा जाना चाहिए, जो बदलते समाज के बदलते आदर्शों और बदलती सामाजिक ज़रूरतों को समझ सकते हों और इस दिशा में प्रयास करने वाले सिनेमा को प्रोत्साहित करने की सोच रखते हों। फिल्म OMG 2 बदलते समय की कच्ची पुकार है। जो सत्य है वही सुंदर है, जो सुंदर है वही शिव है। सत्यम शिवम सुंदरम की अवधारणा भी यही है। बहुत हल्ला मचता है जब हम नकली समाज की नकली कहानियों पर नकली फिल्में देखते हैं, जिनमें दर्शकों को सोचने की दिशा बदलने जैसी कोई बात नहीं होती, और जब बात होती है तो OMG 2 जैसी फिल्में बनती हैं, जिनकी रिलीज़ के लिए इनके निर्माताओं को पापड़, पूड़ी, पराठे सब बेलने पड़ते हैं। फिल्म को केवल वयस्कों के लिए जैसा प्रमाण पत्र देने की ज़रूरत भी कतई नहीं है। फिल्म सभी किशोरों को देखनी चाहिए और हो सके तो तमाम स्कूलों को अपने आठवीं कक्षा के बाद के सारे बच्चों को यह फिल्म समूह में ले जाकर दिखानी चाहिए। एक स्कूल के बहाने की सही लेकिन सच्ची सामाजिक उद्विग्नताओं की बात करती है फिल्म OMG 2।
एक किशोरवय का बच्चा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की तैयारियों के बीच अपनी पसंदीदा छात्रा से अलग कर दिया जाता है। छात्रा के दोस्त इस बच्चे का मजाक उड़ाते हैं, उसके लिंग के आकार को लेकर उसके मन में शंकाओं का निर्माण कर देते हैं और बच्चा अब पूछे भी तो किससे कि सामान्य लिंग का आकार प्रकार कैसा होता है। वह नीम हकीमों, जड़ी बूटी बेचने वाले बाबाओं के पास भटकता है और फिर एक मेडिकल स्टोर से नकली वियाग्रा खाकर बीमार हो जाता है। स्कूल उसी इस हरकत को सामाजिक अपराध की संज्ञा देता है। उसके बालमन को समझने की कोशिश कोई नहीं करता, लेकिन शिव की कृपा होती है। बच्चे का पिता स्कूल के संचालकों, नीम हकीमों, जड़ी बूटी विक्रेताओं और मेडिकल स्टोर संचालकों के साथ अपने ऊपर की मुकदमा कर देता है। असल फिल्म यहाँ से शुरू होती है। Film O M G two new millennials कहलाने वाले हर बच्चे के अवश्य देखने लायक फिल्म है। ये फिल्म है उस देश में यौन शिक्षा को वर्जित मानने वाली शिक्षा पद्धति पर, जिस देश में कामसूत्र लिखा गया और जिस देश में रचित पंचतंत्र की कहानियों में काम शिक्षा का उल्लेख हुआ, उसी देश में विदेशी शिक्षा पद्धति से चलने वाला शहर का एक नामी स्कूल बच्चे पर लाछना लगता है। शिवगढ़ को विष पीने को बाध्य करता है और ये शिवगढ़ भी इस दौर में आकर रात को महाकाल का प्रसाद पीने के साथ साथ फिल्म गदर का भी गाना गाता है। अपने विषय, अपने निर्देशन, अपनी पटकथा और अपने समग्र प्रभाव में फिल्म OMG 2 एक कमाल की फिल्म है। फिल्म का संगीत कमज़ोर निकलता नहीं, ये तो फिल्म फाइव स्टार पाने लायक फिल्म भी हो सकती है। परेश रावल, ओमपुरी और पवन मल्होत्रा को लेकर कोई तेरह साल पहले फिल्म रोड टू संगम बनाने वाले Amit Rai को इस फिल्म के लिए आने वाले समय में एक दिशा निर्देशक फिल्मकार के रूप में याद किया जाएगा। यौन शिक्षा जैसे वर्जित विषय पर संपूर्ण मनोरंजक फिल्म बनाना अपने आप में मुश्किल काम है। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब कहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा था। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब सहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा, तो समझ आता है कि बातें हम कितनी भी बड़ी बड़ी कर ले, अपने दौर के किशोरों को समझने में हम नाकाम ही रहे हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब जज का बेटा यौन शिक्षा के समर्थन में खड़ा दिखता है तो यह संकेत है कि गुजरती पीढ़ी को नई पीढ़ी के साथ कदम ताल कितना जरूरी है। फिल्म OMG 2 में अभिनय के भी नए बिंब उभरते हैं। जबरन निष्कासित किए गए एक किशोरवय बालक और एक बालिका पिता के रूप में Pankaj Tripathi ने अपनी अभिनय यात्रा का एक महाकाव्य इस फिल्म में पूरा किया है। मैं अक्सर लिखता रहा हूं कि Pankaj Tripathi को अपने अभिनय का खांचा तोड़ना जरूरी है और वही उन्होंने इस फिल्म में किया है। मालवा की बोलती बोली को आत्मसात करते हुए Pankaj Tripathi ने यह पूरी फिल्म को सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय का चमत्कार बनाया है।
बड़ा नाम भले फिल्म में अभिनेता के रूप में Akshay Kumar का हो, लेकिन ये फिल्म Pankaj Tripathi की है। साथ में यामी गौतम भी अपने अभिनय का एक नया रूप यहाँ प्रस्तुत करती दिखती हैं। सिनेमा के संतुलन का वह दूसरा पक्ष है जो कुछ कुछ खलनायक के रंग लेते हुए भी अंत में सहृदय वकील के रूप में परिवर्तित होता दिखता है। Amit Rai ने फिल्म में अपनी तकनीकी टीम के साथ साथ सहायक कलाकारों का चयन भी बहुत सावधानी के साथ किया है। स्कूल संचालक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला और मेडिकल स्टोर मालिक के रूप में पराग छाकेदार का चयन फिल्म की कास्टिंग की जीत है। पवन मल्होत्रा ने जज के रूप में अद्भुत कार्य किया है। अंग्रेजी में ही नहीं अंग्रेजी में ही अदालत चलाने के अभ्यस्त एक जज का जब एक विशुद्ध हिंदी बोलने वाले से पाला पड़ता है तो पूरी बात समझने के लिए जिस तरह वह अपने सहयोगी की मदद लेता है, वह दृश्य फिल्म में हास्य रस की कमी को पूरा करते हैं। पूरी फिल्म में मुझे बस एक ही दृश्य आपत्तिजनक लगा और वह है शिवगढ़ के रूप में Akshay Kumar का Pankaj Tripathi के ऊपर नाखूनों का जल छिड़कना। यह कृत्य सनातन संस्कृति में त्याज्य है। वैसे भोले भंडारी के रूप में Akshay Kumar फबते खूब हैं। हर हर महादेव। एक्टर Pankaj Tripathi ने मुंबई में 1 अगस्त Oh My God 2 की शूटिंग शुरू कर दी थी। इस सोशल कॉमेडी फिल्म में पंकज के अलावा Akshay Kumar और यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाली हैं। अब खबर सामने आ रही है कि Oh My God 2 की कहानी इंडियन एजुकेशन सिस्टम के मुद्दों पर आधारित होगी। सूत्रों के मुताबिक जहां Oh My God धर्म पर आधारित थी, वहीं Oh My God 2 Indian education system पर बेस्ड होगी। इसमें Pankaj Tripathi मुख्य हीरो की भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, जैसे पहले वाली Oh My God में परेश रावल ने निभाई थी, जबकि अक्षय भगवान कृष्ण के रूप में अपनी पिछली भूमिका ही निभाएंगे। फिल्म की कहानी परीक्षा, दबाव और कॉलेज प्रवेश जैसे विषयों जैसे मुद्दों को भी उजागर करेगी। Amit Rai के निर्देशन में बन रही Oh My God 2 की शूटिंग अगले कुछ दिनों तक पंकज अकेले ही करेंगे। इसके कुछ दिन बाद यामी गौतम फिल्म की शूटिंग करने के लिए टीम के साथ जुड़ेंगी। वहीं Akshay Kumar फिल्म की टीम के साथ अक्टूबर में शूटिंग करेंगे। अक्षय ने Oh My God 2 में अपने किरदार भगवान कृष्ण की शूटिंग के लिए मेकर्स को सिर्फ 15 से 20 दिन ही दिए हैं। Oh My God 2 को अश्विन वर्दे और Akshay Kumar साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। बता दें कि 2012 में रिलीज Oh My God में परेश रावल और अक्षय लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म का निर्देशन उमेश शुक्ला ने किया था। Akshay Kumar के पास फिल्मों का भंडार है। अक्षय एक के बाद एक फिल्म साइन कर रहे हैं और उनके लुक्स भी फैंस शेयर कर रहे हैं। अब Akshay Kumar की फिल्म OMG 2 के लुक को शेयर कर दिया गया है। अक्षय इस फिल्म में भगवान शिव के किरदार में नजर आएंगे। अक्षय ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की हैं, जिनमें वह भगवान शिव के रूप में नजर आ रहे हैं। अपने लुक को शेयर करते हुए Akshay Kumar लिखते हैं, करता करे ना करे शिव करे सो होए। OMG 2 के लिए आपकी दुआओं और शुभकामनाओं की ज़रूरत है। यह एक ज़रूरी सोशल मैसेज देने वाली हमारी नम्र और ईमानदार कोशिश है।
आदि योगी की ऊर्जा हमारी इस यात्रा में हमारा साथ दे रही। हर हर महादेव। OMG 2 के लिए Akshay Kumar उज्जैन गए हुए हैं। तेईस अक्टूबर को Akshay Kumar अपनी टीम के साथ उज्जैन पहुंचे। यहां उन्होंने महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकाल के दर्शन किए और भगवान शिव का आशीर्वाद मांगा। Akshay Kumar की इस फिल्म के कुछ सीन की शूटिंग महाकाल मंदिर में होनी है। बताया जा रहा है कि उज्जैन में OMG 2 की शूटिंग का करीब दो हफ्ते का शेड्यूल है। इस दौरान उज्जैन की अलग अलग ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाली जगहों पर फिल्म के अलग अलग सीन फिल्माए जाएंगे। महाकाल मंदिर के अलावा उज्जैन के अन्य मंदिरों और रामघाट पर भी फिल्म की शूटिंग होगी। अक्षय संग Pankaj Tripathi भी उज्जैन पहुंचे थे। फिल्म OMG 2 को डायरेक्टर Amit Rai बना रहे हैं। इस फिल्म में Akshay Kumar के साथ यामी गौतम और Pankaj Tripathi होंगे। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि रामायण फेम एक्टर अरुण गोविल इस फिल्म राम अवतार में नजर आने वाले हैं। खबर थी कि Akshay Kumar खुद अरुण को इस फिल्म में राम के रोल में देखना चाहते थे और गोविल ने उनका ऑफर मान लिया। Akshay Kumar की ये फिल्म साल 2012 में आई OMG यानी Oh My God का सीक्वल है। उस फिल्म में अक्षय ने भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था। उनके साथ परेश रावल थे, जिन्होंने एक नास्तिक व्यक्ति का रोल अदा किया था। फिल्म दर्शकों को पसंद आई थी। अक्षय ने अन्य प्रोजेक्ट की बात करें तो वह राम सेतु, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, रक्षाबंधन, अतरंगी रे, गोरखा, सूर्यवंशी और मिशन सिंड्रेला में भी काम कर रहे हैं। Akshay Kumar और परेश रावल की Oh My God का सीक्वल आने वाला है। बता दें कि 2012 में Oh My God रिलीज हुई थी और दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अब फैंस जल्द ही इसका दूसरा पार्ट भी देखेंगे। पहले पार्ट में Akshay Kumar ने भगवान कृष्ण का रोल किया था। फर्स्ट लुक से लगता है कि दूसरे पार्ट में वो भगवान शिव के किरदार में दिखेंगे। खिलाड़ी कुमार ने फिल्म का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी 11 अगस्त को थिएटर्स में। फिल्म के पहले पोस्टर में Akshay Kumar लंबी जटाओं और चेहरे में भस्म लगाए दिख रहे थे। उनके गले में रुद्राक्ष की माला है और दाएं हाथ में डमरू है। इस लुक से फैंस ने अंदाजा लगाया कि OMG 2 में महादेव का किरदार निभा रहे हैं खिलाड़ी कुमार। यामी गौतम ने फिल्म में फीमेल लीड रोल किया है। उन्होंने भी पोस्टर और रिलीज डेट सोशल मीडिया पर शेयर किया था। Akshay Kumar के लुक के फैंस कायल हो गए हैं। किसी ने पहले से ही फिल्म को ब्लॉकबस्टर बता दिया तो किसी ने कहा कि इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था। Akshay Kumar starrer superhit film Oh My God यानी OMG इन दिनों अपने सीक्वल को लेकर सुर्खियों में है। बैक टू बैक फ्लॉप के मार झेल रहे एक्टर को भी इस मूवी से काफ़ी उम्मीदें हैं। वहीं बीते दिन अक्षय ने Oh My God 2 की रिलीज डेट से पर्दा उठाया था, जिसके बाद से फैंस इससे जुड़े हर अपडेट पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं। वहीं अब OMG 2 के टीजर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानकर अक्षय के फैंस का खुश होना लाजमी है। Akshay Kumar की फिल्म Oh My God 2 बीते लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। इस मूवी को लेकर पहले अफवाह फैली थी कि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दस्तक देगी, लेकिन अक्षय ने बीते दिन इसकी रिलीज डेट का खुलासा कर सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। वहीं अब इसके टीजर को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मोस्ट अवांटेड फिल्म का टीजर अगले सप्ताह जारी किया जाएगा। Oh My God 2 के टीजर में फैंस को आकर्षक कहानी और Akshay Kumar की भूमिका की एक नई झलक देखने को मिलेगी। उम्मीद की जा रही है कि टीजर फैंस के उत्साह को और ज़्यादा बढ़ाएगा।
जिससे मूवी को देखने के लिए दर्शक भारी मात्रा में सिनेमाघर का रुख करेंगे। Akshay Kumar film oh my God two ग्यारह अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। हालांकि इसकी बॉक्स ऑफिस पर दो बड़े स्टार्स की फिल्में के साथ भिड़ंत होने वाली है। उसी दिन रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल और सनी देओल की गदर टू भी रिलीज होगी। वहीं OMG 2 की बात करें तो इसमें Akshay Kumar के अलावा Pankaj Tripathi और यामी गौतम भी लीड रोल में हैं। Akshay Kumar ने ट्विटर के माध्यम से OMG 2 का नया पोस्टर शेयर किया था और साथ में लिखा था कि फिल्म 11 अगस्त को थिएटर्स में रिलीज होगी। पोस्टर में Akshay Kumar भगवान शिव के अवतार में डमरू बजाते नजर आ रहे थे, जबकि उनकी लंबी जटाएं खुली हुई थी और शरीर व चेहरे पर भस्म लगी थी। बता दें कि पहले अक्षय की फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन जिस तरह से अब तमाम फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय लिया है। दर्शकों को बॉक्स ऑफिस पर अगस्त के दूसरे हफ्ते तक बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलने वाला है, क्योंकि 11 अगस्त को सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 रिलीज हो रही है। ठीक उसी दिन अब Akshay Kumar starrer OMG 2 और रणबीर कपूर की एनिमल भी रिलीज के लिए तैयार है। दरअसल Akshay Kumar starrer OMG 2 पिछले 23 मई को ओटीटी पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन बाद में मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय ले लिया है। Amit Rai ने OMG 2 को डायरेक्ट किया है। इसके पहले भाग में भगवान को लेकर जुड़े अंधविश्वास की दिलचस्प कहानी दिखाई गई थी, जबकि इस बार फिल्म की कहानी भारत में शिक्षा प्रणाली के बारे में आधारित है। मेकर्स ने फिल्म में एडल्ट एजुकेशन के हकीकत को लेकर बातें की है। OMG 2 के पहले भगवान में Akshay Kumar भगवान कृष्ण बने थे और परेश रावल उनके भक्त के रोल में दिखे थे, लेकिन अब दूसरे पार्ट में परेश रावल की जगह Pankaj Tripathi ने ली है। वही अक्षय इस बार भगवान शिव के रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म OMG 2 में रामायण फेम अरुण गोविल भगवान राम के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म में यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में हैं। रणबीर कपूर स्टारर एनिमल भी बॉक्स ऑफिस पर 11 अगस्त को रिलीज होगी। इसके अलावा सनी देओल स्टारर गदर 2 और Akshay Kumar starrer OMG 2 भी 11 अगस्त को थिएटर में ही रिलीज होने वाली है। इन तीनों स्टार की फिल्में एक दूसरे को बॉक्स ऑफिस पर कड़ी टक्कर देंगी। OMG 2 एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की व्यंग्यात्मक comedy-drama film है, जो Amit Rai द्वारा लिखित और निर्देशित है। यह OMG का अत्याधुनिक सीक्वल है और इसमें Akshay Kumar, Pankaj Tripathi, यामी गौतम, अरुण गोविल और आमिर नाइक हैं। यह फिल्म भारतीय शिक्षा प्रणाली के विषय के इर्द गिर्द घूमती है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Amit Rai और उत्पादित हुई है विपुल डी शाह, राजेश बहल और अश्विन वर्दे के द्वारा। इसकी उत्पादन कंपनियां हैं Cape of Good Films, Viacom eighteen Studios और वकाओ फिल्म्स। यह वितरित की गई है वायकॉम 18 स्टूडियो के द्वारा। इसकी रिलीज की तारीख है 11 अगस्त 2023। यह भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसमें भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar हैं, Pankaj Tripathi और भगवान राम के रूप में अरुण गोविल हैं। संजना त्रिपाठी के रूप में यामी गौतम हैं और गोविंद नामदेव भी इसमें हैं। शुरुआत में अफवाह थी कि यह फिल्म जनवरी 2021।
में बनेगी, जिसमें पहले भाग के बाद Akshay Kumar और परेश रावल मुख्य भूमिका में लौटेंगे, लेकिन रावल ने इन खबरों का खंडन किया। जून 2021 में OMG के सीक्वल की अंततः कुमार अभिनीत एक नई फ़िल्म के साथ पुष्टि की गई। उसी महीने Pankaj Tripathi और यामी गौतम को नए कलाकारों के रूप में शामिल किया गया, जबकि अरुण गोविल नवंबर 2021 में भगवान राम के रूप में शामिल हुए। त्रिपाठी ने 2 सितंबर 2021 को मुंबई में फ़िल्म का पहला शेड्यूल शुरू किया। Akshay Kumar 23 अक्टूबर 2021 को दूसरे शेड्यूल में सेट पर शामिल हुए। फ़िल्म का तीसरा शेड्यूल दिसंबर 2021 में शुरू हुआ। भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar की विशेषता वाली फ़िल्म का फ़र्स्ट लुक पोस्टर अक्टूबर 2021 में लॉन्च किया गया था। हमारे समाज में मस्टरबेशन को न केवल अश्लील और गंदा माना जाता है, बल्कि कई लोग इसे पाप की नज़र से भी देखते हैं। सेक्स और सेक्स से जुड़ा कोई भी मुद्दा सदियों से हमारे यहाँ टैबू रहा है। लेखक निर्देशक Amit Rai की OMG 2 अज्ञानता के लिए एक किशोर के सेक्सुअल एक्ट के ज़रिए न केवल इस टैबू पर बहस छेड़ती है, बल्कि sex education को स्कूल में अनिवार्य कर दिए जाने की ज़बरदस्त पैरवी भी करती है। फ़िल्म की समीक्षा को आगे बढ़ाने से पहले हम यहाँ ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सेंसर बोर्ड ने फ़िल्म को 27 कट्स और ए सर्टिफिकेट नहीं दिया होता तो आज के दौर का यह ज़रूरी विषय हर अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुँच सकता था और इस विषय पर उन्हें एक नया नज़रिया दे सकता था। कहानी महाकाल के परम भक्त कांति शरण मुद्दल यानी Pankaj Tripathi के किशोर बेटे Vivek यानी आरुष शर्मा से होती है। पढ़ने लिखने में तेज और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आगे रहने वाले Vivek अपने लिंग और सेक्सुअलिटी को लेकर मजाक उड़ाए जाने के बाद नीम हकीमों से दवा लेकर मस्टरबेशन की अति कर देता है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आ जाती है। मगर इसी बीच स्कूल में किया गया उसका एक काम वायरल कर दिया जाता है। उसे न केवल स्कूल से निकाल दिया जाता है, बल्कि उसके पूरे परिवार को समाज और शहर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अब इस परिवार के पास शहर छोड़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। उधर Vivek शर्म के मारे अपनी ज्ञान लेने का प्रयास भी करता है, मगर तभी भगवान शिव की कृपा होती है और उनक दूत यानी Akshay Kumar आकर कांति को रास्ता दिखाता है। कांति की आँखें खुलती हैं और अपने बेटे के मानसिक उत्पीड़न और उसे समाज में शर्मिंदगी से बचाने के लिए स्कूल पर मुकदमा दायर करता है। वह अपने बेटे की सेक्सुअल अज्ञानता के लिए स्कूल और अपने साथ सेक्स को लेकर अधकचरी जानकारी देने वाले को जिम्मेदार ठहराकर शैक्षणिक संस्थानों में sex education के कंपलसरी करने की कवायद में जुट जाता है। वह चाहता है कि बेटे के इस हाल के लिए जिम्मेदार लोग उससे माफ़ी मांगे और स्कूल में उसे बेइज्जत कर वापस लिया जाए। स्कूल अपने बचाव के लिए तेज तर्रार वकील कामिनी महेश्वरी यानी यामी गौतम को नियुक्त करता है, जो स्वयं मस्टरबेशन को गंदा और अनैतिक कृत्य मानती हैं। जज पुरुषोत्तम नागर यानी पवन मल्होत्रा के सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखते हैं। कांति का तर्क है कि सेक्सुअल एजुकेशन को बिना किसी आवरण या लाग लपेट के सच्चे स्वरूप में पढ़ाया जाए, जबकि कामिनी का मानना है कि यह सभ्य समाज में संभव नहीं है। कोर्ट में फैसला किसके हक में होता है, यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। आमतौर पर सीक्वल अपने पहले भाग की छाया से उबर नहीं पाती, मगर यहाँ लेखक निर्देशक एक फ्रेश अप्रोच के साथ नजर आते हैं। 11 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में निर्देशक सेक्स जैसे वर्जित विषय को बिना किसी वल्गर हुए समझदारी और तार्किक रूप से हैंडल करते हैं और इसमें कॉमेडी का मज़ेदार तड़का भी लगाते हैं। कहानी दिलचस्प इसलिए भी लगती है क्योंकि यह सारा कुछ एक देसी परिवेश में एक मध्यम वर्गीय परिवार के साथ होता है। यहाँ कांति एक किशोर बेटे और बेटी का पिता भी है। निर्देशक को दाद देनी होगी कि यह मुद्दा उन्होंने परिवार के पिता पुत्र के बीच स्थापित किया है। सेंसर बोर्ड के कट्स के कारण फिल्म में कहीं कहीं संदर्भों में जंप महसूस होता है। फिल्म की शुरुआत में निर्देशक कहानी को स्थापित करने में थोड़ा वक्त लगा देते हैं, मगर फिर अब कहानी अपनी रफ्तार पकड़ लेती है। सेकंड हाफ में कहानी फिर थोड़ी सुस्त होती है, मगर कोर्ट रूम ड्रामा असरकारक साबित होता है। कांति का कोर्ट में कामसूत्र और पंचतंत्र की किताबों का उल्लेख करना और तर्क देना कि आज जब पॉर्न इंटरनेट पर उपलब्ध है तो फिर स्कूल में सेक्स को साइंस की तरह क्यों नहीं पढ़ाया जा सकता, का तर्क प्रभावी लगता है। संगीत और तकनीकी पक्ष की बात करें तो फिल्म का रन टाइम थोड़ा कम किया जा सकता था। संगीत और प्रभावशाली होता तो मज़ा आ जाता। हालांकि विक्रम मंटेसरे के संगीत में हर हर महादेव गाना अच्छा बन पड़ा है। उनकी कोरियोग्राफी भी दर्शनीय है। फिल्म का क्लाइमैक्स सुकून देने वाला है। अभिनय की बात की जाए तो हर एंगल से Pankaj Tripathi की फिल्म है। यह भूमिका एग्जीक्यूशन के लिहाज से उनके लिए बहुत मुश्किल रही होगी, क्योंकि एक धार्मिक परिवेश और छोटे शहर के भक्त का अपने बेटे के लिए उसके सेक्सुअल एक्ट पर अदालत में समाज के खिलाफ खड़ा होना बहुत ही साहसिक है। मगर पंकज का सहज सुलभ अभिनय और, और मालवा की बोली उनके किरदार और मुद्दे को दर्शनीय बनाती है। शिव के दूत के रूप में Akshay Kumar हर तरह से जचते हैं। उनकी प्रजन संवाद, अदायगी और लुक किरदार को मज़ेदार बनाता है। यामी गौतम ने वकील की अपनी भूमिका के साथ पूरा न्याय किया है। साथ ही कलाकारों ने अच्छा साथ दिया है। स्कूल मालिक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला, पुजारी के चरित्र में गोविंद नामदेव ने अच्छा काम किया है। जज की भूमिका में पवन मल्होत्रा याद रह जाते हैं। उनका किरदार खूब मजे करवाता है। अन्य सहयोगी कास्ट भी सशक्त है। पहले तो यह कि फिल्म OMG 2 यानी कि Oh My God 2 Akshay Kumar की फिल्म नहीं है। ये फिल्म है Pankaj Tripathi और यामी गौतम की। अभिनेता Akshay Kumar यहाँ उत्प्रेरक की भूमिका में हैं। कैटलिस्ट समझते हैं ना, और उनके चक्कर में ये ही केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि सेंसर बोर्ड के निशाने पर भी आई। फिल्म देखने के बाद अगर कोई एक लाइन का रिव्यू इस फिल्म का मुझसे पूछे तो मैं यही कहूँगा कि ये फिल्म देखने वाली परीक्षण समिति यानी सेंसर बोर्ड की एग्जामिनिंग कमेटी के सदस्यों को तत्काल प्रभाव से कार्यमुक्त कर देना चाहिए। सेंसर बोर्ड में सिनेमाघर की समझ रखने वाले लोगों को रखा जाना चाहिए, जो बदलते समाज के बदलते आदर्शों और बदलती सामाजिक ज़रूरतों को समझ सकते हों और इस दिशा में प्रयास करने वाले सिनेमा को प्रोत्साहित करने की सोच रखते हों।
फिल्म OMG 2 बदलते समय की कच्ची पुकार है। जो सत्य है वही सुंदर है, जो सुंदर है वही शिव है। सत्यम शिवम सुंदरम की अवधारणा भी यही है। बहुत हल्ला मचता है जब हम नकली समाज की नकली कहानियों पर नकली फिल्में देखते हैं, जिनमें दर्शकों को सोचने की दिशा बदलने जैसी कोई बात नहीं होती। और जब बात होती है तो OMG 2 जैसी फिल्में बनती हैं, जिनकी रिलीज़ के लिए इनके निर्माताओं को पापड़, पूड़ी, पराठे सब बेलने पड़ते हैं। फिल्म को केवल वयस्कों के लिए जैसा प्रमाण पत्र देने की ज़रूरत भी कतई नहीं है। फिल्म सभी किशोरों को देखनी चाहिए और हो सके तो तमाम स्कूलों को अपने आठवीं कक्षा के बाद के सारे बच्चों को यह फिल्म समूह में ले जाकर दिखानी चाहिए। एक स्कूल के बहाने की सही लेकिन सच्ची सामाजिक उद्विग्नताओं की बात करती है फिल्म OMG 2। एक किशोरवय का बच्चा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की तैयारियों के बीच अपनी पसंदीदा छात्रा से अलग कर दिया जाता है। छात्रा के दोस्त इस बच्चे का मजाक उड़ाते हैं, उसके लिंग के आकार को लेकर उसके मन में शंकाओं का निर्माण कर देते हैं और बच्चा अब पूछे भी तो किससे कि सामान्य लिंग का आकार प्रकार कैसा होता है। वह नीम हकीमों, जड़ी बूटी बेचने वाले बाबाओं के पास भटकता है और फिर एक मेडिकल स्टोर से नकली वियाग्रा खाकर बीमार हो जाता है। स्कूल उसी इस हरकत को सामाजिक अपराध की संज्ञा देता है। उसके बालमन को समझने की कोशिश कोई नहीं करता, लेकिन शिव की कृपा होती है। बच्चे का पिता स्कूल के संचालकों, नीम हकीमों, जड़ी बूटी विक्रेताओं और मेडिकल स्टोर संचालकों के साथ अपने ऊपर की मुकदमा कर देता है। असल फिल्म यहाँ से शुरू होती है। Film O M G two new millennials कहलाने वाले हर बच्चे के अवश्य देखने लायक फिल्म है। ये फिल्म है उस देश में यौन शिक्षा को वर्जित मानने वाली शिक्षा पद्धति पर, जिस देश में कामसूत्र लिखा गया और जिस देश में रचित पंचतंत्र की कहानियों में काम शिक्षा का उल्लेख हुआ, उसी देश में विदेशी शिक्षा पद्धति से चलने वाला शहर का एक नामी स्कूल बच्चे पर लाछना लगता है, शिवगढ़ को विष पीने को बाध्य करता है और ये शिवगढ़ भी इस दौर में आकर रात को महाकाल का प्रसाद पीने के साथ साथ फिल्म गदर का भी गाना गाता है। अपने विषय, अपने निर्देशन, अपनी पटकथा और अपने समग्र प्रभाव में फिल्म OMG 2 एक कमाल की फिल्म है। फिल्म का संगीत कमज़ोर निकलता नहीं, ये तो फिल्म फाइव स्टार पाने लायक फिल्म भी हो सकती है। परेश रावल, ओमपुरी और पवन मल्होत्रा को लेकर कोई तेरह साल पहले फिल्म रोड टू संगम बनाने वाले Amit Rai को इस फिल्म के लिए आने वाले समय में एक दिशा निर्देशक फिल्मकार के रूप में याद किया जाएगा। यौन शिक्षा जैसे वर्जित विषय पर संपूर्ण मनोरंजक फिल्म बनाना अपने आप में मुश्किल काम है। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब कहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा था। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब सहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा। तो समझ आता है कि बातें हम कितनी भी बड़ी बड़ी कर ले, अपने दौर के किशोरों को समझने में हम नाकाम ही रहे हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब जज का बेटा यौन शिक्षा के समर्थन में खड़ा दिखता है तो यह संकेत है कि गुजरती पीढ़ी को नई पीढ़ी के साथ कदम ताल कितना जरूरी है। फिल्म OMG 2 में अभिनय के भी नए बिंब उभरते हैं। जबरन निष्कासित किए गए एक किशोरवय बालक और एक बालिका पिता के रूप में Pankaj Tripathi ने अपनी अभिनय यात्रा का एक महाकाव्य इस फिल्म में पूरा किया है। मैं अक्सर लिखता रहा हूं कि Pankaj Tripathi को अपने अभिनय का खांचा तोड़ना जरूरी है और वही उन्होंने इस फिल्म में किया है। मालवा की बोलती बोली को आत्मसात करते हुए Pankaj Tripathi ने यह पूरी फिल्म को सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय का चमत्कार बनाया है। बड़ा नाम भले फिल्म में अभिनेता के रूप में Akshay Kumar का हो, लेकिन ये फिल्म Pankaj Tripathi की है। साथ में यामी गौतम भी अपने अभिनय का एक नया रूप यहाँ प्रस्तुत करती दिखती हैं। सिनेमा के संतुलन का वह दूसरा पक्ष है जो कुछ कुछ खलनायक के रंग लेते हुए भी अंत में सहृदय वकील के रूप में परिवर्तित होता दिखता है। Amit Rai ने फिल्म में अपनी तकनीकी टीम के साथ साथ सहायक कलाकारों का चयन भी बहुत सावधानी के साथ किया है। स्कूल संचालक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला और मेडिकल स्टोर मालिक के रूप में पराग छाकेदार का चयन फिल्म की कास्टिंग की जीत है। पवन मल्होत्रा ने जज के रूप में अद्भुत कार्य किया है। अंग्रेजी में ही नहीं अंग्रेजी में ही अदालत चलाने के अभ्यस्त एक जज का जब एक विशुद्ध हिंदी बोलने वाले से पाला पड़ता है तो पूरी बात समझने के लिए जिस तरह वह अपने सहयोगी की मदद लेता है, वह दृश्य फिल्म में हास्य रस की कमी को पूरा करते हैं। पूरी फिल्म में मुझे बस एक ही दृश्य आपत्तिजनक लगा और वह है शिवगढ़ के रूप में Akshay Kumar का Pankaj Tripathi के ऊपर नाखूनों का जल छिड़कना। यह कृत्य सनातन संस्कृति में त्याज्य है। वैसे भोले भंडारी के रूप में Akshay Kumar फबते खूब हैं। हर हर महादेव। एक्टर Pankaj Tripathi ने मुंबई में 1 अगस्त Oh My God 2 की शूटिंग शुरू कर दी थी। इस सोशल कॉमेडी फिल्म में पंकज के अलावा Akshay Kumar और यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाली हैं। अब खबर सामने आ रही है कि Oh My God 2 की कहानी इंडियन एजुकेशन सिस्टम के मुद्दों पर आधारित होगी। सूत्रों के मुताबिक जहां Oh My God धर्म पर आधारित थी, वहीं Oh My God 2 Indian education system पर बेस्ड होगी। इसमें Pankaj Tripathi मुख्य हीरो की भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, जैसे पहले वाली Oh My God में परेश रावल ने निभाई थी, जबकि अच्छे भगवान कृष्ण के रूप में अपनी पिछली भूमिका ही निभाएंगे। फिल्म की कहानी परीक्षा, दबाव और कॉलेज प्रवेश जैसे विषयों जैसे मुद्दों को भी उजागर करेगी। Amit Rai के निर्देशन में बन रही Oh My God 2 की शूटिंग अगले कुछ दिनों तक पंकज अकेले ही करेंगे। इसके कुछ दिन बाद यामी गौतम फिल्म की शूटिंग करने के लिए टीम के साथ जुड़ेंगी। वहीं Akshay Kumar फिल्म की टीम के साथ अक्टूबर में शूटिंग करेंगे। अक्षय ने Oh My God 2 में अपने किरदार भगवान कृष्ण की शूटिंग के लिए मेकर्स को सिर्फ 15 से 20 दिन ही दिए हैं। Oh My God 2 को अश्विन वर्दे और Akshay Kumar साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। बता दें कि 2012 में रिलीज Oh My God में परेश रावल और अक्षय लीड रोल में नजर आए थे।
इस फिल्म का निर्देशन उमेश शुक्ला ने किया था। Akshay Kumar के पास फिल्मों का भंडार है। अक्षय एक के बाद एक फिल्म साइन कर रहे हैं और उनके लुक्स भी फैंस शेयर कर रहे हैं। अब Akshay Kumar की फिल्म OMG 2 के लुक को शेयर कर दिया गया है। अक्षय इस फिल्म में भगवान शिव के किरदार में नजर आएंगे। अक्षय ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की हैं, जिनमें वह भगवान शिव के रूप में नजर आ रहे हैं। अपने लुक को शेयर करते हुए Akshay Kumar लिखते हैं, करता करे ना करे शिव करे सो होए। OMG 2 के लिए आपकी दुआओं और शुभकामनाओं की ज़रूरत है। यह एक ज़रूरी सोशल मैसेज देने वाली हमारी नम्र और ईमानदार कोशिश है। आदि योगी की ऊर्जा हमारी इस यात्रा में हमारा साथ दे रही। हर हर महादेव। OMG 2 के लिए Akshay Kumar Ujjain गए हुए हैं। 23 अक्टूबर को Akshay Kumar अपनी टीम के साथ उज्जैन पहुंचे। यहाँ उन्होंने महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकाल के दर्शन किए और भगवान शिव का आशीर्वाद मांगा। Akshay Kumar की इस फिल्म के कुछ सीन की शूटिंग महाकाल मंदिर में होनी है। बताया जा रहा है कि उज्जैन में OMG 2 की शूटिंग का करीब दो हफ्ते का शेड्यूल है। इस दौरान उज्जैन की अलग-अलग ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाली जगहों पर फिल्म के अलग-अलग सीन फिल्माए जाएंगे। महाकाल मंदिर के अलावा उज्जैन के अन्य मंदिरों और रामघाट पर भी फिल्म की शूटिंग होगी। अक्षय संग Pankaj Tripathi भी उज्जैन पहुंचे थे। फिल्म OMG 2 को डायरेक्टर Amit Rai बना रहे हैं। इस फिल्म में Akshay Kumar के साथ यामी गौतम और Pankaj Tripathi होंगे। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि रामायण फेम एक्टर अरुण गोविल इस फिल्म राम अवतार में नजर आने वाले हैं। खबर थी कि Akshay Kumar खुद अरुण को इस फिल्म में राम के रोल में देखना चाहते थे और गोविल ने उनका ऑफर मान लिया। Akshay Kumar की ये फिल्म साल 2012 में आई OMG यानी Oh My God का सीक्वल है। उस फिल्म में अक्षय ने भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था। उनके साथ परेश रावल थे, जिन्होंने एक नास्तिक व्यक्ति का रोल अदा किया था। फिल्म दर्शकों को पसंद आई थी। अक्षय ने अन्य प्रोजेक्ट की बात करें तो वह राम सेतु, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, रक्षाबंधन, अतरंगी रे, गोरखा, सूर्यवंशी और मिशन सिंड्रेला में भी काम कर रहे हैं। Akshay Kumar और परेश रावल की Oh My God का सीक्वल आने वाला है। बता दें कि 2012 में Oh My God रिलीज हुई थी और दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अब फैंस जल्द ही इसका दूसरा पार्ट भी देखेंगे। पहले पार्ट में Akshay Kumar ने भगवान कृष्ण का रोल किया था। फर्स्ट लुक से लगता है कि दूसरे पार्ट में वो भगवान शिव के किरदार में दिखेंगे। खिलाड़ी कुमार ने फिल्म का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी 11 अगस्त को थिएटर्स में। फिल्म के पहले पोस्टर में Akshay Kumar लंबी जटाओं और चेहरे में भस्म लगाए दिख रहे थे। उनके गले में रुद्राक्ष की माला है और दाएं हाथ में डमरू है। इस लुक से फैंस ने अंदाजा लगाया कि OMG 2 में महादेव का किरदार निभा रहे हैं खिलाड़ी कुमार। यामी गौतम ने फिल्म में फीमेल लीड रोल किया है। उन्होंने भी पोस्टर और रिलीज डेट सोशल मीडिया पर शेयर किया था। Akshay Kumar के लुक के फैंस कायल हो गए हैं। किसी ने पहले से ही फिल्म को ब्लॉकबस्टर बता दिया तो किसी ने कहा कि इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था।
Akshay Kumar starrer superhit film oh my God यानी OMG इन दिनों अपने सीक्वल को लेकर सुर्खियों में है। बैक टू बैक फ्लॉप के मार झेल रहे एक्टर को भी इस मूवी से काफ़ी उम्मीदें हैं। वहीं बीते दिन अक्षय ने ओ माय गॉड टू की रिलीज डेट से पर्दा उठाया था, जिसके बाद से फैंस इससे जुड़े हर अपडेट पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं। वहीं अब OMG 2 के टीजर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानकर अक्षय के फैंस का खुश होना लाजमी है। Akshay Kumar की film oh my God two बीते लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। इस मूवी को लेकर पहले अफवाह फैली थी कि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दस्तक देगी, लेकिन अक्षय ने बीते दिन इसकी रिलीज डेट का खुलासा कर सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। वहीं अब इसके टीजर को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मोस्ट अवांटेड फिल्म का टीजर अगले सप्ताह जारी किया जाएगा। ओ माय गॉड टू के टीजर में फैंस को आकर्षक कहानी और Akshay Kumar की भूमिका की एक नई झलक देखने को मिलेगी। उम्मीद की जा रही है कि टीजर फैंस के उत्साह को और ज़्यादा बढ़ाएगा, जिससे मूवी को देखने के लिए दर्शक भारी मात्रा में सिनेमाघर का रुख करेंगे। Akshay Kumar film oh my God two ग्यारह अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। हालांकि इसकी बॉक्स ऑफिस पर दो बड़े स्टार्स की फिल्में के साथ भिड़ंत होने वाली है। उसी दिन रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल और सनी देओल की गदर टू भी रिलीज होगी। वहीं OMG 2 की बात करें तो इसमें Akshay Kumar के अलावा Pankaj Tripathi और यामी गौतम भी लीड रोल में हैं। Akshay Kumar ने ट्विटर के माध्यम से OMG 2 का नया पोस्टर शेयर किया था और साथ में लिखा था कि फिल्म 11 अगस्त को थिएटर्स में रिलीज होगी। पोस्टर में Akshay Kumar भगवान शिव के अवतार में डमरू बजाते नजर आ रहे थे, जबकि उनकी लंबी जटाएं खुली हुई थी और शरीर व चेहरे पर भस्म लगी थी। बता दें कि पहले अक्षय की फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन जिस तरह से अब तमाम फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय लिया है। दर्शकों को बॉक्स ऑफिस पर अगस्त के दूसरे हफ्ते तक बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलने वाला है, क्योंकि 11 अगस्त को सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 रिलीज हो रही है। ठीक उसी दिन अब Akshay Kumar starrer OMG 2 और रणबीर कपूर की एनिमल भी रिलीज के लिए तैयार है। दरअसल Akshay Kumar starrer OMG 2 पिछले 23 मई को ओटीटी पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन बाद में मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय ले लिया है। Amit Rai ने OMG 2 को डायरेक्ट किया है। इसके पहले भाग में भगवान को लेकर जुड़े अंधविश्वास की दिलचस्प कहानी दिखाई गई थी, जबकि इस बार फिल्म की कहानी भारत में शिक्षा प्रणाली के बारे में आधारित है। मेकर्स ने फिल्म में एडल्ट एजुकेशन के हकीकत को लेकर बातें की है। OMG 2 के पहले भगवान में Akshay Kumar भगवान कृष्ण बने थे और परेश रावल उनके भक्त के रोल में दिखे थे, लेकिन अब दूसरे पार्ट में परेश रावल की जगह Pankaj Tripathi ने ली है। वहीं अक्षय इस बार भगवान शिव के रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म OMG 2 में रामायण फेम अरुण गोविल भगवान राम के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म में यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में हैं। रणबीर कपूर स्टारर एनिमल भी बॉक्स ऑफिस पर 11 अगस्त को रिलीज होगी। इसके अलावा सनी देओल स्टारर गदर 2 और Akshay Kumar starrer OMG 2 भी 11 अगस्त को थिएटर में ही रिलीज होने वाली है। इन तीनों स्टार की फिल्में एक दूसरे को बॉक्स ऑफिस पर कड़ी टक्कर देंगी। OMG 2 एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की व्यंग्यात्मक comedy-drama film है, जो Amit Rai द्वारा लिखित और निर्देशित है।
यह OMG का अत्याधुनिक सीक्वल है और इसमें Akshay Kumar, Pankaj Tripathi, Yami Gautam, अरुण गोविल और आमिर नाइक हैं। यह फिल्म भारतीय शिक्षा प्रणाली के विषय के इर्द गिर्द घूमती है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Amit Rai और उत्पादित हुई है विपुल डी शाह, राजेश बहल और अश्विन वर्दे के द्वारा। इसकी उत्पादन कंपनियां हैं Cape of Good Films, Viacom eighteen Studios और वकाओ फिल्म्स। यह वितरित की गई है वायकॉम एटीन स्टूडियो के द्वारा। इसकी रिलीज़ की तारीख है ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस। यह भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसमें भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar हैं, Pankaj Tripathi और भगवान राम के रूप में अरुण गोविल हैं, संजना त्रिपाठी के रूप में यामी गौतम हैं और गोविंद नामदेव भी इसमें हैं। शुरुआत में अफवाह थी कि यह फिल्म जनवरी 2021 में बनेगी, जिसमें पहले भाग के बाद Akshay Kumar और परेश रावल मुख्य भूमिका में लौटेंगे, लेकिन रावल ने इन खबरों का खंडन किया। जून 2021 में OMG के सीक्वल की अंततः कुमार अभिनीत एक नई फिल्म के साथ पुष्टि की गई। उसी महीने Pankaj Tripathi और यामी गौतम को नए कलाकारों के रूप में शामिल किया गया, जबकि अरुण गोविल नवंबर 2021 में भगवान राम के रूप में शामिल हुए। त्रिपाठी ने 2 सितंबर 2021 को मुंबई में फिल्म का पहला शेड्यूल शुरू किया। Akshay Kumar 23 अक्टूबर 2021 को दूसरे शेड्यूल में सेट पर शामिल हुए। फिल्म का तीसरा शेड्यूल दिसंबर 2021 में शुरू हुआ। भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar की विशेषता वाली फिल्म का फर्स्ट लुक पोस्टर अक्टूबर 2021 में लॉन्च किया गया था। हमारे समाज में मस्टरबेशन को न केवल अश्लील और गंदा माना जाता है, बल्कि कई लोग इसे पाप की नज़र से भी देखते हैं। सेक्स और सेक्स से जुड़ा कोई भी मुद्दा सदियों से हमारे यहाँ टैबू रहा है। लेखक निर्देशक Amit Rai की OMG 2 अज्ञानता के लिए एक किशोर के सेक्सुअल एक्ट के जरिए न केवल इस टैबू पर बहस छेड़ती है, बल्कि sex education को स्कूल में अनिवार्य कर दिए जाने की ज़बरदस्त पैरवी भी करती है। फिल्म की समीक्षा को आगे बढ़ाने से पहले हम यहाँ ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सेंसर बोर्ड ने फिल्म को 27 कट्स और ए सर्टिफिकेट नहीं दिया होता तो आज के दौर का यह ज़रूरी विषय हर अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुँच सकता था और इस विषय पर उन्हें एक नया नज़रिया दे सकता था। कहानी महाकाल के परम भक्त कांति शरण मुद्दल यानी Pankaj Tripathi के किशोर बेटे Vivek यानी आरुष शर्मा से होती है। पढ़ने लिखने में तेज और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आगे रहने वाले Vivek अपने लिंग और सेक्सुअलिटी को लेकर मजाक उड़ाए जाने के बाद नीम हकीमों से दवा लेकर मस्टरबेशन की अति कर देता है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आ जाती है। मगर इसी बीच स्कूल में किया गया उसका एक काम वायरल कर दिया जाता है। उसे न केवल स्कूल से निकाल दिया जाता है, बल्कि उसके पूरे परिवार को समाज और शहर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अब इस परिवार के पास शहर छोड़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। उधर Vivek शर्म के मारे अपनी ज्ञान लेने का प्रयास भी करता है, मगर तभी भगवान शिव की कृपा होती है और उनक दूत यानी Akshay Kumar आकर कांति को रास्ता दिखाता है। कांति की आंखें खुलती हैं और अपने बेटे के मानसिक उत्पीड़न और उसे समाज में शर्मिंदगी से बचाने के लिए स्कूल पर मुकदमा दायर करता है। वह अपने बेटे की सेक्सुअल अज्ञानता के लिए स्कूल और अपने साथ सेक्स को लेकर अधकचरी जानकारी देने वाले को जिम्मेदार ठहराकर शैक्षणिक संस्थानों में sex education के कंपलसरी करने की कवायद में जुट जाता है। वह चाहता है कि बेटे के इस हाल के लिए जिम्मेदार लोग उससे माफ़ी मांगे और स्कूल में उसे बेइज्जत कर वापस लिया जाए। स्कूल अपने बचाव के लिए तेज तर्रार वकील कामिनी महेश्वरी यानी यामी गौतम को नियुक्त करता है, जो स्वयं मस्टरबेशन को गंदा और अनैतिक कृत्य मानती हैं। जज पुरुषोत्तम नागर यानी पवन मल्होत्रा के सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखते हैं। कांति का तर्क है कि सेक्सुअल एजुकेशन को बिना किसी आवरण या लाग लपेट के सच्चे स्वरूप में पढ़ाया जाए, जबकि कामिनी का मानना है कि यह सभ्य समाज में संभव नहीं है। कोर्ट में फैसला किसके हक में होता है, यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। आमतौर पर सीक्वल अपने पहले भाग की छाया से उबर नहीं पाती, मगर यहाँ लेखक निर्देशक एक फ्रेश अप्रोच के साथ नजर आते हैं। 11 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में निर्देशक सेक्स जैसे वर्जित विषय को बिना किसी वल्गर हुए समझदारी और तार्किक रूप से हैंडल करते हैं और इसमें कॉमेडी का मज़ेदार तड़का भी लगाते हैं। कहानी दिलचस्प इसलिए भी लगती है क्योंकि यह सारा कुछ एक देसी परिवेश में एक मध्यम वर्गीय परिवार के साथ होता है। यहाँ कांति एक किशोर बेटे और बेटी का पिता भी है। निर्देशक को दाद देनी होगी कि यह मुद्दा उन्होंने परिवार के पिता पुत्र के बीच स्थापित किया है। सेंसर बोर्ड के कट्स के कारण फिल्म में कहीं कहीं संदर्भों में जंप महसूस होता है। फिल्म की शुरुआत में निर्देशक कहानी को स्थापित करने में थोड़ा वक्त लगा देते हैं, मगर फिर अब कहानी अपनी रफ्तार पकड़ लेती है। सेकंड हाफ में कहानी फिर थोड़ी सुस्त होती है, मगर कोर्ट रूम ड्रामा असरकारक साबित होता है। कांति का कोर्ट में कामसूत्र और पंचतंत्र की किताबों का उल्लेख करना और तर्क देना कि आज जब पॉर्न इंटरनेट पर उपलब्ध है तो फिर स्कूल में सेक्स को साइंस की तरह क्यों नहीं पढ़ाया जा सकता, का तर्क प्रभावी लगता है। संगीत और तकनीकी पक्ष की बात करें तो फिल्म का रन टाइम थोड़ा कम किया जा सकता था। संगीत और प्रभावशाली होता तो मज़ा आ जाता। हालांकि विक्रम मंटेसरे के संगीत में हर हर महादेव गाना अच्छा बन पड़ा है। उनकी कोरियोग्राफी भी दर्शनीय है। फिल्म का क्लाइमैक्स सुकून देने वाला है। अभिनय की बात की जाए तो हर एंगल से Pankaj Tripathi की फिल्म है। यह भूमिका एग्जीक्यूशन के लिहाज से उनके लिए बहुत मुश्किल रही होगी, क्योंकि एक धार्मिक परिवेश और छोटे शहर के भक्त का अपने बेटे के लिए उसके सेक्सुअल एक्ट पर अदालत में समाज के खिलाफ खड़ा होना बहुत ही साहसिक है। मगर पंकज का सहज सुलभ अभिनय और, और मालवा की बोली उनके किरदार और मुद्दे को दर्शनीय बनाती है। शिव के दूत के रूप में Akshay Kumar हर तरह से जचते हैं। उनकी प्रजन संवाद, अदायगी और लुक किरदार को मज़ेदार बनाता है। यामी गौतम ने वकील की अपनी भूमिका के साथ पूरा न्याय किया है। साथ ही कलाकारों ने अच्छा साथ दिया है। स्कूल मालिक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला, पुजारी के चरित्र में गोविंद नामदेव ने अच्छा काम किया है। जज की भूमिका में पवन मल्होत्रा याद रह जाते हैं। उनका किरदार खूब मजे करवाता है। अन्य सहयोगी कास्ट भी सशक्त है। पहले तो यह कि फिल्म OMG 2 यानी कि Oh My God 2 Akshay Kumar की फिल्म नहीं है। ये फिल्म है Pankaj Tripathi और यामी गौतम की।
अभिनेता Akshay Kumar यहाँ उत्प्रेरक की भूमिका में हैं। कैटलिस्ट समझते हैं ना, और उनके चक्कर में ये ही केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि सेंसर बोर्ड के निशाने पर भी आई। फिल्म देखने के बाद अगर कोई एक लाइन का रिव्यू इस फिल्म का मुझसे पूछे तो मैं यही कहूँगा कि ये फिल्म देखने वाली परीक्षण समिति यानी सेंसर बोर्ड की एग्जामिनिंग कमेटी के सदस्यों को तत्काल प्रभाव से कार्यमुक्त कर देना चाहिए। सेंसर बोर्ड में सिनेमाघर की समझ रखने वाले लोगों को रखा जाना चाहिए, जो बदलते समाज के बदलते आदर्शों और बदलती सामाजिक ज़रूरतों को समझ सकते हों और इस दिशा में प्रयास करने वाले सिनेमा को प्रोत्साहित करने की सोच रखते हों। Film OMG 2 बदलते समय की कच्ची पुकार है। जो सत्य है वही सुंदर है, जो सुंदर है वही शिव है। सत्यम शिवम सुंदरम की अवधारणा भी यही है। बहुत हल्ला मचता है जब हम नकली समाज की नकली कहानियों पर नकली फिल्में देखते हैं, जिनमें दर्शकों को सोचने की दिशा बदलने जैसी कोई बात नहीं होती, और जब बात होती है तो OMG 2 जैसी फिल्में बनती हैं, जिनकी रिलीज़ के लिए इनके निर्माताओं को पापड़, पूड़ी, पराठे सब बेलने पड़ते हैं। फिल्म को केवल वयस्कों के लिए जैसा प्रमाणन पत्र देने की ज़रूरत भी कतई नहीं है। फिल्म सभी किशोरों को देखनी चाहिए और हो सके तो तमाम स्कूलों को अपने आठवीं कक्षा के बाद के सारे बच्चों को यह फिल्म समूह में ले जाकर दिखानी चाहिए। एक स्कूल के बहाने की सही लेकिन सच्ची सामाजिक उद्विग्नताओं की बात करती है फिल्म OMG 2। एक किशोरवय का बच्चा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की तैयारियों के बीच अपनी पसंदीदा छात्रा से अलग कर दिया जाता है। छात्रा के दोस्त इस बच्चे का मजाक उड़ाते हैं, उसके लिंग के आकार को लेकर उसके मन में शंकाओं का निर्माण कर देते हैं और बच्चा अब पूछे भी तो किससे कि सामान्य लिंग का आकार प्रकार कैसा होता है। वह नीम हकीमों, जड़ी बूटी बेचने वाले बाबाओं के पास भटकता है और फिर एक मेडिकल स्टोर से नकली वियाग्रा खाकर बीमार हो जाता है। स्कूल उसी इस हरकत को सामाजिक अपराध की संज्ञा देता है। उसके बालमन को समझने की कोशिश कोई नहीं करता, लेकिन शिव की कृपा होती है। बच्चे का पिता स्कूल के संचालकों, नीम हकीमों, जड़ी बूटी विक्रेताओं और मेडिकल स्टोर संचालकों के साथ अपने ऊपर की मुकदमा कर देता है। असल फिल्म यहाँ से शुरू होती है। Film OMG 2 new millennials कहलाने वाले हर बच्चे के अवश्य देखने लायक फिल्म है। ये फिल्म है उस देश में यौन शिक्षा को वर्जित मानने वाली शिक्षा पद्धति पर, जिस देश में कामसूत्र लिखा गया और जिस देश में रचित पंचतंत्र की कहानियों में काम शिक्षा का उल्लेख हुआ, उसी देश में विदेशी शिक्षा पद्धति से चलने वाला शहर का एक नामी स्कूल बच्चे पर लाछना लगता है, शिवगढ़ को विष पीने को बाध्य करता है और ये शिवगढ़ भी इस दौर में आकर रात को महाकाल का प्रसाद पीने के साथ साथ फिल्म गदर का भी गाना गाता है। अपने विषय, अपने निर्देशन, अपनी पटकथा और अपने समग्र प्रभाव में फिल्म OMG 2 एक कमाल की फिल्म है। फिल्म का संगीत कमज़ोर निकलता नहीं, ये तो फिल्म फाइव स्टार पाने लायक फिल्म भी हो सकती है। परेश रावल, ओमपुरी और पवन मल्होत्रा को लेकर कोई तेरह साल पहले फिल्म रोड टू संगम बनाने वाले Amit Rai को इस फिल्म के लिए आने वाले समय में एक दिशा निर्देशक फिल्मकार के रूप में याद किया जाएगा। यौन शिक्षा जैसे वर्जित विषय पर संपूर्ण मनोरंजक फिल्म बनाना अपने आप में मुश्किल काम है। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब कहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा था। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब सहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा, तो समझ आता है कि बातें हम कितनी भी बड़ी बड़ी कर ले, अपने दौर के किशोरों को समझने में हम नाकाम ही रहे हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब जज का बेटा यौन शिक्षा के समर्थन में खड़ा दिखता है तो यह संकेत है कि गुजरती पीढ़ी को नई पीढ़ी के साथ कदम ताल कितना जरूरी है। फिल्म OMG 2 में अभिनय के भी नए बिंब उभरते हैं। जबरन निष्कासित किए गए एक किशोरवय बालक और एक बालिका पिता के रूप में Pankaj Tripathi ने अपनी अभिनय यात्रा का एक महाकाव्य इस फिल्म में पूरा किया है। मैं अक्सर लिखता रहा हूं कि Pankaj Tripathi को अपने अभिनय का खांचा तोड़ना जरूरी है और वही उन्होंने इस फिल्म में किया है। मालवा की बोलती बोली को आत्मसात करते हुए Pankaj Tripathi ने यह पूरी फिल्म को सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय का चमत्कार बनाया है। बड़ा नाम भले फिल्म में अभिनेता के रूप में Akshay Kumar का हो, लेकिन ये फिल्म Pankaj Tripathi की है। साथ में यामी गौतम भी अपने अभिनय का एक नया रूप यहाँ प्रस्तुत करती दिखती हैं। सिनेमा के संतुलन का वह दूसरा पक्ष है जो कुछ कुछ खलनायक के रंग लेते हुए भी अंत में सहृदय वकील के रूप में परिवर्तित होता दिखता है। Amit Rai ने फिल्म में अपनी तकनीकी टीम के साथ साथ सहायक कलाकारों का चयन भी बहुत सावधानी के साथ किया है। स्कूल संचालक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला और मेडिकल स्टोर मालिक के रूप में पराग छाकेदार का चयन फिल्म की कास्टिंग की जीत है। पवन मल्होत्रा ने जज के रूप में अद्भुत कार्य किया है। अंग्रेजी में ही नहीं अंग्रेजी में ही अदालत चलाने के अभ्यस्त एक जज का जब एक विशुद्ध हिंदी बोलने वाले से पाला पड़ता है तो पूरी बात समझने के लिए जिस तरह वह अपने सहयोगी की मदद लेता है, वह दृश्य फिल्म में हास्य रस की कमी को पूरा करते हैं। पूरी फिल्म में मुझे बस एक ही दृश्य आपत्तिजनक लगा और वह है शिवगढ़ के रूप में Akshay Kumar का Pankaj Tripathi के ऊपर नाखूनों का जल छिड़कना। यह कृत्य सनातन संस्कृति में त्याज्य है। वैसे भोले भंडारी के रूप में Akshay Kumar फबते खूब हैं। हर हर महादेव। एक्टर Pankaj Tripathi ने मुंबई में 1 अगस्त Oh My God 2 की शूटिंग शुरू कर दी थी। इस सोशल कॉमेडी फिल्म में पंकज के अलावा Akshay Kumar और यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाली हैं। अब खबर सामने आ रही है कि Oh My God 2 की कहानी इंडियन एजुकेशन सिस्टम के मुद्दों पर आधारित होगी। सूत्रों के मुताबिक जहां Oh My God धर्म पर आधारित थी, वहीं Oh My God 2 Indian education system पर बेस्ड होगी। इसमें Pankaj Tripathi मुख्य हीरो की भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, जैसे पहले वाली Oh My God में परेश रावल ने निभाई थी, जबकि अच्छे भगवान कृष्ण के रूप में अपनी पिछली भूमिका ही निभाएंगे। फिल्म की कहानी परीक्षा, दबाव और कॉलेज प्रवेश जैसे विषयों जैसे मुद्दों को भी उजागर करेगी। Amit Rai के निर्देशन में बन रही Oh My God 2 की शूटिंग अगले कुछ दिनों तक पंकज अकेले ही करेंगे। इसके कुछ दिन बाद यामी गौतम फिल्म की शूटिंग करने के लिए टीम के साथ जुड़ेंगी। वहीं Akshay Kumar फिल्म की टीम के साथ अक्टूबर में शूटिंग करेंगे। अक्षय ने Oh My God 2 में अपने किरदार भगवान कृष्ण की शूटिंग के लिए मेकर्स को सिर्फ 15 से 20 दिन ही दिए हैं। ओ My God 2 को अश्विन वर्दे और Akshay Kumar साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। बता दें कि 2012 में रिलीज ओ My God में परेश रावल और अक्षय लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म का निर्देशन उमेश शुक्ला ने किया था। Akshay Kumar के पास फिल्मों का भंडार है। अक्षय एक के बाद एक फिल्म साइन कर रहे हैं और उनके लुक्स भी फैंस शेयर कर रहे हैं। अब Akshay Kumar की फिल्म OMG 2 के लुक को शेयर कर दिया गया है। अक्षय इस फिल्म में भगवान शिव के किरदार में नजर आएंगे। अक्षय ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की हैं, जिनमें वह भगवान शिव के रूप में नजर आ रहे हैं। अपने लुक को शेयर करते हुए Akshay Kumar लिखते हैं, करता करे ना करे, शिव करे सो होए। OMG 2 के लिए आपकी दुआओं और शुभकामनाओं की ज़रूरत है। यह एक ज़रूरी सोशल मैसेज देने वाली हमारी नम्र और ईमानदार कोशिश है। आदि योगी की ऊर्जा हमारी इस यात्रा में हमारा साथ दे रही। हर हर महादेव। OMG 2 के लिए Akshay Kumar Ujjain गए हुए हैं। 23 अक्टूबर को Akshay Kumar अपनी टीम के साथ उज्जैन पहुंचे। यहां उन्होंने महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकाल के दर्शन किए और भगवान शिव का आशीर्वाद मांगा। Akshay Kumar की इस फिल्म के कुछ सीन की शूटिंग महाकाल मंदिर में होनी है। बताया जा रहा है कि उज्जैन में OMG 2 की शूटिंग का करीब दो हफ्ते का शेड्यूल है। इस दौरान उज्जैन की अलग अलग ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाली जगहों पर फिल्म के अलग अलग सीन फिल्माए जाएंगे। महाकाल मंदिर के अलावा उज्जैन के अन्य मंदिरों और रामघाट पर भी फिल्म की शूटिंग होगी। अक्षय संग Pankaj Tripathi भी उज्जैन पहुंचे थे। फिल्म OMG 2 को डायरेक्टर Amit Rai बना रहे हैं। इस फिल्म में Akshay Kumar के साथ Yami Gautam और Pankaj Tripathi होंगे। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि रामायण फेम एक्टर अरुण गोविल इस फिल्म राम अवतार में नजर आने वाले हैं। खबर थी कि Akshay Kumar खुद अरुण को इस फिल्म में राम के रोल में देखना चाहते थे और गोविल ने उनका ऑफर मान लिया। Akshay Kumar की ये फिल्म साल 2012 में आई OMG यानी Oh My God का सीक्वल है। उस फिल्म में अक्षय ने भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था। उनके साथ परेश रावल थे, जिन्होंने एक नास्तिक व्यक्ति का रोल अदा किया था। फिल्म दर्शकों को पसंद आई थी। अक्षय ने अन्य प्रोजेक्ट की बात करें तो वह राम सेतु, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, रक्षाबंधन, अतरंगी रे, गोरखा, सूर्यवंशी और मिशन सिंड्रेला में भी काम कर रहे हैं। Akshay Kumar और परेश रावल की Oh My God का सीक्वल आने वाला है। बता दें कि 2012 में Oh My God release हुई थी और दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अब फैंस जल्द ही इसका दूसरा पार्ट भी देखेंगे। पहले पार्ट में Akshay Kumar ने भगवान कृष्ण का रोल किया था। फर्स्ट लुक से लगता है कि दूसरे पार्ट में वो भगवान शिव के किरदार में दिखेंगे। खिलाड़ी कुमार ने फिल्म का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी 11 अगस्त को थिएटर्स में। फिल्म के पहले पोस्टर में Akshay Kumar लंबी जटाओं और चेहरे में भस्म लगाए दिख रहे थे। उनके गले में रुद्राक्ष की माला है और दाएं हाथ में डमरू है। इस लुक से फैंस ने अंदाजा लगाया कि OMG 2 में महादेव का किरदार निभा रहे हैं खिलाड़ी कुमार। Yami Gautam ने फिल्म में फीमेल लीड रोल किया है। उन्होंने भी पोस्टर और रिलीज डेट सोशल मीडिया पर शेयर किया था। Akshay Kumar के लुक के फैंस कायल हो गए हैं। किसी ने पहले से ही फिल्म को ब्लॉकबस्टर बता दिया तो किसी ने कहा कि इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था।
Akshay Kumar starrer superhit film oh my God यानी OMG इन दिनों अपने सीक्वल को लेकर सुर्खियों में है। बैक टू बैक फ्लॉप के मार झेल रहे एक्टर को भी इस मूवी से काफ़ी उम्मीदें हैं। वहीं बीते दिन अक्षय ने ओ माई गॉड टू की रिलीज डेट से पर्दा उठाया था, जिसके बाद से फैंस इससे जुड़े हर अपडेट पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं। वहीं अब OMG 2 के टीजर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानकर अक्षय के फैंस का खुश होना लाजमी है। Akshay Kumar की film oh my God two बीते लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। इस मूवी को लेकर पहले अफवाह फैली थी कि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दस्तक देगी, लेकिन अक्षय ने बीते दिन इसकी रिलीज डेट का खुलासा कर सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। वहीं अब इसके टीजर को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मोस्ट वांटेड फिल्म का टीजर अगले सप्ताह जारी किया जाएगा। ओ माई गॉड टू के टीजर में फैंस को आकर्षक कहानी और Akshay Kumar की भूमिका की एक नई झलक देखने को मिलेगी। उम्मीद की जा रही है कि टीजर फैंस के उत्साह को और ज़्यादा बढ़ाएगा, जिससे मूवी को देखने के लिए दर्शक भारी मात्रा में सिनेमाघर का रुख करेंगे। Akshay Kumar film oh my God two ग्यारह अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। हालांकि इसकी बॉक्स ऑफिस पर दो बड़े स्टार्स की फिल्में के साथ भिड़ंत होने वाली है। उसी दिन रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल और सनी देओल की गदर टू भी रिलीज होगी। वहीं OMG 2 की बात करें तो इसमें Akshay Kumar के अलावा Pankaj Tripathi और यामी गौतम भी लीड रोल में हैं। Akshay Kumar ने ट्विटर के माध्यम से OMG 2 का नया पोस्टर शेयर किया था और साथ में लिखा था कि फिल्म 11 अगस्त को थिएटर्स में रिलीज होगी। पोस्टर में Akshay Kumar भगवान शिव के अवतार में डमरू बजाते नजर आ रहे थे, जबकि उनकी लंबी जटाएं खुली हुई थी और शरीर व चेहरे पर भस्म लगी थी। बता दें कि पहले अक्षय की फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन जिस तरह से अब तमाम फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय लिया है। दर्शकों को बॉक्स ऑफिस पर अगस्त के दूसरे हफ्ते तक बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलने वाला है, क्योंकि 11 अगस्त को सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 रिलीज हो रही है। ठीक उसी दिन अब Akshay Kumar starrer OMG 2 और रणबीर कपूर की एनिमल भी रिलीज के लिए तैयार है। दरअसल Akshay Kumar starrer OMG 2 पिछले 23 मई को ओटीटी पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन बाद में मेकर्स ने इसे थिएटर में रिलीज करने का निर्णय ले लिया है। Amit Rai ने OMG 2 को डायरेक्ट किया है। इसके पहले भाग में भगवान को लेकर जुड़े अंधविश्वास की दिलचस्प कहानी दिखाई गई थी, जबकि इस बार फिल्म की कहानी भारत में शिक्षा प्रणाली के बारे में आधारित है। मेकर्स ने फिल्म में एडल्ट एजुकेशन के हकीकत को लेकर बातें की है। OMG 2 के पहले भगवान में Akshay Kumar भगवान कृष्ण बने थे और परेश रावल उनके भक्त के रोल में दिखे थे, लेकिन अब दूसरे पार्ट में परेश रावल की जगह Pankaj Tripathi ने ली है। वहीं अक्षय इस बार भगवान शिव के रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म OMG 2 में रामायण फेम अरुण गोविल भगवान राम के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म में यामी गौतम भी मुख्य भूमिका में हैं। रणबीर कपूर स्टारर एनिमल भी बॉक्स ऑफिस पर 11 अगस्त को रिलीज होगी। इसके अलावा सनी देओल स्टारर गदर 2 और Akshay Kumar starrer OMG 2 भी 11 अगस्त को थिएटर में ही रिलीज होने वाली है। इन तीनों स्टार की फिल्में एक दूसरे को बॉक्स ऑफिस पर कड़ी टक्कर देंगी। OMG 2 एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की व्यंग्यात्मक comedy-drama film है जो Amit Rai द्वारा लिखित और निर्देशित है। यह OMG का अत्याधुनिक सीक्वल है और इसमें Akshay Kumar, Pankaj Tripathi, Yami Gautam, अरुण गोविल और आमिर नाइक हैं। यह फिल्म भारतीय शिक्षा प्रणाली के विषय के इर्द गिर्द घूमती है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Amit Rai और उत्पादित हुई है विपुल डी शाह, राजेश बहल और अश्विन वर्दे के द्वारा। इसकी उत्पादन कंपनियाँ हैं Cape of Good Films, Viacom eighteen Studios और वकाओ फिल्म्स। यह वितरित की गई है वायकॉम 18 स्टूडियो के द्वारा। इसकी रिलीज़ की तारीख है 11 अगस्त 2023। यह भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसमें भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar हैं, Pankaj Tripathi और भगवान राम के रूप में अरुण गोविल हैं, संजना त्रिपाठी के रूप में यामी गौतम हैं और गोविंद नामदेव भी इसमें हैं। शुरुआत में अफवाह थी कि यह फिल्म जनवरी 2021 में बनेगी, जिसमें पहले भाग के बाद Akshay Kumar और परेश रावल मुख्य भूमिका में लौटेंगे, लेकिन रावल ने इन खबरों का खंडन किया। जून 2021 में OMG के सीक्वल की अंततः कुमार अभिनीत एक नई फिल्म के साथ पुष्टि की गई। उसी महीने Pankaj Tripathi और यामी गौतम को नए कलाकारों के रूप में शामिल किया गया, जबकि अरुण गोविल नवंबर 2021 में भगवान राम के रूप में शामिल हुए। त्रिपाठी ने 2 सितंबर 2021 को मुंबई में फिल्म का पहला शेड्यूल शुरू किया। Akshay Kumar 23 अक्टूबर 2021 को दूसरे शेड्यूल में सेट पर शामिल हुए। फिल्म का तीसरा शेड्यूल दिसंबर 2021 में शुरू हुआ। भगवान शिव के रूप में Akshay Kumar की विशेषता वाली फिल्म का फर्स्ट लुक पोस्टर अक्टूबर 2021 में लॉन्च किया गया था। हमारे समाज में मस्टरबेशन को न केवल अश्लील और गंदा माना जाता है, बल्कि कई लोग इसे पाप की नज़र से भी देखते हैं। सेक्स और सेक्स से जुड़ा कोई भी मुद्दा सदियों से हमारे यहाँ टैबू रहा है। लेखक निर्देशक Amit Rai की OMG 2 अज्ञानता के लिए एक किशोर के सेक्सुअल एक्ट के जरिए न केवल इस टैबू पर बहस छेड़ती है, बल्कि sex education को स्कूल में अनिवार्य कर दिए जाने की ज़बरदस्त पैरवी भी करती है। फिल्म की समीक्षा को आगे बढ़ाने से पहले हम यहाँ ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सेंसर बोर्ड ने फिल्म को 27 कट्स और ए सर्टिफिकेट नहीं दिया होता तो आज के दौर का यह ज़रूरी विषय हर अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुँच सकता था और इस विषय पर उन्हें एक नया नज़रिया दे सकता था। कहानी महाकाल के परम भक्त Kanti Sharan Mudgal यानी Pankaj Tripathi के किशोर बेटे Vivek यानी आरुष शर्मा से होती है। पढ़ने लिखने में तेज और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आगे रहने वाले Vivek अपने लिंग और सेक्सुअलिटी को लेकर मजाक उड़ाए जाने के बाद नीम हकीमों से दवा लेकर मस्टरबेशन की अति कर देता है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आ जाती है। मगर इसी बीच स्कूल में किया गया उसका एक काम वायरल कर दिया जाता है। उसे न केवल स्कूल से निकाल दिया जाता है, बल्कि उसके पूरे परिवार को समाज और शहर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अब इस परिवार के पास शहर छोड़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता।
उधर Vivek शर्म के मारे अपनी ज्ञान लेने का प्रयास भी करता है, मगर तभी भगवान शिव की कृपा होती है और उनक दूत यानी Akshay Kumar आकर कांति को रास्ता दिखाता है। कांति की आंखें खुलती हैं और अपने बेटे के मानसिक उत्पीड़न और उसे समाज में शर्मिंदगी से बचाने के लिए स्कूल पर मुकदमा दायर करता है। वह अपने बेटे की सेक्सुअल अज्ञानता के लिए स्कूल और अपने साथ सेक्स को लेकर अधकचरी जानकारी देने वाले को जिम्मेदार ठहराकर शैक्षणिक संस्थानों में sex education के कंपलसरी करने की कवायद में जुट जाता है। वह चाहता है कि बेटे के इस हाल के लिए जिम्मेदार लोग उससे माफ़ी मांगे और स्कूल में उसे बेइज्जत कर वापस लिया जाए। स्कूल अपने बचाव के लिए तेज तर्रार वकील कामनी महेश्वरी यानी Yami Gautam को नियुक्त करता है, जो स्वयं मस्टरबेशन को गंदा और अनैतिक कृत्य मानती हैं। जज पुरुषोत्तम नागर यानी पवन मल्होत्रा के सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखते हैं। कांति का तर्क है कि सेक्सुअल एजुकेशन को बिना किसी आवरण या लाग लपेट के सच्चे स्वरूप में पढ़ाया जाए, जबकि कामनी का मानना है कि यह सभ्य समाज में संभव नहीं है। कोर्ट में फैसला किसके हक में होता है, यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। आमतौर पर सीक्वल अपने पहले भाग की छाया से उबर नहीं पाती, मगर यहाँ लेखक निर्देशक एक फ्रेश अप्रोच के साथ नजर आते हैं। 11 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में निर्देशक सेक्स जैसे वर्जित विषय को बिना किसी वल्गर हुए समझदारी और तार्किक रूप से हैंडल करते हैं और इसमें कॉमेडी का मज़ेदार तड़का भी लगाते हैं। कहानी दिलचस्प इसलिए भी लगती है क्योंकि यह सारा कुछ एक देसी परिवेश में एक मध्यम वर्गीय परिवार के साथ होता है। यहाँ कांति एक किशोर बेटे और बेटी का पिता भी है। निर्देशक को दाद देनी होगी कि यह मुद्दा उन्होंने परिवार के पिता पुत्र के बीच स्थापित किया है। सेंसर बोर्ड के कट्स के कारण फिल्म में कहीं कहीं संदर्भों में जंप महसूस होता है। फिल्म की शुरुआत में निर्देशक कहानी को स्थापित करने में थोड़ा वक्त लगा देते हैं, मगर फिर अब कहानी अपनी रफ्तार पकड़ लेती है। सेकंड हाफ में कहानी फिर थोड़ी सुस्त होती है, मगर कोर्ट रूम ड्रामा असरकारक साबित होता है। कांति का कोर्ट में कामसूत्र और पंचतंत्र की किताबों का उल्लेख करना और तर्क देना कि आज जब पॉर्न इंटरनेट पर उपलब्ध है तो फिर स्कूल में सेक्स को साइंस की तरह क्यों नहीं पढ़ाया जा सकता, का तर्क प्रभावी लगता है। संगीत और तकनीकी पक्ष की बात करें तो फिल्म का रन टाइम थोड़ा कम किया जा सकता था। संगीत और प्रभावशाली होता तो मज़ा आ जाता। हालांकि विक्रम मंटेसरे के संगीत में हर हर महादेव गाना अच्छा बन पड़ा है। उनकी कोरियोग्राफी भी दर्शनीय है। फिल्म का क्लाइमैक्स सुकून देने वाला है। अभिनय की बात की जाए तो हर एंगल से Pankaj Tripathi की फिल्म है। यह भूमिका एग्जीक्यूशन के लिहाज से उनके लिए बहुत मुश्किल रही होगी, क्योंकि एक धार्मिक परिवेश और छोटे शहर के भक्त का अपने बेटे के लिए उसके सेक्सुअल एक्ट पर अदालत में समाज के खिलाफ खड़ा होना बहुत ही साहसिक है। मगर पंकज का सहज सुलभ अभिनय और, और मालवा की बोली उनके किरदार और मुद्दे को दर्शनीय बनाती है। शिव के दूत के रूप में Akshay Kumar हर तरह से जचते हैं। उनकी प्रजन संवाद, अदायगी और लुक किरदार को मज़ेदार बनाता है। Yami Gautam ने वकील की अपनी भूमिका के साथ पूरा न्याय किया है। साथ ही कलाकारों ने अच्छा साथ दिया है। स्कूल मालिक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला, पुजारी के चरित्र में गोविंद नामदेव ने अच्छा काम किया है।
जज की भूमिका में पवन मल्होत्रा याद रह जाते हैं। उनका किरदार खूब मजे करवाता है। अन्य सहयोगी कास्ट भी सशक्त है। पहले तो यह कि फिल्म OMG 2 यानी कि Oh My God two Akshay Kumar की फिल्म नहीं है। ये फिल्म है Pankaj Tripathi और यामी गौतम की। अभिनेता Akshay Kumar यहाँ उत्प्रेरक की भूमिका में हैं। कैटलिस्ट समझते हैं ना, और उनके चक्कर में ये ही केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि सेंसर बोर्ड के निशाने पर भी आई। फिल्म देखने के बाद अगर कोई एक लाइन का रिव्यू इस फिल्म का मुझसे पूछे तो मैं यही कहूँगा कि ये फिल्म देखने वाली परीक्षण समिति यानी सेंसर बोर्ड की एग्जामिनिंग कमेटी के सदस्यों को तत्काल प्रभाव से कार्यमुक्त कर देना चाहिए। सेंसर बोर्ड में सिनेमाघर की समझ रखने वाले लोगों को रखा जाना चाहिए, जो बदलते समाज के बदलते आदर्शों और बदलती सामाजिक ज़रूरतों को समझ सकते हों और इस दिशा में प्रयास करने वाले सिनेमा को प्रोत्साहित करने की सोच रखते हों। फिल्म OMG 2 बदलते समय की कच्ची पुकार है। जो सत्य है वही सुंदर है, जो सुंदर है वही शिव है। सत्यम शिवम सुंदरम की अवधारणा भी यही है। बहुत हल्ला मचता है जब हम नकली समाज की नकली कहानियों पर नकली फिल्में देखते हैं, जिनमें दर्शकों को सोचने की दिशा बदलने जैसी कोई बात नहीं होती, और जब बात होती है तो OMG 2 जैसी फिल्में बनती हैं, जिनकी रिलीज़ के लिए इनके निर्माताओं को पापड़, पूड़ी, पराठे सब बेलने पड़ते हैं। फिल्म को केवल वयस्कों के लिए जैसा प्रमाणन पत्र देने की ज़रूरत भी कतई नहीं है। फिल्म सभी किशोरों को देखनी चाहिए और हो सके तो तमाम स्कूलों को अपने आठवीं कक्षा के बाद के सारे बच्चों को यह फिल्म समूह में ले जाकर दिखानी चाहिए। एक स्कूल के बहाने की सही लेकिन सच्ची सामाजिक उद्विग्नताओं की बात करती है फिल्म OMG 2। एक किशोरवय का बच्चा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की तैयारियों के बीच अपनी पसंदीदा छात्रा से अलग कर दिया जाता है। छात्रा के दोस्त इस बच्चे का मजाक उड़ाते हैं, उसके लिंग के आकार को लेकर उसके मन में शंकाओं का निर्माण कर देते हैं और बच्चा अब पूछे भी तो किससे कि सामान्य लिंग का आकार प्रकार कैसा होता है। वह नीम हकीमों, जड़ी बूटी बेचने वाले बाबाओं के पास भटकता है और फिर एक मेडिकल स्टोर से नकली वियाग्रा खाकर बीमार हो जाता है। स्कूल उसी इस हरकत को सामाजिक अपराध की संज्ञा देता है। उसके बालमन को समझने की कोशिश कोई नहीं करता, लेकिन शिव की कृपा होती है। बच्चे का पिता स्कूल के संचालकों, नीम हकीमों, जड़ी बूटी विक्रेताओं और मेडिकल स्टोर संचालकों के साथ अपने ऊपर की मुकदमा कर देता है। असल फिल्म यहाँ से शुरू होती है। Film O M G two new millennials कहलाने वाले हर बच्चे के अवश्य देखने लायक फिल्म है। ये फिल्म है उस देश में यौन शिक्षा को वर्जित मानने वाली शिक्षा पद्धति पर, जिस देश में कामसूत्र लिखा गया और जिस देश में रचित पंचतंत्र की कहानियों में काम शिक्षा का उल्लेख हुआ, उसी देश में विदेशी शिक्षा पद्धति से चलने वाला शहर का एक नामी स्कूल बच्चे पर लाछना लगता है, शिवगढ़ को विष पीने को बाध्य करता है और ये शिवगढ़ भी इस दौर में आकर रात को महाकाल का प्रसाद पीने के साथ साथ फिल्म गदर का भी गाना गाता है। अपने विषय, अपने निर्देशन, अपनी पटकथा और अपने समग्र प्रभाव में फिल्म OMG 2 एक कमाल की फिल्म है। फिल्म का संगीत कमज़ोर निकलता नहीं, ये तो फिल्म फाइव स्टार पाने लायक फिल्म भी हो सकती है। परेश रावल, ओमपुरी और पवन मल्होत्रा को लेकर कोई तेरह साल पहले फिल्म रोड टू संगम बनाने वाले Amit Rai को इस फिल्म के लिए आने वाले समय में एक दिशा निर्देशक फिल्मकार के रूप में याद किया जाएगा। यौन शिक्षा जैसे वर्जित विषय पर संपूर्ण मनोरंजक फिल्म बनाना अपने आप में मुश्किल काम है। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब कहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा था। ऊपर से जब ऐसे किसी फिल्मकार को फिल्म की रिलीज के लिए वह सब सहना पड़े जो इस फिल्म की रिलीज से पहले अमित को सहना पड़ा, तो समझ आता है कि बातें हम कितनी भी बड़ी बड़ी कर ले, अपने दौर के किशोरों को समझने में हम नाकाम ही रहे हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब जज का बेटा यौन शिक्षा के समर्थन में खड़ा दिखता है तो यह संकेत है कि गुजरती पीढ़ी को नई पीढ़ी के साथ कदम ताल कितना जरूरी है। फिल्म OMG 2 में अभिनय के भी नए बिंब उभरते हैं। जबरन निष्कासित किए गए एक किशोरवय बालक और एक बालिका पिता के रूप में Pankaj Tripathi ने अपनी अभिनय यात्रा का एक महाकाव्य इस फिल्म में पूरा किया है। मैं अक्सर लिखता रहा हूं कि Pankaj Tripathi को अपने अभिनय का खांचा तोड़ना जरूरी है और वही उन्होंने इस फिल्म में किया है। मालवा की बोलती बोली को आत्मसात करते हुए Pankaj Tripathi ने यह पूरी फिल्म को सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय का चमत्कार बनाया है। बड़ा नाम भले फिल्म में अभिनेता के रूप में Akshay Kumar का हो, लेकिन ये फिल्म Pankaj Tripathi की है। साथ में Yami Gautam भी अपने अभिनय का एक नया रूप यहाँ प्रस्तुत करती दिखती हैं। सिनेमा के संतुलन का वह दूसरा पक्ष है जो कुछ कुछ खलनायक के रंग लेते हुए भी अंत में सहृदय वकील के रूप में परिवर्तित होता दिखता है। Amit Rai ने फिल्म में अपनी तकनीकी टीम के साथ साथ सहायक कलाकारों का चयन भी बहुत सावधानी के साथ किया है। स्कूल संचालक के रूप में अरुण गोविल, डॉक्टर की भूमिका में बजेंद्र काला और मेडिकल स्टोर मालिक के रूप में पराग छाकेदार का चयन फिल्म की कास्टिंग की जीत है। पवन मल्होत्रा ने जज के रूप में अद्भुत कार्य किया है। अंग्रेजी में ही नहीं अंग्रेजी में ही अदालत चलाने के अभ्यस्त एक जज का जब एक विशुद्ध हिंदी बोलने वाले से पाला पड़ता है तो पूरी बात समझने के लिए जिस तरह वह अपने सहयोगी की मदद लेता है, वह दृश्य फिल्म में हास्य रस की कमी को पूरा करते हैं। पूरी फिल्म में मुझे बस एक ही दृश्य आपत्तिजनक लगा और वह है शिवगढ़ के रूप में Akshay Kumar का Pankaj Tripathi के ऊपर नाखूनों का जल छिड़कना। यह कृत्य सनातन संस्कृत में त्याज्य है। वैसे भोले भंडारी के रूप में Akshay Kumar फबते खूब हैं। हर हर महादेव। एक्टर Pankaj Tripathi ने मुंबई में 1 अगस्त Oh My God 2 की शूटिंग शुरू कर दी थी। इस सोशल कॉमेडी फिल्म में पंकज के अलावा Akshay Kumar और Yami Gautam भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाली हैं। अब खबर सामने आ रही है कि Oh My God 2 की कहानी इंडियन एजुकेशन सिस्टम के मुद्दों पर आधारित होगी। सूत्रों के मुताबिक जहां Oh My God धर्म पर आधारित थी, वहीं Oh My God 2 Indian education system पर बेस्ड होगी। इसमें Pankaj Tripathi मुख्य हीरो की भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, जैसे पहले वाली Oh My God में परेश रावल ने निभाई थी, जबकि अच्छे भगवान कृष्ण के रूप में अपनी पिछली भूमिका ही निभाएंगे।
फिल्म की कहानी परीक्षा, दबाव और कॉलेज प्रवेश जैसे विषयों जैसे मुद्दों को भी उजागर करेगी। Amit Rai के निर्देशन में बन रही Oh My God 2 की शूटिंग अगले कुछ दिनों तक पंकज अकेले ही करेंगे। इसके कुछ दिन बाद यामी गौतम फिल्म की शूटिंग करने के लिए टीम के साथ जुड़ेंगी। वहीं Akshay Kumar फिल्म की टीम के साथ अक्टूबर में शूटिंग करेंगे। अक्षय ने Oh My God 2 में अपने किरदार भगवान कृष्ण की शूटिंग के लिए मेकर्स को सिर्फ 15 से 20 दिन ही दिए हैं। Oh My God 2 को अश्विन वर्दे और Akshay Kumar साथ मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। बता दें कि 2012 में रिलीज Oh My God में परेश रावल और अक्षय लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म का निर्देशन उमेश शुक्ला ने किया था। Akshay Kumar के पास फिल्मों का भंडार है। अक्षय एक के बाद एक फिल्म साइन कर रहे हैं और उनके लुक्स भी फैंस शेयर कर रहे हैं। अब Akshay Kumar की फिल्म OMG 2 के लुक को शेयर कर दिया गया है। अक्षय इस फिल्म में भगवान शिव के किरदार में नजर आएंगे। अक्षय ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की हैं, जिनमें वह भगवान शिव के रूप में नजर आ रहे हैं। अपने लुक को शेयर करते हुए Akshay Kumar लिखते हैं, करता करे ना करे शिव करे सो होए। OMG 2 के लिए आपकी दुआओं और शुभकामनाओं की ज़रूरत है। यह एक ज़रूरी सोशल मैसेज देने वाली हमारी नम्र और ईमानदार कोशिश है। आदि योगी की ऊर्जा हमारी इस यात्रा में हमारा साथ दे रही। हर हर महादेव। OMG 2 के लिए Akshay Kumar Ujjain गए हुए हैं। 23 अक्टूबर को Akshay Kumar अपनी टीम के साथ उज्जैन पहुंचे। यहां उन्होंने महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकाल के दर्शन किए और भगवान शिव का आशीर्वाद मांगा। Akshay Kumar की इस फिल्म के कुछ सीन की शूटिंग महाकाल मंदिर में होनी है। बताया जा रहा है कि उज्जैन में OMG 2 की शूटिंग का करीब दो हफ्ते का शेड्यूल है। इस दौरान उज्जैन की अलग-अलग ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाली जगहों पर फिल्म के अलग-अलग सीन फिल्माए जाएंगे। महाकाल मंदिर के अलावा उज्जैन के अन्य मंदिरों और रामघाट पर भी फिल्म की शूटिंग होगी। अक्षय संग Pankaj Tripathi भी उज्जैन पहुंचे थे। फिल्म OMG 2 को डायरेक्टर Amit Rai बना रहे हैं। इस फिल्म में Akshay Kumar के साथ यामी गौतम और Pankaj Tripathi होंगे। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि रामायण फेम एक्टर अरुण गोविल इस फिल्म राम अवतार में नजर आने वाले हैं। खबर थी कि Akshay Kumar खुद अरुण को इस फिल्म में राम के रोल में देखना चाहते थे और गोविल ने उनका ऑफर मान लिया। Akshay Kumar की ये फिल्म साल 2012 में आई OMG यानी Oh My God का सीक्वल है। उस फिल्म में अक्षय ने भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था। उनके साथ परेश रावल थे, जिन्होंने एक नास्तिक व्यक्ति का रोल अदा किया था। फिल्म दर्शकों को पसंद आई थी। अक्षय ने अन्य प्रोजेक्ट की बात करें तो वह राम सेतु, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे, रक्षाबंधन, अतरंगी रे, गोरखा, सूर्यवंशी और मिशन सिंड्रेला में भी काम कर रहे हैं। Akshay Kumar और परेश रावल की Oh My God का सीक्वल आने वाला है। बता दें कि 2012 में Oh My God रिलीज हुई थी और दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अब फैंस जल्द ही इसका दूसरा पार्ट भी देखेंगे। पहले पार्ट में Akshay Kumar ने भगवान कृष्ण का रोल किया था। फर्स्ट लुक से लगता है कि दूसरे पार्ट में वो भगवान शिव के किरदार में दिखेंगे। खिलाड़ी कुमार ने फिल्म का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी 11 अगस्त को थिएटर्स में।
फिल्म के पहले पोस्टर में Akshay Kumar लंबी जटाओं और चेहरे में भस्म लगाए दिख रहे थे। उनके गले में रुद्राक्ष की माला है और दाएं हाथ में डमरू है। इस लुक से फैंस ने अंदाजा लगाया कि OMG 2 में महादेव का किरदार निभा रहे हैं खिलाड़ी कुमार। यामी गौतम ने फिल्म में फीमेल लीड रोल किया है। उन्होंने भी पोस्टर और रिलीज डेट सोशल मीडिया पर शेयर किया था। Akshay Kumar के लुक के फैंस कायल हो गए हैं। किसी ने पहले से ही फिल्म को ब्लॉकबस्टर बता दिया तो किसी ने कहा कि इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था। Akshay Kumar starrer superhit film Oh My God यानी OMG इन दिनों अपने sequel को लेकर सुर्खियों में है। बैक टू बैक फ्लॉप के मार झेल रहे एक्टर को भी इस मूवी से काफ़ी उम्मीदें हैं। वहीं बीते दिन अक्षय ने Oh My God 2 की रिलीज डेट से पर्दा उठाया था, जिसके बाद से फैंस इससे जुड़े हर अपडेट पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं। वहीं अब OMG 2 के टीजर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, जिसे जानकर अक्षय के फैंस का खुश होना लाजमी है। Akshay Kumar की film Oh My God 2 बीते लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। इस मूवी को लेकर पहले अफवाह फैली थी कि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दस्तक देगी, लेकिन अक्षय ने बीते दिन इसकी रिलीज डेट का खुलासा कर सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। वहीं अब इसके टीजर को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मोस्ट अवांटेड फिल्म का टीजर अगले सप्ताह जारी किया।